हाय एवरीवन, क्या हाल चाल? Welcome to NEET Adda 247। My name is Nitesh Devnani, your favourite chemistry educator and mentor. I hope आप लोगों की पढ़ाई जोर और शोर से चल रही होगी और सभी का बेटा मैं स्वागत करता हूं RAFTAAR Series में। सर क्या है ये RAFTAAR Series? RAFTAAR Series में बेटा पूरा का पूरा केमिस्ट्री का सिलेबस हम लोग लगभग लगभग जो आपके 25 चैप्टर है 25 दिनों में पूरे करने वाले हैं। और आज बेटा उस सीरीज की हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आज बेटा पहला दिन है और एक वन डे वन चैप्टर के साथ हम लोग उतर रहे हैं। जिस दिन आप लोगों का सेशन रहेगा और रोज आप लोगों का सेशन रहेगा, एक चैप्टर हम लोग खत्म करके जाएंगे। कैसे हम लोग पढ़ने वाले हैं वो भी सारी बातें करेंगे, कैसे आप लोगों को नोट्स मिलेंगे, डीपीपीज मिलेंगी, assertion reasoning, statement based, match the following, short notes, सारी चीजें आप लोगों को इस बैच में प्रोवाइड कराने वाला हूं, इस रफ्तार में प्रोवाइड कराने वाला हूं। I hope आप लोग एक्साइटेड हैं। सबसे पहले बेटा सेशन को लाइक कर देंगे, सबसे पहले बेटा सेशन को लाइक कर देंगे और चैट सेक्शन में मेरे को एक बार प्रॉमिस करेंगे कि सर मैं इस सीरीज को पूरा फॉलो करूंगा। भाई साहब एक सेशन के लिए नहीं आना है कि हमने पहला सेशन देख लिया, हम लोग मोटिवेटेड हो गए और दूसरे सेशन से गायब हो गए। नहीं, मेरे को आप सभी बच्चों का प्रॉमिस चाहिए कि मैं सर इस RAFTAAR Series को पूरा फॉलो करूंगा। वन स्टॉप सोल्यूशन है, वन स्टॉप सोल्यूशन। बता दूं आप लोगों को क्या क्या मिलने वाला है रफ्तार में, क्या क्या मिलने वाला है। आ जाओ, ये तो शेड्यूल है, ये पूरा शेड्यूल तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर ही कर दिया था। देखिए बेटा twenty ninth February mole concept Thursday के दिन, कल बेटा एटॉमिक के एटॉमिक स्ट्रक्चर हम लोग पढ़ेंगे। देखिए सेशन ऑलरेडी लग चुका है, पिन हो चुका है सेशन आप लोगों का चैट सेक्शन में। फिर देखिए बेटा सैटरडे को पीरियोडिक टेबल, संडेज को छुट्टी दी है। सर संडे को छुट्टी क्यों दी है? क्योंकि बेटा आप लोगों का मॉक टेस्ट होता है, मॉक टेस्ट आप लोगों को अटेंड करना है, उसके बाद उसकी एनालिसिस करनी है, तो बेटा उस, उस दिन आप लोगों का पूरा का पूरा टाइम मॉक टेस्ट को जाना चाहिए। तो बेटा संडे आप लोगों की छुट्टी दी है, मंडे से फिर स्टार्ट हो जाएंगे। देखिए मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, फिर देखो बेटा थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, सारे दिन आप लोगों की क्लासेस लग रही है। लगभग लगभग 25 दिनों में आप लोगों की पूरा का पूरा जो सिलेबस है उसे खत्म कर देंगे। ठीक है, पूरा शेड्यूल आप लोगों को मैंने दे दिया है, एक और बार दे दूंगा, पूरा आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे दे दूंगा। एक बार बेटा सुन लीजिए, पहला सेशन है, एक बार बेटा सुन लीजिए कि RAFTAAR Series में हम लोग पढ़ने कैसे वाले हैं। उसके बाद तो बेटा हम लोग को हमारा mole concept स्टार्ट करना ही है। ठीक है, mole concept स्टार्ट करना ही है। लेकिन एक बार बेटा यहाँ पे सुन लीजिए पॉलिसी क्या रहेगी। पॉलिसी बेटा एक ही है कि आप लोगों को सिलेक्शन दिलाना है, और सिलेक्शन किस तरीके से दिलाएंगे, वन डे वन चैप्टर हम लोग पढ़ने वाले हैं। और आज हम लोग बेटा आए हैं तो mole concept को फिनिश करके जाएंगे, बिल्कुल करके जाएंगे। रैंक बूस्टिंग डीपीपीज आप लोगों को मिलेंगी, कहां मिलेंगी आप लोगों को? आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। सर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लूं? अरे भाई नहीं करा है क्या अब तक, तो कहां पे खोए हुए हो?
ये रहा बेटा Telegram channel NEET preparation Adda 247, ये आप लोगों को ज्वाइन करके रखना है, ठीक है सर। सर ये मैजिक डीपीपीज क्या है? सर ये मैजिक डीपीपीज क्या है? भाई साहब दो साल से, दो साल से आप लोग देख रहे हो असर्शन रीजनिंग्स के सवाल आ रहे हैं, स्टेटमेंट बेस्ड सवाल आ रहे हैं, मैच द कॉलम पूछा जा रहा है। तो आप लोगों के लिए स्पेशली रफ्तार के लिए आप लोगों के लिए मैजिक डीपीपीज बनाई हुई है, बनवाई है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये मैजिक डीपीपी प्रिपेयर हो चुकी है। अभी तो मैं सिर्फ और सिर्फ स्क्रीनशॉट लेके आया हूँ, ये पूरी डीपीपी आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर दूंगा। कहा दूंगा, ये पूरी डीपीपी बेटा आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। लेकिन इसे देखिए, यहाँ पे देखो, ये रहा आपका स्टेटमेंट बेस्ड, ये रहा आपका मैच द कॉलम, ये रहा आपका असर्शन रीजनिंग। यहाँ पे आप लोगों को 50 क्वेश्चन पर चैप्टर, सुन लो भाई साहब, अरे भैया सुन लीजिए, 50 क्वेश्चन हर किसी चैप्टर के प्रोवाइड करवाऊंगा, तभी बेटा रफ्तार को मैं वन स्टॉप सोल्यूशन बोल रहा हूं। एक आखिरी मौका है, एक आखिरी मौका है सारी चीजें करने का, ठीक है। तभी बेटा इसको मैं आप लोगों का वन स्टॉप सोल्यूशन बोल रहा हूं, ठीक है। तो यहां पे आप लोगों को जो मैजिक डीपीपीज है वो भी आप लोगों को प्रोवाइड हो जाएंगी, सारी चीजें हो जाएंगी। अब आप लोग बोलते हो कि सर रिवीजन करना है, सर रिवीजन करना है, सर रिवीजन कैसे करें हम, सर रिवीजन कैसे करें हम, सर ये भी बता दीजिए। रिवीजन के लिए बेटा शॉर्ट नोट्स आपके अवेलेबल है, ये भी कहाँ होएगा, ये भी आप लोगों को देखो मैजिक डीपीपीज भी आप लोगों को कहाँ मिलेगी, टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। आप लोगों के जो शॉर्ट नोट्स हैं वो भी बेटा कहाँ मिलेंगे, टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, ठीक है। शॉर्ट नोट्स दिखा दूं आपको, शॉर्ट नोट्स भी दिखा दो सर, ये देखो, ओ हो हो, ये मैं केमिकल काइनेटिक्स के लेके आऊं, लेकिन ऐसे ही बेटा मोल के भी बने हुए हैं। क्या शॉर्ट नोट्स है बेटा, क्या शॉर्ट नोट्स हैं। यहाँ पे देखो बेटा सॉल्यूशंस के जबरदस्त शॉर्ट नोट्स है, लेकिन बेटा ज्वाइन करना पड़ेगा टेलीग्राम चैनल, है ना। एक तो बेटा मीडियम चाहिए ना हमें, अगर हम आपको कोई मटेरियल दे रहे हैं तो किस किस मीडियम पे देंगे, आप लोगों को टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। यहाँ पे आओ, इसी इधर ही आप लोगों के सारे लिंक्स आएंगे, सारे नोट्स आएंगे, सारे शॉर्ट नोट्स आएंगे, डीपीपी दोनों तरीके की यहीं पे आऊंगी, दोनों तरीके की यहीं पे आएगी, राइट राइट। तो क्या एक्साइटेड हैं हम, क्या एक्साइटेड हैं हम, स्टार्ट कर दिया जाए सेशन, बताइए क्या स्टार्ट कर दिया जाए सेशन को कि हाँ जी सर। और एक बार मेरे को प्रॉमिस दे दो यार, एक बार मेरे को प्रॉमिस दे दो, क्योंकि बेटा है ना ये सीरीज एंड तक चलने वाली है, ये सीरीज हम लोग खत्म करेंगे, टाइमली खत्म करेंगे। अब आप लोग देखोगे कि कंसिस्टेंसी क्या होती है। मैं अभी अभी जितने भी बच्चे बेटा लाइव देख रहे हैं, जितने भी बच्चे बेटा हजारों लाखों बच्चे इसे रिकॉर्डेड देखने वाले हैं, उन सभी नीट एस्पिरेंट को इस वीडियो के थ्रू मैं बोल रहा हूं कि इसी चैनल पर आज से लेके neet 2024 तक 3 बार केमिस्ट्री का सिलेबस करवाऊंगा, एटलीस्ट कम से कम 3 बार सिलेबस इसी चैनल पर मैं करवाने वाला हूं आप लोगों को neet 2024 तक। neet 2024 है बेटा फिफ्थ मई को, उससे पहले पहले आज की बेटा डेट नोट कर लीजिए 29 फरवरी, 3 बार सिलेबस मेरी तरफ से आप लोगों को करवाया जाएगा मिनिमम। 4 बार हो जाए तो भी बेटा सरप्राइज मत होना, लेकिन आप लोग बेटा रेगुलरिटी के साथ आइएगा, आप लोग बेटा अपना जोश दिखाइएगा, है ना। अब समय आ चुका है, अब रुकने का समय नहीं है, अब बेटा भागने का समय है, अब बेटा उड़ने का समय है, अब बेटा रफ्तार का समय है। 25 दिन इसके साथ प्लीज लग जाइएगा, जोश से लगिएगा, फिर देखिए किस तरीके से सिलेक्शन लेते हैं, फिर देखिए बेटा किस तरीके से आप लोग बोलोगे कि हाँ सर प्रिपरेशन तो इस बार हुई है, इस बार सिलेक्शन लूंगा, इस बार व्हाइट कोट पहनूंगा, इस बार एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जाऊंगा। neet 2024 अपना है भाई साहब, neet 2024 अपना है। इसी बात पे, इसी बात पे बेटा स्टार्ट करते हैं, आ जाओ इसी बात, बात पे बेटा स्टार्ट करते हैं। चलिए बेटा, चलिए आग, आग लग जाए एक बार चैट, चैट सेक्शन में आग लग जाए एक बार बेटा, वीडियो को लाइक कर दो अगर अभी तक नहीं करा है तो, आग लगा दो चैट सेक्शन पे। अब बेटा नॉन स्टॉप पढ़ाई करेंगे, नॉन स्टॉप पढ़ाई करेंगे। कॉपी किताब उठा लीजिए, एक, एक अपने साथ में कॉपी लिखिए, क्योंकि यहाँ पे मैं बहुत सारे न्यूमेरिकल्स भी आप लोगों को करवाने वाला हूँ। mole concept का सबसे बेस्ट तरीका ये होता है कि न्यूमेरिकल करवाते हुए चलो, बच्चे को सारा ही चीज अपने आप आ जाएगी, ठीक है। तो न्यूमेरिकल भी करते हुए चलेंगे, जो थ्योरी है वो भी कंप्लीट करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो कॉपी पेन उठा लीजिए, mole concept आपके सामने बेटा स्टार्ट कर रहा हूं, आ जाइए जी। पहला सवाल, पहला सवाल क्या होता है कि भाई साहब मोल है क्या, भाई साहब मोल है क्या? तो क्या आप लोगों ने कहीं पे भी ये वाला वर्ड सुना है, कहीं पे ये वाला वर्ड सुना है क्या? डजन सुना है? सुना है सर। तो वन डजन अगर लिखा हुआ होता है तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बारह। बारह क्या? बारह पार्टिकल्स, बिल्कुल सही है सर। अगर कहीं पर भी लिखा हुआ है, कहीं पर भी लिखा हुआ है वन डजन कॉपीज, तो इसका मतलब क्या है बेटा? बारह कॉपीज। बेटा आपको, आपको किसी ने बोला क्या हमें फूल नहीं दोगे, हैं? तो आपने बोला क्यों नहीं देंगे, बिल्कुल देंगे, दो दो डजन फूल देंगे। तो तुमने क्या करा बेटा, दो डजन फ्लावर लेके आए, है ना। आप बेटा फूल हो और आपने क्या दे दिया उसको, फूल दे दिया, तो दो डजन फ्लावर लेके आए। तो कितने फ्लावर लेके आए आप लोग? लेके आए बेटा चौबीस। चौबीस आप लोगों ने क्या दिया बेटा, फ्लावर दिए, बिल्कुल सही है। तो ये डजन क्या है बेटा? डजन एक कांस्टेंट है, डजन एक क्या है, कांस्टेंट है, डजन एक क्या है, नंबर है। ऐसे ही भाई साहब मोल क्या होता है, ऐसे ही भाई साहब मोल क्या होता है, मोल भी एक कांस्टेंट होता है। अगर कहीं पर भी लिखा हुआ है वन मोल, वन मोल का मतलब क्या है, वन मोल का मतलब है एन ए पार्टिकल्स। आए सर ये क्या है सर, एन ए क्या लिख दिया सर आपने, एन ए क्या लिख दिया? एन ए का मतलब होता है बेटा आपका एवोगेड्रोज कांस्टेंट। एन ए का मतलब क्या है बेटा आपका एवोगेड्रोज कांस्टेंट। तो वन मोल का मतलब क्या है बेटा आपके एन ए पार्टिकल्स। एन ए का मतलब क्या है, एवोगेड्रोज कांस्टेंट। कांस्टेंट है सर, कांस्टेंट है तो कुछ ना कुछ वैल्यू होगी भाई साहब, बिल्कुल है वैल्यू। क्या वैल्यू है? वैल्यू है बेटा आप लोगों की six point zero two into ten to the power twenty three, ठीक है। प्यार से बेटा, और कैलकुलेशन आसान करने के लिए कई बार हम लोग जीरो टू खा जाते हैं, तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, six into ten to the power twenty three भी लिख सकते हैं, बिल्कुल ठीक है।
बिल्कुल ठीक है। तो वन मोल का मतलब क्या है? N A particles. N A क्या है? एवोगैड्रोस कांस्टेंट। एवोगैड्रोस कांस्टेंट की वैल्यू है, ये ऑब्वियसली आप लोगों को याद रखनी है। अब देखिए ये आप लोगों का एप्लीकेशन कहां आता है, ये आप लोगों का एप्लीकेशन आता है यहां पे। जैसे सपोज करो कहीं पर भी लिख रखा है टू मोल इलेक्ट्रॉन, तो आपको क्या करना पड़ता है, इस मोल वर्ड को, इस मोल वर्ड को रिप्लेस करना होता है। कहीं पर भी लिखा हुआ है टू मोल एटम्स, तो आप लोग इसे क्या लिखोगे, इस मोल वर्ड को रिप्लेस कर दोगे एन ए से। तो टू मोल का मतलब क्या हो गया बेटा, टू एन ए। अब यहां पे देखो एटम्स हैं, यहां पे देखो एटम्स है, आगे भी आप लोग क्या लिख दोगे, एटम्स लिख दोगे, बिल्कुल सही है सर। यहां पे क्या लिखा हुआ है बेटा, 3.5 मोल मॉलिक्यूल्स लिख रखा है, तो यहां पे बेटा आप लोग क्या करोगे, इसको लिख दोगे 3.5, इस मोल वर्ड की जगह क्या लगा दोगे बेटा, एन ए। और यहां पे देखो क्या मॉलिक्यूल्स हैं, हाँ मॉलिक्यूल्स है, तो यहां पे भी आप क्या लिख दोगे बेटा, मॉलिक्यूल्स लिख दोगे, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे देख, क्या यहाँ पे 10 मोल इलेक्ट्रॉन है, हाँ, तो कुछ नहीं, मोल वर्ड को रिप्लेस करना है आप लोगों को एन ए से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा, 10 एन ए इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है सर, ये हमें याद रहेगा, हाँ जी सर ये हमें याद रहेगा, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ देख, अब यहाँ देख, कुछ फंडामेंटल पार्टिकल्स होते हैं। अगर आप लोग बेटा न्यूक्लियस को तोड़ो, अगर आप लोग बेटा न्यूक्लियस को तोड़ो तो उसके अंदर तीन पार्टिकल हम लोगों को मिलते हैं, तीन ही हमको पढ़ने हैं। कौन कौन पढ़ना है, इलेक्ट्रॉन पढ़ना है, प्रोटॉन पढ़ना है, न्यूट्रॉन पढ़ना है। ठीक है, इस इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का सबसे पहले हम लोगों को मास और चार्ज पता होना चाहिए। तो यहां पे देखो सबसे पहले मास की बात करें तो इलेक्ट्रॉन क्या होता है, सबसे हल्का होता है, क्या है, 9.1 point one into ten to the power minus thirty one K G. ठीक है, प्रोटॉन कितना है, 1.672 into ten to the power minus twenty seven K G, और न्यूट्रॉन कितना है, 1.674 into ten to the power minus twenty seven K G. यहां पे अगर बेटा मैं मास की बात करूं तो सबसे हल्का कौन है, सबसे हल्का कौन है, सबसे हल्का है आपका इलेक्ट्रॉन, फिर बेटा प्रोटॉन, फिर बेटा न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास ऑलमोस्ट सेम सा होता है, 1.672 है, 1.674 है, ऑलमोस्ट सेम सा है, लेकिन फिर भी थोड़ा भारी आपका न्यूट्रॉन ही होता है। चार्ज की अगर मैं बात करूं तो एक बात सुनो, आपका charge electron, electron is negatively charge, तो यहां पे देखो क्या लिख रखा है, minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Proton is positively charge, तो plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Neutron zero, neutron zero तो न्यूट्रल, चार्ज जीरो। अच्छा यहां पे देखिए, यहां पे देखिए, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि यार इलेक्ट्रॉन पे चार्ज ज्यादा है या प्रोटॉन पे चार्ज ज्यादा है, तो किसका बोलोगे, इलेक्ट्रॉन का चार्ज ज्यादा है या प्रोटॉन का चार्ज ज्यादा है? तो एक बात ध्यान से समझ लीजिए, दोनों पे जो चार्ज होता है, दोनों पे जो चार्ज होता है, इनका जो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड इज सेम, दोनों के चार्ज का मैग्नीट्यूड क्या है बेटा, सेम है। ये माइनस साइन क्या बता रहा है, कि इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिवली चार्ज। ये पॉजिटिव साइन क्या बता रहा है, proton is positively charge, that's it. उसके अलावा बेटा मैग्नीट्यूड दोनों का क्या होता है बेटा, सेम होता है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होता है, ठीक है। मैथमेटिक्स मत लगाना, सर यहाँ तो माइनस लगा हुआ है, सर इलेक्ट्रॉन का चार्ज कम होगा, सर यहाँ पॉजिटिव लगाना है, प्रोटॉन का चार्ज ज्यादा होगा। भाई साहब मैथमेटिक्स जो मैथ्स थी वो गलियां छोड़ा है हम, है ना, वो गलियां छोड़ा है बेटा तुम, है ना, तो मैथमेटिक्स मत लगाइए। ये नेगेटिव साइन बस ये बता रहा है इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिवली चार्ज, ये पॉजिटिव साइन बस ये बता रहा है कि, अ, प्रोटॉन इज पॉजिटिवली चार्ज। बाकी मैग्नीट्यूड दोनों का क्या है, सेम है, मैग्नीट्यूड दोनों का क्या है, सेम है, ठीक है। यहाँ पे आइए और सवाल करते हुए चलेंगे। कॉपी पेन ले ली है बेटा, क्या बेटा कॉपी पेन ले ली है, बताइए क्या बेटा कॉपी पेन ले ली है? हाँ जी सर कॉपी पेन ले ली है। अब आ जाओ बेटा सवाल करेंगे। सबसे पहला सवाल क्या बोल रहा है, सबसे पहला सवाल क्या बोल रहा है, बोल रहा है calculate charge on one mole electrons. एक मोल इलेक्ट्रॉन्स हैं उस पे आपको चार्ज बताना है। तो सबसे पहली बात तो देखो, एक बात सुनिएगा, mole concept में यूनिटरी मेथड जो होता है, बचपन में आप लोगों ने पढ़ा है यूनिटरी मेथड, उसको आप लोगों को अप्लाई करना बहुत ज्यादा आना चाहिए। अभी मैं भी आप लोगों को यूनिटरी मेथड से ही क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा। सर कैसे? अगर मैं आपको बोलता हूं कि अगर मैं एक इलेक्ट्रॉन लेता हूं तो उस पर चार्ज कितना होता है, केवल मैग्नीट्यूड अगर मैं लिखूं तो चार्ज होता है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज इतना होता है, मैंने केवल मैग्नीट्यूड लिया है। हाँ जी, आपको एक इलेक्ट्रॉन पे बोला है कि नहीं, आपको बोला है एक मोल इलेक्ट्रॉन। तो एक मोल इलेक्ट्रॉन का सबसे पहली बात तो मतलब क्या है, मतलब है बेटा आपका एन ए इलेक्ट्रॉन है ना। एक मोल का मतलब क्या होता है, एन ए। तो भाई साहब अगर एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज इतना है तो अगर मैं एन ए इलेक्ट्रॉन ले लूं तो उस पे चार्ज कितना होगा, 1.6 point six into ten to the power minus nineteen into N A coulomb. हाँ जी सर, सर एन ए की वैल्यू डालो, एन ए की वैल्यू डालो बेटा 1.6 point six into ten to the power minus nineteen, N A की वैल्यू डाली 6.02 into ten to the power twenty three. ये कितना आएगा, जब इसको सॉल्व किया, इसको सॉल्व किया तो ये लगभग लगभग आया आप लोगों का, लगभग लगभग आया nine six five double zero coulomb, nine six five double zero coulomb. अब ये करा किसने थी, ये कैलकुलेशन सबसे पहले करी किसने थी, ये कैलकुलेशन करी थी बेटा फैराडे चाचा ने। मैंने नहीं करी, आपने नहीं करी, राहुल ने नहीं करी, अंजलि ने नहीं करी, तो किसने करी बेटा, फैराडे चाचा ने करी। तो ये फैराडे, ये जो ये नंबर निकल के आया ये क्या बन गया आपका, फैराडेज कांस्टेंट बन गया। इसको हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, फैराडेज कांस्टेंट, या फिर हम लोग इसे क्या बोलते हैं बेटा, वन फैराडे बोलते हैं। सही बात है ना भाई, अगर मैं डिस्कवरी करता तो मैं इसे देवनानी कांस्टेंट बोलता बेटा, है ना, लेकिन मैंने डिस्कवरी नहीं करी, जिसने करी उसने उसके नाम पे रख दिया। फेयर इनफ, फेयर इनफ। आप करते तो बेटा आप भी यही करते, है ना, आप भी अपने नाम पे रखते तो फैराडे, वन फैराडे का मतलब क्या होता है, nine six five double zero coulomb. ठीक है, ये समझ में आया सर, ये समझ में आया। अच्छा अब यहां देखो जरा, यहाँ देखो सवाल करेंगे बेटा, सवाल से ही आप लोगों का mole concept आएगा ना, सवाल से ही सारी चीजें होंगी। अब यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, calculate mass of three mole electron. अब इस बार किसकी बात कर रहा है, मास की बात कर रहा है। कितने मोल हैं, तीन मोल। तो यहाँ पे लिख दो आपके पास थ्री एन ए इलेक्ट्रॉन्स है, सही बात है, हाँ जी सर। यूनिटरी मेथड बेटा जिंदाबाद, यूनिटरी मेथड जिंदाबाद। अगर आपके पास एक इलेक्ट्रॉन है तो उसका मास कितना है भाई साहब, अभी अभी बताया ना भाई साहब, अभी अभी टेबल में बताया nine point one into ten to the power nine point one into ten to the power minus thirty one K G. ये तो बेटा एक इलेक्ट्रॉन का मास है। आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स है, थ्री एन ए। तो यहाँ पे थ्री एन ए इलेक्ट्रॉन का मास कितना हो जाएगा, थ्री एन ए इलेक्ट्रॉन का मास कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर दो बेटा, मल्टीप्लाई करना तो आता है बेटा, बचपन में सीख लिया था। एंड इंटू थ्री एन ए, यहाँ पे चाहो तो एन ए की वैल्यू लिख देना, यहाँ पे चाहो तो एन ए की वैल्यू रख देना। यहाँ पे यूनिट क्या आएगा बेटा, के जी आएगा। बताओ बेटा मल्टीप्लीकेशन कर देंगे, कर देंगे, कोई ट्रिक नहीं है बेटा, मल्टीप्लीकेशन की कोई ट्रिक नहीं है। आप मेरे से बोलो कि सर ट्रिक बता दो सर, इसकी ट्रिक बता दो कैसे होगा, कोई ट्रिक नहीं है बेटा, कोई ट्रिक नहीं है। कॉपी पेन उठाओ और आराम से मल्टीप्लीकेशन करोगे, आराम से आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे देख बेटा, अब यहाँ पे देख, अब यहाँ पे देख क्या बोल रहा है। अब यहाँ पे बोल रहा है calculate charge on 2.5 mole of magnesium plus two. अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा। सर क्या बोलना चाह रहे हो, क्या बोलना चाह रहे हो। यहाँ पे बेटा आपका एक बहुत ही जबरदस्त पॉइंट आता है। सर क्या पॉइंट आता है, यहाँ पे आप लोगों का होता है चार्ज इज क्वांटाइज्ड। बड़े ध्यान से सुनिएगा बेटा, आज खूब सारे सवाल करेंगे। चार्ज इज क्वांटाइज्ड, सर इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, ये आप लोगों ने हो सकता है पहले कभी सुना भी हो, नहीं भी सुना तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं। चार्ज क्या है, क्वांटाइज्ड है। सर इसका मतलब क्या, जो भी आपका चार्ज होता है ना, जिसको हम लोग क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, क्यू से हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, तो charge is plus minus N into E, इस तरीके से हम लोग लिखते हैं। अच्छा सर, अच्छा सर, तो यहाँ पे सर एन क्या है, यहाँ पे एन है कुछ भी नंबर हो सकता है, मतलब वन हो सकता है, टू हो सकता है, थ्री हो सकता है, फोर हो सकता है, फाइव हो सकता है एंड सो ऑन। सर 1.3 हो सकता है? नहीं। 2.7 हो सकता है? नहीं। मतलब क्या होंगे, इंटीजर वैल्यूज होंगे। हाँ सर ये ई क्या है, ई आप लोगों का वही है मैग्नीट्यूड 1.6 point six into ten to the power minus nine coulomb. इसको मैं क्या बोलता हूं बेटा, ई बोलता हूं। हाँ अब यहाँ पे देख, अब यहाँ पे देख, अगर आपका सपोज कर एन ए प्लस है तो इस पे मैं चार्ज कितना बोलूंगा, क्या इस पे आपको प्लस वन चार्ज दिख रहा है, क्या इस पे आपको प्लस वन चार्ज दिख रहा है? हाँ, तो इस पे मैं चार्ज बोलूंगा प्लस वन, वन क्या ई, वन है ना यहाँ पे नंबर, यहाँ पे नंबर क्या है, वन है, तो इस एन की जगह क्या डाल दो, वन डाल दो, ठीक है। अगर सपोज करो आपका मैग्नीशियम प्लस टू है तो इस पे मैं चार्ज कितना बोलूंगा, प्लस का टू, टू क्या, टू ई, मतलब ई के मल्टीपल्स में होंगी चीजें।
जैसे अगर मैं बोलता हूं एल्यूमिनियम प्लस थ्री, तो मैं चार्ज क्या बोलूंगा, प्लस का थ्री, थ्री क्या, थ्री ई, ई के टर्म्स में होंगी। 1.3 नहीं आएगा, 2.7 नहीं आएगा, 1.5 नहीं आएगा, 3.5 नहीं आएगा, ठीक है। यहीं पर ही अगर सपोज करो मैं Cl माइनस करता हूं, अब चार्ज कितना है बेटा, माइनस का वन, माइनस का वन, तो माइनस वन क्या ई, O two माइनस का कितना है, माइनस टू ई, ई की वैल्यू मैं चाहूं तो यहाँ पे लिख सकता हूँ, ई की वैल्यू मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, समझ रहे हो, समझ रहे हो। जैसे नाइट्रोजन एन थ्री माइनस, तो वैल्यू कितनी है बेटा, माइनस थ्री, थ्री क्या, थ्री ई, समझे। तो यहीं पर ही आप लोग देखो, यहीं पर ही आप लोग देखो, आपका आपका कौन है बेटा, मैग्नीशियम प्लस टू है। तो अगर यार यहां पे मैं एक मैग्नीशियम प्लस टू लूं तो इस पे चार्ज कितना होगा, क्या इस पे चार्ज प्लस टू ई होगा? यही तो सीखा हमने, यही तो सीखा हमने, प्लस टू ई होगा, प्लस टू ई होगा एक मैग्नीशियम पे। लेकिन आपके पास कितने हैं, ढाई मोल, ढाई मोल का मतलब क्या है, ढाई एन ए, ढाई एन ए मैग्नीशियम। तो अगर आपके पास 2.5 N A magnesium plus two है तो कितना चार्ज होगा, कितना चार्ज होगा, मल्टीप्लाई कर दो, plus two E into two point five N A, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। अब यहां पे देख, ये टू है, हाँ ये क्या है बेटा, 2.5 है, तो ये तो क्या हो गया बेटा, 5 हो गया। अरे यहाँ के दो को ढाई से मल्टीप्लाई करो ना, 5 हो गया। ये ई, ई की वैल्यू कितनी है, ई की वैल्यू है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen और एन ए की वैल्यू है 6.02 into ten to the power twenty three. अब देख मजे की बात बताऊं, अब देख मजे की बात बताऊं, मजे की बात बताऊं, ये जो कैलकुलेशन है ना, ये वाली calculation E into N A, यहाँ पे देखना ध्यान से, ये जो कैलकुलेशन है, ये ई है आपका, ये एन ए है, ये हमने अभी अभी करके आए हैं हम लोग, ये देख अभी अभी हम लोग करके आए हैं। ये देख ई था 1.6 point six into ten to power minus twenty, ये एन ए था 6.02 into ten to power twenty three, इसकी वैल्यू कितनी आई थी, 1 फैराडे, इसकी वैल्यू कितनी आई थी, 1 फैराडे। तो ये जो ई और एन ए को मल्टीप्लाई करते हो तो ये क्या होता है, फैराडे होता है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका, 5, और ये क्या है बेटा, फैराडे, तो 5 फैराडे। समझे, समझे बेटा, समझे? एक बार बेटा थम्स अप दे दीजिए, सेशन को लाइक करके बता दीजिए कि हाँ जी सर इस तरीके के सवाल कर लेंगे। यूनिटरी मेथड बेटा, यूनिटरी मेथड बचपन में ये करा है ना बेटा, बचपन में बेटा ये करते थे ना कि एक चॉकलेट, एक चॉकलेट बेटा है ना पांच रुपए की, अब आपको दस, दस लोगों को गिफ्ट करना है तो दस चॉकलेट कितने की होगी बेटा, पांच इंटू दस की। तो यही तो कर रहे हैं अभी तक, अभी यही कर रहे हैं हम लोग। देखो यहाँ पे हर जगह क्या कर रहे हैं, यूनिटरी मेथड ही कर रहे हैं। ठीक है सर, ये चीज समझ में आई। अब यहां देखिए, अब यहाँ देखिए, अब देखो ये कुछ बेसिक सी डेफिनेशन है, ये बेटा आप लोग आठवीं और नौवीं कक्षा में भी पढ़ते हो, लेकिन मैं फिर भी ले आया हूँ, है ना, मैं छोड़ कुछ भी नहीं रहा हूँ, मैं सारी चीजें आपको करा रहा हूँ, लेकिन इसको फटाफट से अपन लोग आगे बढ़ जाते हैं। ये देखो क्या है, क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है एक होता है आपका एटॉमिक मास। सर क्या होता है एटॉमिक मास? एटॉमिक मास होता है mass of one atom of an element. मैं अगर एक एटम लूं किसी भी एलिमेंट का, उसका मास क्या कहलाएगा? एटॉमिक मास कहलाएगा, ठीक है। इसकी सर यूनिट होती है, बिल्कुल होती है। यूनिट क्या होती है बेटा? इसकी यूनिट होती है एटॉमिक मास यूनिट, AMU, या फिर हम लोग सिंपली से क्या लिखते हैं, यू, यूनिफाइड मास, या तो AMU लिखा होता है या यू लिखा हुआ होता है, ठीक है। ये आप लोगों को पता है। यहाँ पे देखो, जैसे देखो ये वैल्यूज आपको पता होगी, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास कितना होता है बेटा आपका 1 AMU, helium 4, lithium 7, beryllium 9, boron 11, carbon 12, ऐसे नाइट्रोजन 14, ऑक्सीजन 16, ये सारे के सारे आपको AMU थोड़ा बहुत आइडिया है, है ना, ये आपको आइडिया है, ठीक है। अच्छा यहां देखो ये है एटॉमिक मास, वहीं पर ही अगर एक एक्स्ट्रा वर्ड लग गया आपका ग्राम एटॉमिक मास, बड़े ध्यान से सुनना, क्या आ गया, gram atomic mass. Sir gram atomic mass क्या होता है? ग्राम एटॉमिक मास होता है mass of one mole of an element. Difference समझ, डिफरेंस समझ। एटॉमिक मास था, एटॉमिक मास में था एक एटम, ग्राम एटॉमिक मास में क्या है, एक मोल। सर एक मोल का मतलब क्या, एक मोल का मतलब क्या, N A atoms, N A atoms, बिल्कुल ठीक है। तो यहां देख, यहां देख आपका हाइड्रोजन का क्या हो गया, एक ग्राम। अब इसका यूनिट क्या है, ग्राम से, इसका यूनिट क्या है, ग्राम। हीलियम चार ग्राम, लिथियम सात ग्राम। न्यूमेरिकल वैल्यू सेम है, बस यूनिट चेंज हो रहा है। एटॉमिक मास में आपका यूनिट है AMU, ग्राम एटॉमिक मास में यूनिट है आपका ग्राम्स, ग्राम्स। अच्छा यहां देखो एक बार, यहां देखो मॉलिक्यूलर मास में आ जाओ, मॉलिक्यूलर मास में आ जाओ। मॉलिक्यूलर मास क्या बन जाएगा आपका, mass of one molecule of a substance. कितने मॉलिक्यूल है, एक मॉलिक्यूल है, एक मॉलिक्यूल है। अब इसका भी यूनिट क्या होता है, इसका भी यूनिट क्या होता है, इसका भी यूनिट होता है AMU, atomic mass unit, या फिर सिंपली यू। सिंपली यू का मतलब क्या है, सिंपली यू का मतलब क्या है, यूनिफाइड मास। अब यहां देखो एक बार, यहां देखो एक बार, यहां देखो, जैसे सपोज करो आपका पानी है, तो आप पानी को कैसे कैलकुलेट करोगे, आता है वैसे तो हमें, देखो कितने हाइड्रोजन है, दो, तो यहाँ पे कर दिया मैंने टू इंटू वन, हाँ जी। कितने ऑक्सीजन है, एक, तो यहाँ पे मैंने कर दिया वन इंटू सिक्सटीन, हाँ जी, तो ये कितना आ गया बेटा, एटीन ए एम यू, या कितना आ गया बेटा, एटीन ए एम यू, सही है सर, सही है सर। तो कितना आ गया, एटीन ए एम यू, किसका हो गया, पानी का। ऐसे अमोनिया का कितना हो गया, सत्रह। अब ये वैल्यू है, ये हमको याद रखनी है, ये वैल्यू है हमको ये याद रखनी है। अमोनिया का कितना हो गया, सत्रह ए एम यू। ये कौन है बेटा, C six H twelve O six, कौन है ये, C six H twelve O six, कौन है बेटा ये, ग्लूकोज। याद रखना बेटा आप इसका मोलर मास याद रखिएगा, इसका मोलर मास क्या है, क्या है मोलर मास, 180 AMU, इसका मोलर मास याद रखिएगा। दो मिनट रुकिए बेटा, दो मिनट रुकिए, दो मिनट रुकिए, दो मिनट रुकिए, दो मिनट।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, वो शायद वॉइस और वीडियो सिंक में नहीं था, अब सिंक में आ जाएगा, अब सिंक में आ जाएगा, अब सिंक में आ जाएगा, ठीक है। ये ग्लूकोज है, ग्लूकोज का मास कितना होता है? 180 होता है, 180 होता है, ठीक है। अब ये है यूरिया, यूरिया का फॉर्मूला बोलो बेटा चैट सेक्शन में, यूरिया का फॉर्मूला बोलिए बेटा चैट सेक्शन में। यूरिया का फॉर्मूला होता है N H two C O N H two, ठीक है, ये फॉर्मूला है। अब यूरिया का मोलर मास देखो कितना है, 60। मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको याद हो जाए, ताकि इसी क्लास में आप लोगों को याद हो जाए, क्योंकि ये काम बहुत आएगा आगे, काम बहुत आएगा आगे, ठीक है। Urea is N H two C O N H two, इसका मोलर मास कितना होता है 60। एस ओ टू, तो देखो क्या एक सल्फर है, हाँ, तो वन इंटू थर्टी टू कर दिया। कितने ऑक्सीजन है, दो, तो टू इंटू सिक्सटीन कर दिया, तो ऐड कर दो, कितना हो गया सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर क्या ए एम यू। अब यहां देखो जैसे, यहां देखो जैसे सुक्रोज, सुक्रोज का फॉर्मूला हमें याद रखना है, सुक्रोज का फॉर्मूला हमें याद रखना है। क्या है बेटा फॉर्मूला, क्या है बेटा formula, C twelve H twenty two O eleven, C twelve H twenty two O eleven. तो यहाँ पे देखो बारह कार्बन है तो बारह इंटू बारह, बाईस हाइड्रोजन है तो बाईस इंटू वन, ग्यारह क्या है ऑक्सीजन है तो इलेवन इंटू सिक्सटीन। मोलर मास कितना है थ्री फोर्टी टू। याद रहेगा, याद रहेगा सर, याद रहेगा सर। और वहीं पर ही अगर सपोज करो मैं बोल देता हूं ग्राम मॉलिक्यूलर मास, एक बात सुन लीजिए, अगर यहां पे एक वर्ड आ गया ग्राम, अगर यहां पे एक वर्ड आ गया ग्राम, इसका मतलब क्या है, मैं बात कर रहा हूं एक मोल मॉलिक्यूल की, एक मोल मॉलिक्यूल की। और एक मोल मॉलिक्यूल का मतलब क्या है आपके N A molecules, N A molecules. बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही। न्यूमेरिकल वैल्यू सेम रहेगी भाई, पानी अभी भी अठारह ही है, अमोनिया अभी भी सत्रह ही है, यूनिट चेंज हो गए। ग्राम मॉलिक्यूलर मास की बात कर रहे हैं तो हम लोग ग्राम लिखेंगे यूनिट, हम लोग ग्राम लिखेंगे यूनिट। देख यूरिया अभी भी साठ है, लेकिन साठ क्या ग्राम। एसओ2 अभी भी 64 है, 64 क्या ग्राम्स, SO3 80 grams, urea कितना आया था 342, लेकिन 342 क्या 342 ग्राम्स। अब आप लोगों के सामने बेटा दो यूनिट निकल के आई है सर, कौन कौन सी, एक तो आई है एटॉमिक मास यूनिट, ये भी, इससे भी हम लोग मास मेजर कर रहे हैं, हाँ सर। और एक और आई है ग्राम्स, है ना। दो यूनिट हम लोगों ने हमें डील करी, एक तो देखो ये ग्राम डील करा और एक हम लोगों ने क्या डील करी, एएमयू डील करी, एएमयू डील करी। अब आप बोलोगे कि सर इनके बीच में रिश्ता क्या है सर? अरे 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 ऐसे थोड़ी ना बेटा, रिश्ते निकालेंगे अपन, बिल्कुल बेटा। हाँ तो क्या हो गया बेटा, तुम्हारा अभी तक रिश्ता नहीं बना है तो, तो क्या हो गया बेटा, कोई दिक्कत की बात नहीं, दूसरों, दूसरों के रिश्तों में बेटा अपन टांग अड़ाएंगे। यहाँ पे देखो relation between gram and AMU, relation between gram and AMU क्या रिश्ता होता है, ठीक है। सबसे पहले मुझे ये बताओ कौन सा पिज्जा पसंद है, कौन सा पिज्जा पसंद है?
सर ओटीसी, नॉर्मल ओटीसी खाते हैं सर, हैं? और क्या खाते हो? पनीर टिक्का वाला सर पसंद है सर। हम्म हम्म कौन सा पसंद है, हैं? पिज्जा कौन सा पसंद है? जो पसंद है बेटा उसको इमेजिन करो, खो जाओ बेटा उसके, उसके पिज्जा के ख्यालों में बेटा खो जाओ। और क्या करो बेटा, और क्या करो बेटा, ऐसे बेटा ये पिज्जा बना दो। और पिज्जा देखो मेरे को किसका पसंद है, मैं तो बेटा केमिस्ट्री वाला बंदा हूँ यार, सीधा साधा बंदा हूँ यार, तो मेरे को तो बेटा किसका पसंद है, कार्बन ट्वेल्व का पिज्जा पसंद है। सी ट्वेल्व एटम ले लिया मैंने, है ना, और उसको मैंने क्या कर दिया, पिज्जा कर दिया, ठीक है, है ना, उसको मैंने क्या बना दिया बेटा, पिज्जा बना दिया, मतलब कार्बन सी ट्वेल्व का मैंने एटम ले लिया, बिल्कुल ठीक है। अब क्या करो बेटा, इसके बारह हिस्से करो, चाकू उठाओ बेटा, चाकू, चाकू उठाओ बेटा, चाकू, और इसको काटो, है ना। कभी तो बेटा तुम भी काटो, सही बात है ना बेटा, कभी तो तुम भी काटोगे, और क्या, ए, कभी तो हम भी काटे सर। तो देखो तुमने क्या करा, तुमने काटा, तुमने क्या कर दिया बेटा, पिज्जा को काटा। कितने हिस्से करे इसके, आपने बारह हिस्से करे, इसके आपने बेटा ट्वेल्व पार्ट्स करे, ठीक है सर, बारह हिस्से आप इसके कर देना, है ना। अब आपने क्या करा, इसमें से एक स्लाइस उठाई, इसमें से आपने एक स्लाइस उठाई। अब बेटा एक स्लाइस उठाओगे तो क्या ये वन बाय ट्वेल्थ पार्ट होगा, वन बाय ट्वेल्थ पार्ट होगा आपके पिज्जा का। मेरा पिज्जा क्या है बेटा, कार्बन सी ट्वेल्व एटम। भाई साहब मैंने कार्बन सी ट्वेल्व एटम लिया, उसके मैंने बारह हिस्से कर दिए, उसका मैंने एक हिस्सा उठाया तो वो क्या होगा, एक बट्टे बारह हिस्सा होगा कार्बन सी ट्वेल्व का। हाँ, अब इसका मैं मास मेजर कर रहा हूं, इसको मैंने कहां रख दिया बेटा, तराजू पे रख दिया। इसका मैं क्या कर रहा हूं, ओहो हो ओहो एक सेकंड रुक जाओ, हाँ, इसका मैं क्या कर रहा हूं बेटा, मास मेजर कर रहा हूं। इसका बेटा मैं क्या कर रहा हूं, मास मेजर कर रहा हूं। और जो मास इसका निकल के आया, जो मास इसका निकल के आया वो ही क्या होता है बेटा, वन ए एम यू। वो ही क्या होता है बेटा, वन ए एम यू। तो यहां पे देखो वन ए एम यू की प्रॉपर डेफिनेशन निकल के आ रही है। क्या आ रही है, one A M U is one by twelfth mass of C twelve atom. मतलब जो आपका सी ट्वेल्व एटम था इसका एक बटा बारह हिस्सा उठा, उसका मास मेजर कर, वही है आपका एक ए एम यू। यहाँ पे देखो one A M U is one by twelfth mass of one C twelve atom. अब सर एक जगह ए एम यू है, एक जगह सर ग्राम है, सर इन दोनों में रिश्ता क्या है सर, सर इन दोनों में रिश्ता क्या है, जरा सर रिश्ता बताइए, जरा सर रिश्ता बताइए। तो रिश्ता क्या है, one A M U, one A M U equals to one upon N A gram. ये होता है रिश्ता, इसका डेरिवेशन होता है, वो सब छोड़ दो, वो सब छोड़ दो। One A M U is one upon N A gram. N A की वैल्यू डालो six point zero two into ten to the power twenty three, solve करोगे तो क्या आएगा one point six four into ten to the power minus twenty four gram. ठीक है, ठीक है, ये रिलेशन आ चुका है, हमको ये रिश्ता याद करना है और हमको आगे बढ़ना है।
डेरिवेशन वेरिवेशन छोड़ दो, आपको ये रिश्ता याद होना चाहिए। One A M U is one upon N A grams, N A की वैल्यू डालो, सॉल्व करोगे ये आएगा, सॉल्व करोगे ये आएगा। कुछ सवाल करें आप, अगर आपकी अगर बेटा इजाजत हो, आपकी बेटा अगर इजाजत हो, आपकी बेटा अगर इजाजत हो तो कुछ सवाल कर सकते हैं, कुछ सवाल कर सकते हैं। यहाँ पे आइए बेटा, पहला सवाल आपकी स्क्रीन के सामने बेटा ये रहा, ओए एक सेकंड, आपके सामने बेटा ये रहा। चलिए बेटा, चलिए बेटा, क्या बोल रहा है? Calculate mass, calculate mass of one, calculate mass of 50 molecules of water in gram, in gram. जरा बताएंगे बेटा, जरा बताएंगे बेटा, जरा बताएंगे बेटा, है ना। अब सुनिए ध्यान से, अगर मैं एक मॉलिक्यूल लेता था, अगर मैं एक मॉलिक्यूल लेता था तो क्या उसका मास 18 AMU होता था? हाँ या ना? सही बात है। एक मॉलिक्यूल का मास कितना है? 18 AMU। हाँ, AMU में बात कर रहा हूं, AMU में। तो अगर वहीं पर ही मैं 50 मॉलिक्यूल ले लूं तो उसका मास कितना होगा? उसका मास कितना होगा? 18 इंटू फिफ्टी AMU। हाँ या ना? अरे बेसिक मैथमेटिक्स भाई, एक मॉलिक्यूल का 18 AMU होता था, पानी की बात कर रहे हैं, पानी की, तो 50 मॉलिक्यूल का 18 इंटू पचास AMU होगा। हाँ, आपको AMU में पूछा है कि मास? नहीं रे बाबा, आपको पूछा है ग्राम में। तो अगर इसको ग्राम में कन्वर्ट करना है तो क्या करो, 18 into fifty into one upon N A से मल्टीप्लाई कर दो, वन अपॉन एन ए से मल्टीप्लाई कर दो, वन अपॉन एन ए से मल्टीप्लाई कर दो। आप देखो बेटा, आप देखो, ये आएगा 900, ये आएगा 900, तो क्या बन गया 900 अपॉन एन ए। सॉल्व कर लेना, हाँ या ना, हाँ या ना? एक और सवाल करवाऊं, एक और सवाल करवाऊं, एक और सवाल करवाऊं? हाँ जी सर, एक और। अच्छा क्या करो, चलो छोड़ो यार, मैं लेके नहीं आया यार, वरना मैं करा देता। मेरे को, मेरे को लगा कि यार एक और सवाल है यार, मेरे को यार मेरी पीपीटी याद नहीं है यार, मेरे को लगा कि एक और सवाल है यार, आई एम सॉरी यार, आई एम सॉरी। लेकिन इसमें आप लोग कर लोगे क्वेश्चन, है ना, इसमें आप लोग कर लोगे क्वेश्चन, ठीक है, है ना, और आप लोग बोलोगे तो करवा देंगे यार, तो इसमें क्या दिक्कत की बात है, ठीक है। चलो आ जाओ, एवरेज एटॉमिक मास पे आ जाइए, एवरेज एटॉमिक मास पे आ जाओ, ठीक है। एवरेज एटॉमिक मास, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं बेटा ए ए एम। प्यार से क्या बोलते हैं बेटा, ए ए एम बोलते हैं। सबसे पहला सवाल, सबसे पहला सवाल इसमें यह पूछा जाता है कि एवरेज एटॉमिक मास होता क्या है। एवरेज एटॉमिक मास क्या होता है बेटा, आपका वेटेड एवरेज होता है। यहाँ पे देखिएगा बेटा, क्या होता है बेटा, वेटेड एवरेज होता है। सर आई सर वेटेड एवरेज का मतलब क्या है, वेटेड एवरेज का मतलब क्या है?
हाँ हाँ, अरे ये यार ये 1.67 लिख दो, 1.64 लिख दो, एक ही बात है। बहुत ज्यादा दिल दिल लगा लेते हो तुम यार, एक तो है ना, है ना, इसलिए बेटा दिल टूटते हैं, ठीक है, इसलिए बेटा दिल टूटते हैं, ठीक है। 1.67 लिख दो बस, मैंने 4 लिखा था, एक कैलकुलेट इधर उधर अप्रोक्सीमेशन चलता है है ना, ठीक है, 1.67 लिख दो, ठीक है, लगाओ और दिल लगाओ बेटा, दिल टूटेगा फिर तुम्हारा, है ना। Average atomic mass, average atomic mass क्या होता है बेटा? वेटेड एवरेज होता है। सर वेटेड एवरेज का मतलब क्या, थोड़ा सा और समझाओ, समझाता हूं अभी। सबसे पहले ये देख, यहाँ ये लगता किसमें है, ये लगता है बेटा आइसोटोप्स में, ये लगता है बेटा आइसोटोप्स में। सर कैसे लगता है इसका? देखो सबसे फेमस जो एक्सप्लेनेशन होता है, इसका सबसे फेमस एक्सप्लेनेशन होता है क्लोरीन को लेके। कैसे, यहाँ पे देखिए, सपोज क्लोरीन के दो आइसोटोप होते हैं, एक होता है बेटा क्लोरीन 35 का, एक होता है बेटा क्लोरीन 35, इसका होता है बेटा इसका होता है बेटा 75%, हाँ जी सर, और एक होता है बेटा क्लोरीन 37, इसका होता है बेटा 25%, ठीक है। तो देखो आपको दो आइसोटोप दे रखे और आपको दे रखा है कि कितने कितने परसेंट में वो अवेलेबल है। तो अगर आपको बोले कि इसका एवरेज एटॉमिक मास निकालो, एवरेज एटॉमिक मास निकालो, तो कैसे निकालते हैं सीख लीजिए। कैसे निकालते हैं, जो भी आप लोगों को एटॉमिक मास दे रखा है 35 का है, इसको मल्टीप्लाई करो 75 से, मतलब इसकी परसेंटेज से, मतलब 35 इंटू सेवेंटी फाइव, हाँ जी सर, प्लस प्लस ये एक आइसोटोप का लिख दिया, हाँ। अब देखो दूसरा आइसोटोप कौन सा है, दूसरा आइसोटोप है 37 वाला, इसकी परसेंटेज कितनी बेटा 25 वाली, तो यहाँ पे लिखो 37 इंटू ट्वेंटी फाइव, हाँ जी सर, और इसको डिवाइड कर दो बेटा 100 से। सर 100 से क्यों डिवाइड करा, क्योंकि टोटल परसेंटेज तो 100 होती है, टोटल परसेंटेज तो 100 होती है। तो यहाँ पे एवरेज एटॉमिक मास जब हम निकालते हैं तो वो कितना आता है 35.5। अच्छा सर, अच्छा सर, अब ध्यान से देखो, ये जो नंबर निकल के आया है ये चीख चीख के कुछ बोलना चाह रहा है। सर क्या बोलना चाह रहा है ये नंबर बेटा, चीख चीख के कुछ बोल रहा है। क्या बोल रहा है, जो 35.5 नंबर आया है क्या वो 35 और 37 के बीच में है? बिल्कुल सही बात। मतलब क्या, मतलब क्या, जो आपका एवरेज एटॉमिक मास होगा वो बेटा 35 और वो बेटा 37 के बीच में आएगा। मतलब, मतलब 37 और 37 के, 35 और 37 के बीच में है, मतलब जो लोवेस्ट एटॉमिक मास है और जो हाईएस्ट एटॉमिक मास है उसके बीच में है। जैसे ये देख, पहला पॉइंट, पहला point average atomic mass lowest atomic mass और हाईएस्ट एटॉमिक मास के बीच में आया। मतलब जैसे हमें अभी केस के 35.5 था, तो वो 35 और 37 के बीच में आएगा ही, हमेशा आएगा, आएगा ही, हमेशा आएगा, हमेशा आएगा। और, और मेरी बात सुन, मेरी बात सुन, एक है आपका 35 वाला, एक है बेटा 37 वाला। परसेंटेज ज्यादा किसकी है? 35 वाले की। 35 वाले की परसेंटेज ज्यादा है विच इज 75। तो आपका जो आंसर आया है क्या वो 35 के नजदीक आया है? भाई 35.5 35 के नजदीक है और 37 से दूर है। क्यों आया 35 से नजदीक? क्योंकि इसकी परसेंटेज ज्यादा थी, क्योंकि ये डोमिनेट कर रहा था। यही चीज मैंने नेक्स्ट में भी लिखी है कि एवरेज एटॉमिक मास, देखो average atomic mass is closer to that isotope whose percent is more, whose percent is more, जिसकी परसेंटेज ज्यादा रहेगी उसके करीब रहेगा, उसके करीब रहेगा, वो डोमिनेट करेगा। सर सवाल करवाओ, पीवाईक्यू करवाता हूं, उससे आपको और कॉन्फिडेंस आएगा। 2007 में ये पीवाईक्यू आया, यहां पे देख बोल रहा है एलिमेंट का तीन आइसोटोप उसने दिए, कौन कौन से दिए? एक दिया बेटा एक्स दो सौ, एक्स है बेटा, एक्स है ना, एक्स बेटा तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगी, नहीं छोड़ेगा, है ना। यहाँ आ जाओ बेटा, neet में भी बेटा सवाल आ रहे हैं तो एक्स वाले ही आ रहे हैं, ठीक है। ये आप लोगों को इसके तीन रूप दे दिए, सही बात है सर, रूप भी बहुत सारे होते हैं, है ना। तो एक्स के यहाँ पे तीन रूप दे दिए, एक्स दो सौ नब्बे परसेंट, एक्स वन नाइनटी नाइन आठ परसेंट, एक्स दो सौ दो, दो परसेंट। बोल रहा है द वेटेड, क्या बोल रहा है, वेटेड एवरेज एटॉमिक मास बता दो। तो एक तो है बेटा, एक तो है बेटा सीधी सादी अप्रोच। सर क्या सीधी सादी अप्रोच है, क्या सीधी सादी अप्रोच है? एवरेज एटॉमिक मास का फॉर्मूला लगाओ, कैसे लगाओगे? 200 वाले की परसेंटेज कितनी है, 90, तो यहाँ पे लिखो 200 इंटू नब्बे, सही बात है सर, प्लस 199 वाले की परसेंटेज कितनी है, 8 है, तो 199 इंटू 8, सही है सर, प्लस 202 वाले की परसेंटेज कितनी है, 2 है, तो यहाँ पे लिख दो 202 इंटू 2, तीन आइसोटोप तीन टर्म, डिवाइड कर देना 100 से, डिवाइड हमेशा करना 100 से। इसको जब सॉल्व करोगे तो आपका आंसर क्या आएगा, लगभग लगभग 200 के आसपास आएगा। तो आंसर तो आपका फोर्थ ऑप्शन है। मैं बोल रहा हूं आपको ये सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। ये जो मैंने आपके दो पॉइंट बताए इससे आप लोग कर सकते हो। ये सेकंड वाले पॉइंट से, यहां पे देख, यहां पे सबसे ज्यादा परसेंटेज किसकी है, 90% है, किसकी, 200 वाले की। तो जो आंसर आएगा इसकी परसेंटेज सबसे ज्यादा है ना, तो इसका मतलब ये क्या है बेटा, आपका डोमिनेटिंग है। तो जो आपका आंसर आएगा वो 200 के करीब ही आएगा, 200 के करीब ही आएगा, 200 के दो, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा बेटा, इतना अप्रोक्सीमेशन तो चलता है। जिसकी परसेंटेज ज्यादा वो सबसे ज्यादा डोमिनेट करेगा, वो सबसे ज्यादा डोमिनेट करेगा, यही उत्तर, ठीक है। अब जैसे देखो ये भी सवाल 1994 में, ये पुराना सवाल है, लेकिन अगेन देखो, अगेन आप लोगों को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, वैसे ही निकाल लोगे। क्या बोल रहा है देखो, क्या बोल रहा है देखो, बोरॉन 10 है, हाँ, परसेंटेज कितना 19%, बोरॉन 11 है, हाँ, परसेंटेज कितना 81%। मुझे पता है, मैं बिना सॉल्व करे भी लिख सकता हूं कि मैं एवरेज एटॉमिक मास इसके करीब आएगा, ये डोमिनेट करेगा, ये डोमिनेटिंग है क्योंकि इसका ज्यादा परसेंटेज है, तो मेरा एवरेज एटॉमिक मास किधर आएगा, 11 के आसपास आएगा। अच्छा यहां पे देखो, यहां पे एक नंबर है 10, एक नंबर है 11, तो मुझे ये भी पता है ना, मेरी बात ध्यान से सुन ले, मेरी बात ध्यान से सुन ले, आपको एक बात और पता है, average atomic mass is greater than 10 और लेस देन 11, ये पता है या नहीं पता है? बता। Lowest atomic mass 10, highest atomic mass 11, तो उन दोनों के बीच में आएगा, उन दोनों के बीच में आएगा, तो ये थर्ड ऑप्शन तो वैसे ही फर्जी है, थर्ड ऑप्शन तो वैसे ही फर्जी है, हाँ। और डोमिनेट किसके करेगा, 11 के करीब, 11 के करीब, तो 11 के करीब डोमिनेट कौन सा है, पहला ऑप्शन है बेटा, ए ऑप्शन, ए ऑप्शन है। हाँ या ना? एक बार फटाक से सेशन को लाइक करके बता, फटाक से सेशन को लाइक करके बता कि हाँ जी सर आ गया है समझ में, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। सवाल करेंगे बेटा, खूब सारे सवाल करते हुए चलेंगे, सवाल करते हुए चलेंगे। आइए बेटा, अब नेक्स्ट जो डेफिनेशन आ रही है बेटा आपके सामने, वो आ रही है मोलर मास की, वो आ रही है मोलर मास की। सर क्या होता है मोलर मास? मोलर मास होता है बेटा mass of one mole of a substance, mass of one mole of a substance, है ना। मतलब जैसे अगर आपका सोडियम है तो इसका मास कितना था बेटा, 23 ग्राम, तो ये इसका मोलर मास है। जैसे H2O था, इसका मास कितना था बेटा, 18 ग्राम, तो ये इसका मोलर मास है। जैसे बेटा ग्लूकोज था C six H twelve O six, इसका मास कितना था बेटा, 180, 180 ग्राम, तो ये इसका मोलर मास है। Molar mass is mass of one mole of a substance. अच्छा सर, और एक और अतरंगी टर्म होता है फॉर्मूला मास। काम बहुत कम जगह आएगा लेकिन फिर भी सुन ले, क्या होता है फॉर्मूला मास। सर क्या होता है formula mass? It is same as molar mass, molar mass की तरह ही होता है, बस आप लोग इन्हें आयनिक कंपाउंड्स में लगाते हो, एक स्पेस आयनिक कंपाउंड्स में आप लोग इन्हें लगाते हो, वरना सब कुछ सेम है, वरना सब कुछ सेम है। जैसे, जैसे आपका NaCl, जैसे आपका NaCl, इसका मास निकालोगे तो क्या है, NaCl एक आयनिक कंपाउंड है, है ना, केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ाऊंगा कि आयनिक कंपाउंड क्या होता है। अब इसका मास निकालोगे तो कैसे निकालोगे, सोडियम का बेटा 23, क्लोरीन का बेटा 35.5, तो कितना 58.5 ग्राम। सेम है, मोलर मास की तरह ही होता है, मोलर मास की तरह ही होता है। एक टर्म तो देखो, मैं, मैं एज अ टीचर कुछ चीज छोड़ नहीं सकता हूँ, है ना, क्योंकि फिर बेटा कमेंट की बरसात हो जाती है, सर ये आपने पढ़ाया नहीं है ना, कमेंट बहुत सारे आ जाते हैं ऐसे। तो मैं आपको पढ़ाते हुए सब कुछ चीज चल रहा हूँ, वैसे ये आपको आती है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वेपर डेंसिटी, वेपर डेंसिटी भी सुन लो, क्या है, एक रिलेटिव डेंसिटी होती है। क्या होती है बेटा, एक रिलेटिव डेंसिटी होती है।
क्या होती है? रिलेटिव डेंसिटी होती है। सर कैसे निकालते हैं इसे, कैसे निकालते हैं? Molecular mass upon two, molecular mass upon two करते हैं। जैसे, जैसे सपोज करो अगर मुझे वेपर डेंसिटी निकालनी है ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की, तो मॉलिक्यूलर मास कितना हो जाएगा? 32। मॉलिक्यूलर मास कितना हो जाएगा बेटा? 32 डिवाइडेड बाय 2, तो कितनी आ गई? 16 आ गई, 16 आ गई। सर इसकी कोई यूनिट होती है? नहीं, it is a relative density and hence it is unitless, hence it is unitless. जैसे सपोज करो वेपर डेंसिटी निकालनी है आपकी SO3 की, तो SO3 का मोलर मास कितना होता है बेटा? 80, याद रखिएगा आज से, डिवाइडेड बाय 2, तो कितना आ गया? 40। कितना आ गया बेटा? 40। ठीक है सर। अब सर हम लोग क्या कर रहे हैं इतनी देर से sir mole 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 यही कर रहे हैं सर, है ना। मोल ये होता है, मोल वो होता है। सर निकालते कैसे हैं मोल, कैलकुलेशन ऑफ मोल कैसे? तो मोटा मोटा बेटा आप लोग के तीन तरीके हैं मोल निकालने के, वो तीन तरीके समझेंगे, उसके बाद ढेर सारे सवाल करेंगे इन तीनों तरीकों पे। सबसे पहले ये देखिए मोल निकालने के तीन तरीके कौन से हैं। मोल आप लोग निकाल सकते हो अगर आपको सवाल में दे रखा है वेट, अगर आपको सवाल में दे रखा है वेट तो आप लोग मोलर मास, तो अगर आपको दे रखा है वेट तो आप लोग मोल्स निकाल सकते हो। कैसे निकाल सकते हो अभी मैं फॉर्मूला बताऊंगा आपको, अभी मैं फॉर्मूला बताऊंगा, पहले सुनते जाओ, ठीक है। अगर आपको सवाल में दे रखे हैं पार्टिकल्स, पार्टिकल्स का मतलब क्या है कि भाई साहब इतने एटम्स हैं, इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं, इतने प्रोटॉन्स हैं, तो आप लोग मोल्स निकाल सकते हो। निकालेंगे अभी सब कुछ निकालेंगे। तीसरी चीज है अगर आपको वॉल्यूम दे रखी है तो भी बेटा आप लोग मोल्स निकाल सकते हो। इन तीन तरीके से हम लोग मोल्स निकाल सकते हैं, ठीक है सर। सर फॉर्मूला बताते हुए चलो, फॉर्मूला बताते हुए चलो। सबसे पहले आ जाओ वेट में। अगर आपको वेट दे रखा है या फिर मास दे रखा है तो किस तरीके से आप लोग मोल्स निकालते हो, क्या, क्या फॉर्मूला होता है? ये सिंबल होता है सबसे पहले तो, ये देखो ये जो एन लिखा है ना मैंने, ये सिंबल होता है। क्या होता है बेटा? Given mass, given mass upon molar mass, upon molar mass, ठीक है। ये होता है बेटा आपका फॉर्मूला मास या फिर वेट से मोल्स निकालने का। गिवन मास दे रखा होगा क्वेश्चन में, दे रखा होगा, डिवाइडेड बाय मोलर मास, ठीक है। अभी करेंगे, सवाल करेंगे, रुक जाओ अभी। पार्टिकल से सर मोल कैसे निकाल सकते हैं? पार्टिकल से बेटा मोल्स निकाल सकते हो गिवन पार्टिकल्स, गिवन पार्टिकल्स मतलब आपको दे रखा होगा कि इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं, इतने प्रोटॉन्स हैं, इतने एटम्स हैं, इतने मॉलिक्यूल्स हैं, तो जो भी चीज दे रखी है उसको न्यूमरेटर में लो, डिवाइडेड बाय कर दो बेटा एन ए, डिवाइडेड बाय कर दो एन ए। एन ए क्या है बेटा? एवोगेड्रो चाचा का कांस्टेंट। अब सुनना ध्यान से, मैंने अभी आपको दो फॉर्मूले बताए हैं। अब ये जो दो फॉर्मूले हैं दे आर ऑलवेज वैलिड, दोनों में लिखो बेटा, ये क्या है बेटा? हमेशा वैलिड है। ये दोनों ही फॉर्मूले क्या है बेटा? हमेशा वैलिड है। आप लोग आंख बंद करके ये दोनों फॉर्मूले कभी भी लगा सकते हो।
लेकिन जो वॉल्यूम वाली चीज है, वॉल्यूम वाली चीज है, इधर हम लोग स्टार मार्क करेंगे क्योंकि ये आएगी वैलिडिटी के साथ। ये कभी-कभी ही वैलिड होती है, कब होती है उसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले फॉर्मूला देखो, सबसे पहले फॉर्मूला देखो। फॉर्मूला है बेटा given volume of gas at STP, ठीक है, डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय 22.4 लीटर या फिर 22400 ml। ये क्या है? फॉर्मूला है, ये तो फॉर्मूला है, ठीक है। क्या बोल रहा है? Given volume of gas at STP. STP क्या होता है? Standard temperature and pressure, divided by litre में है तो 22.4, एमएल में है तो 22400 ml। अब इसकी क्या है? वैलिडिटी है। इसकी क्या है? वैलिडिटी है। वैलिड ओनली, वैलिड ओनली, सबसे पहला पॉइंट क्या है? ओनली फॉर गैसेस। सबसे पहली बात, ये जो फॉर्मूला है, ये जो फॉर्मूला है ये सिर्फ और सिर्फ गैसेस के लिए एप्लीकेबल है, सिर्फ और सिर्फ गैसेस के लिए। सर सॉलिड के लिए नहीं है, लिक्विड के लिए नहीं है, सिर्फ गैसेस के लिए एप्लीकेबल है। तभी देखो लिख रहा है गिवन वॉल्यूम ऑफ गैस, ठीक है। And this formula is valid only at STP. STP क्या है? स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर। उसी में ही अगर सवाल में बोल रहा है कि एसटीपी है, सवाल में बोल रहा है कि गैस है, तो ही मैं ये फॉर्मूला लगा सकता हूं, ऑलवेज वैलिड नहीं है। सर मुझे ये बताओ एसटीपी क्या है, मुझे ये बताइए एसटीपी क्या है। एसटीपी होता है बेटा आपका स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर। हमने कुछ वैल्यू फिक्स कर दी है टेम्परेचर और प्रेशर की। टेम्परेचर की कितनी करी है बेटा? टेम्परेचर की कितनी करी है? 0 डिग्री सेल्सियस या फिर 273 केल्विन। और प्रेशर की कितनी करी है बेटा? 1 एटीएम करा। ये स्टैंडर्ड वैल्यूज हैं। कई बार, कई बार आप लोगों ने एक और वर्ड सुना होगा, क्योंकि बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं एनटीपी को लेके। एनटीपी को लेके, एनटीपी क्या होता है? नॉर्मल टेम्परेचर और प्रेशर। एसटीपी क्या है? स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर। बाबू आप कंफ्यूज मत हो, आपके लिए दोनों ही चीजें सेम है। वैसे डिफरेंस होता है, देखो सुनो, नॉलेज अगर लेना चाहते हो तो आप लोग इसको सुन लो कि वैसे डिफरेंस होता है, इसमें डिफरेंस होता है, लेकिन हमारे लिए सवाल में एनटीपी लिखा हुआ हो, एसटीपी लिखा हुआ हो, दोनों चीजें सेम है, दोनों चीजें सेम है। एसटीपी पे प्रेशर कितना है? 1 एटीएम का। टेम्परेचर कितना है? 0 डिग्री सेल्सियस या फिर 273 केल्विन, ठीक है। अब यहां देखिए बेटा, अब यहां देखिए, अब यहां देखिए, यहां पे एक, एक टर्म आता है आपका मोलर वॉल्यूम। एक टर्म आता है मोलर वॉल्यूम। सर क्या होती है मोलर वॉल्यूम? मोलर वॉल्यूम होती है वॉल्यूम ऑफ, सुनिएगा ध्यान से, volume of 1 mole of gas at STP.
अगर स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर, अगर स्टैंडर्ड टेम्परेचर और प्रेशर पे मैं एक मोल गैस का लूं और उसकी वॉल्यूम निकालूं तो उसको मैं क्या बोलता हूं, मोलर वॉल्यूम। और इसकी न्यूमेरिकल वैल्यू कितनी आती है बेटा, 22.4 लीटर या फिर 22400 ml। सर क्या मतलब, यहां देख बेटा, यहां देख, नेक्स्ट स्लाइड है, क्या बोल रहा है सुन लो ध्यान से, सुन ले। देखो यहाँ पे एक मोल है, हाँ, हाइड्रोजन का, हाँ, एसटीपी पे, हाँ, वॉल्यूम कितनी आएगी, 22.4 लीटर। यहाँ पे देख एक मोल है, हाँ, NH3 का है, हाँ, एसटीपी पे है, हाँ, वैल्यू कितनी आएगी बेटा, 22.4। तो सर इसका मतलब क्या, गैस पर डिपेंड नहीं करता सर, हाइड्रोजन था तो भी 22.4, अमोनिया था तो भी 22.4। नीचे बेटा एक मोल है, SO2 का है, एसटीपी पे है तो भी बेटा 22.4। मतलब कोई सी भी गैस हो, कोई सी भी गैस हो, आपका होना चाहिए एसटीपी पे, गैस होनी चाहिए और एक मोल होना चाहिए। इसको हम लोग बोलते हैं मोलर वॉल्यूम, और वॉल्यूम निकल के आती है 22.4 लीटर या फिर 22400 ml या फिर 22400 ml। ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो अब यहां देखिए, अब कुछ सवाल करते हैं, अब कुछ सवाल करते हैं, सवाल करते हैं क्या है, कैलकुलेट मोल्स ऑफ। अब एक एक करके सवाल करते हुए चलेंगे, कॉपी पेन उठा लीजिए, जैसे जैसे बोलता जा रहा है वैसे वैसे सवाल करेंगे। आ जाओ, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, पिंक कलर ले लेते हैं बेटा, आ जाओ। क्या बोल रहा है, 9 ग्राम ऑफ H2O, क्या आपको मास दे रखा है? हाँ, तो फॉर्मूला लगाओ मास वाला, गिवन मास गिवन वेट कितना दे रखा है, 9, पानी है तो मोलर मास कितना, 18, मोल्स कितने आ गए, हाफ आ गए, मोल्स कितने आ गए, हाफ आ गए। नेक्स्ट करो बेटा, नेक्स्ट करो बेटा, नेक्स्ट करो, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, 69 ग्राम ऑफ सोडियम, मास कितना दे रखा है, 69, सोडियम का मोलर मास 23, याद होना चाहिए, कितना आ जाएगा बेटा, काटा पीटी करोगे बेटा 3 आ जाएगा, 3 आ जाएगा। यहाँ पे देखो बेटा, यहाँ पे देखो बेटा, अब इस बार आपको एटम्स दे रखे हैं, एटम्स हो, मॉलिक्यूल्स हो, इलेक्ट्रॉन्स हो, प्रोटॉन हो, आयन हो, सब क्या होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं। तो यहाँ पे बेटा मोल्स कैसे निकलेंगे, गिवन पार्टिकल कितना दे रखा है, 3 into ten to the power twenty one upon N A से डिवाइड कर दो। अब एन ए की value six into ten to the power twenty three भी ले सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, है ना, ऐसा सेंटी नहीं होना है जीवन में, सेंटी नहीं होना है। तो ये 3 से बेटा ये तो 2 गया और ये गया बेटा 100, तो आ गया one upon two hundred, one upon two hundred, one upon two hundred, ठीक है। अब यहाँ देखो, जैसे देखो, अब यहाँ पे देखो क्या देखा है, मॉलिक्यूल्स दे रखा है, तो अगेन पार्टिकल्स दे रखे हैं, अगेन पार्टिकल्स देते हैं, फॉर्मूला लगाओ, गिवन पार्टिकल्स 12 into ten to the power twenty four upon N A six into ten to the power twenty three. काटा पीटी करो बेटा, काटा पीटी करो, ये 2 से जाएगा, ये 10 से जाएगा, कितना आ गया बेटा? 20 मोल्स आ गए। कितना आ गया बेटा? 20 मोल्स आ गए, 20 मोल्स आ गए। सही है, सही है बेटा, सही है बेटा। आगे बढ़ सकते हैं, बताइए sir. It's only for gases. अबे ओनली फॉर गैसेस ये वाला था, ये वाला था, ये वाला वॉल्यूम वाला। हमको वॉल्यूम थोड़ी ना दे रखी है, हमको तो क्या दे रखे हैं? पार्टिकल्स दे रखे हैं। हमको क्या दे रखा है? मास दे रखा है। ये तो ऑलवेज वैलिड था, ये तो ऑलवेज वैलिड था। हाँ, अब यहाँ देखो, अब यहाँ देखो क्या बोल रहा है, अब यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है। सवाल करो इधर, सवाल करो बेटा, सवाल करो क्या बोल रहा है। अब देखो क्या बोल रहा है, बोल रहा है calculate volume occupied by 160 gram of SO3 at STP। ठीक है सर, अगर मुझे 160 ग्राम दे रखा है SO3 का, तो क्या सबसे पहले मैं इसके मोल्स निकाल सकता हूं? क्या सबसे पहले मैं इसके मोल्स निकाल सकता हूं? क्या गिवन मास 160, मोलर मास SO3 का मोलर मास कितना होता है? कितना होता है? 80। कितना होता है बेटा? 80। तो यहाँ पे कितने आ गए मोल्स? दो मोल्स आ गए। कितने आ गए? दो मोल आ गए। यार अगर दो मोल आए हैं और अभी अभी मैंने आपको बताया कि एक मोल अगर होगा तो उसकी वॉल्यूम कितनी होगी? 22.4 लीटर एसटीपी पे। तो भाई साहब दो मोल की कितनी होगी? कोई रॉकेट साइंस है क्या? ये रॉकेट साइंस है क्या? 22.4 इंटू टू कितने आ गए बेटा? 44.8 आ गया, 44.8 आ गया। Answer second option, answer second option. आगे बढ़े, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो बेटा, सारे तरीके के क्वेश्चन कराऊंगा, आ जाओ। कैलकुलेट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, बोल रहा है number of electrons in 2.1 gram of N3 minus, 2.1 gram of N3 minus. क्या बोलना चाह रहा है, क्या बोलना चाह रहा है? आपको दे दिया है, आपको दे दिया है 2.2.1 ग्राम किसका? N3 minus का। ठीक है, सबसे पहले क्या करो, अगर आपको मास दे रखा है तो मास की हेल्प से मोल्स निकाल दो। कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? Given mass 2.1, molar mass nitrogen 3 है, 3 अगर नाइट्रोजन है तो इसका मोलर मास कितना आएगा भाई, कितना आएगा भाई? एक नाइट्रोजन का होता है 14, 3 का होगा 3 इंटू फोर्टीन, कितना होगा? 42। कितना आएगा? 42। तो डिवाइड कर दो मोलर मास से, 42 से डिवाइड कर दिया, 42 से डिवाइड कर दिया, ये कितना आ गया बेटा? 2। तो मोल्स कितने आ गए? 1/20। हाँ या ना? क्या मोल्स 1/20 आ गए? हाँ, मोल्स आ गए 1/20। अब सुनना ध्यान से, अब एकदम बेसिक नॉलेज पे चले जाओ, एकदम बेसिक नॉलेज पे चले जाओ। अगर मेरे पास एक मोल N3 minus होता तो इसका मतलब, इसका मतलब कितने होते मेरे पास? Na N3 minus ions होते।
आप खुद बताओ मुझे, अगर एक मोल N three minus होता तो मेरे पास N A N three minus ions होता ना, एक मोल का मतलब Na होता है। तो अगर बेटा एक बाय बीस मोल है N three minus के, तो टोटल आयंस कितने हो गए, टोटल आयन कितने हो गए, इस Na को एक बाय बीस से मल्टीप्लाई कर दो तो मतलब हो जाएगा Na by twenty हो जाएगा। हाँ या ना, यहां तक किसी को समस्या है क्या? इतने आयंस हैं आपके पास, एक बट्टे बीस, एक बट्टे बीस मोल में इतने आयंस आ गए आप लोगों के पास N three minus के। हाँ, अब यहां देख, अब यहां पे बना एक डब्बा, क्या बेटा, अब्बा डब्बा जब्बा। सर क्या डब्बा है ये, क्या डब्बा है? अगर मैं यहां पे एक न, एक N three minus ion लेता हूं, इसमें मुझे बताइए कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, मुझे बताइए एक N three minus ion में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? बेटा तीन तो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सात होते हैं। अब ये तो पता होना चाहिए भाई, ये तो एकदम आठवीं कक्षा में आ जाता है। एक नाइट्रोजन के पास सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो तीन नाइट्रोजन के पास कितने होंगे? सेवन इंटू थ्री। हाँ, और एक इलेक्ट, एक देखो नेगेटिव चार्ज भी है, नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉन दिया है, इलेक्ट्रॉन दिया है इसको, इलेक्ट्रॉन दिया है, दिया है तो उसे ऐड करवाओ, ऐड करवाओ, कितने हो गए बेटा? बाईस। कितने हो गए बेटा? बाईस इलेक्ट्रॉन हो गए, सही है, बाईस इलेक्ट्रॉन हो गए। हाँ, आपके पास एक N three minus ion है क्या? नहीं। आपके पास कितने हैं बेटा? Na by twenty है। कितने हैं आपके पास? कितने हैं आपके पास? Na by twenty N three minus ions है। तो यार अगर एक चॉकलेट इतने की है तो इतनी चॉकलेट कितनी होंगी? मल्टीप्लाई कर दो यूनिटरी मेथड, मल्टीप्लाई कर दो यूनिटरी मेथड, तो मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? Twenty two into N A by twenty electrons, ये आंसर है। हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना। एक बार थम्स अप दे दीजिए, एक बार थम्स अप दे दीजिए, एक बार थम्स अप दे दीजिए, एक बार थम्स अप दे दीजिए। हाँ सही है। पहले बेटा मैंने मोल्स निकाल लिए, मोल्स के बाद मैंने आयंस निकाल लिए, फिर मैंने देखा कि एक आयन में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, फिर जितने आयंस से उनसे मल्टीप्लाई कर दिया, उनसे मल्टीप्लाई कर दिया। सर नेगेटिव लेंगे ई तो लेंगे, बेटा आपसे केवल नंबर पूछा है कि कितने होंगे, आपसे केवल नंबर पूछा है कि कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, आपसे केवल नंबर पूछा है। ठीक है, अभी और सवाल आएंगे, रुक जाओ रुक जाओ, और सवाल आएंगे, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। जैसे ये तरीके का सवाल, अब सुनना ध्यान से। अब मैं आप लोगों को बहुत सारी चीजें सिखाऊंगा इसी सवाल से। देखिएगा जितने ज्यादा सवाल करोगे उतना ज्यादा आप लोगों का mole concept पे ग्रिप आएगा। सीखते हुए चलिए, ये मत घबराइए कि सर आ नहीं रहा है सर, ये सब चीजें आएंगी, हौले हौले होता है सब कुछ। पहले दिन बेटा शक्तिमान बन के खुच, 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 उड़ने लग जाओ बेटा, ऐसे नहीं होता है। ठीक है, यहाँ पे आइए, अब इस तरीके के सवाल आप लोगों के neet के एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, पूछे जाएंगे, इस साल भी आ सकता है और आगे वाले आने वर्षों में भी आप लोगों के ये सवाल पूछे जा सकते हैं। क्या बोल रहा है? बोल रहा है, बोल रहा है calculate maximum number of molecules. आपको मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स पता करने हैं, मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स पता करने हैं। एक बात आप लोग समझ लीजिएगा, कभी भी आपको बोले कि मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स बताओ तो आप लोग क्या करिएगा, जहां पे बेटा मैक्सिमम मोल्स होंगे वहीं पर ही बेटा आपके मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स होंगे। अब सुनिएगा ध्यान से बेटा, मैं पूरा आप लोगों को बहुत एक्स्ट्रा भी चीजें कराने वाला हूं। यहाँ पे देखिए, जैसे जैसे यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, जैसे देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, यहाँ पे बोल रहा है आठ ग्राम है हाइड्रोजन का, आपको मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स बताने हैं, ठीक है। हम लोग इसके मोल्स निकालना स्टार्ट कर देते हैं। जरा मोल्स निकालना स्टार्ट करना है यार, मोल्स निकालना स्टार्ट करना। नंबर ऑफ मोल्स अगर हाइड्रोजन के निकालें तो कैसे निकालेंगे? गिवन मास आठ, मोलर मास कितने हाइड्रोजन है दो, तो मोलर मास कितना टू, तो आठ बटे दो कितना आ गया बेटा चार आ गया। क्या मोल्स चार आ गए? क्या मोल्स चार आ गए? हाँ जी सर। अब यहां पे देखो जरा, अब यहां पे देखो जरा, 11.2 लीटर ऑफ CO2 at STP। तो यहां पे अगर मैं मोल्स निकालूं CO2 के तो कैसे निकालूंगा? अब देख यहां पे वॉल्यूम दे रखी है, लेकिन वॉल्यूम किसकी है? गैस की है। कहां पे है? एसटीपी पे है। तो क्या फॉर्मूला एप्लीकेबल है? है, वैलिड है फॉर्मूला है। तो कैसे निकालोगे? गिवन गिवन वॉल्यूम 11.2 अपॉन 22.4, तो कितना आएगा? हाफ मोल आएगा। कितना आएगा? हाफ मोल आएगा। सही है सर, सही है सर। अब यहां पे देख, अब यहां पे देख 18 ग्राम पानी बोल रहा है, तो अगर मैं यहां पे वाटर के मोल्स निकालूं तो कैसे निकालूंगा? गिवन मास 18, पानी का मोलर मास 18, तो आएगा कितना? वन, आएगा कितना? वन। अब यहां देख, अब यहां पे मॉलिक्यूल्स दे दिए हैं, मॉलिक्यूल्स का मतलब क्या है? पार्टिकल्स। तो फॉर्मूला वही वाला लगा, फॉर्मूला वही वाला लगा, पार्टिकल्स वाला। गिवन कितने? 12.04 into ten to the power twenty three. तो इतने दे दिए, डिवाइड कर दे Na से, डिवाइड कर दे Na से, 6.02 into ten to the power twenty three. काटा पीटी कर बेटा, ये जाएगा दो से, ये जाएगा इससे, तो आएगा बेटा दो मोल, आगे बेटा दो मोल। सही है। तो आप लोगों के पास उत्तर तो आ चुका है, इसके चार मोल, इसके आधे मोल, इसके एक मोल, इसके दो mole. Maximum number of molecules पूछा है, जहां पे मोल्स मैक्सिमम होंगे वहीं पर ही मॉलिक्यूल्स मैक्सिमम होंगे। उत्तर आप लोगों का ये आ चुका है, उत्तर आप लोगों का ये आ चुका है। लेकिन हम लोग यहाँ पे रुकेंगे नहीं, इसी सवाल को मैं आप लोगों को और आगे लेके चलूंगा। यहाँ पे देखिए बेटा, एक बार ध्यान से देखिए बेटा, सीखिए यार, प्लीज सीखो यार, प्लीज सीखो, प्लीज सीखो, है ना, जो टीचर बताना चाह रहा है वो सीखिए। देखिए यहाँ पे अगर आप लोगों के, यहाँ पे अगर आप लोगों के मोल्स कितने आए हैं? चार। अगर मैं यहां पे आपसे बोलूं कि मुझे ये बताओ मॉलिक्यूल्स बताओ, तो यार एक मोल में कितने मॉलिक्यूल होते हैं? Na। तो चार मोल में कितने होंगे? चार Na। बताइए मैं गलत कर रहा हूं क्या? गलत कर रहा हूं क्या? नहीं गलत कर रहा, बिल्कुल भी गलत नहीं कर रहा यार। मॉलिक्यूल चार मोल है ना, तो मॉलिक्यूल्स भी कितने होंगे? चार Na होंगे। हाँ, लेकिन अगर आपसे यहीं पर ही एटम्स पूछे तो सुन लो बेटा, एटम्स पूछे तो यहां पे क्या होगा? एटम्स अगर आपसे पूछे तो देखो एक मॉलिक्यूल में कितने एटम हैं? दो एटम। तो यहां पे आपको अगर एटम्स पूछे तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को इसकी एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मतलब फोर एन ए इंटू टू करना पड़ेगा, इंटू टू करना पड़ेगा। तो एटम्स कितने आएंगे? एट एन ए आएंगे। दो है ना यहाँ पे, दो है ना बेटा, एच टू है, तो यहाँ पे एटॉमिसिटी क्या है? दो। ये टू क्या है? एटॉमिसिटी। जैसे जरा सीओ टू पे आ जा, यहाँ पे आ जा, यहाँ पे आ जा, एक और बार समझ, एक और बार समझ। जैसे सीओ टू मोल्स कितने आए? हाफ। तो अगर मैं यहां पे आपको मॉलिक्यूल्स बताऊं तो मॉलिक्यूल्स तो कुछ नहीं, हाफ एन ए हो जाएगा। अगर यार एक मोल में एन ए मॉलिक्यूल्स होते हैं तो हाफ मोल में हाफ एन ए मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे। लेकिन उधर ही बेटा अगर एटम्स बोले, अगर आपको एटम्स बोले तो आप लोग क्या करोगे, जितने भी मॉलिक्यूल हैं इनटू एटॉमिसिटी, तो मॉलिक्यूल कितने हैं? N A by two. Atomicity क्या है? एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं? एक है कार्बन का, दो हैं ऑक्सीजन के, तो कितने हैं टोटल? तीन। कितने हैं टोटल? तीन। तो three N A by two, three N A by two. समझे? एटम्स के लिए एक और आपको कष्ट उठाना पड़ेगा, एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जैसे यहां देखिए, जैसे यहां देखिए, जैसे यहां देखिए, अगर बेटा मैं एक मोल आया था, एक मोल आया था, तो अगर मैं मॉलिक्यूल्स लूं तो मॉलिक्यूल्स तो आपके Na हो जाएंगे, एक मोल है ना तो मॉलिक्यूल्स तो Na हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं एटम्स की बात करूं तो आप क्या करोगे, मॉलिक्यूल्स को मल्टीप्लाई करोगे इसकी एटॉमिसिटी से। एटॉमिसिटी कितनी है, कितने एटम्स है टोटल? तीन, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, तो इनटू थ्री, तो थ्री एन ए, थ्री एन ए। अब यहां देख जरा, यहां देख जरा, यहां देख, आपके मोल्स कितने आए? दो, तो मॉलिक्यूल्स तो सीधा सीधा हो जाएंगे, मॉलिक्यूल्स तो सीधे सीधे हो जाएंगे, क्या? टू एन ए। मॉलिक्यूल्स तो सीधे सीधे हो गए, कितने? टू एन ए। लेकिन एटम्स बताइए, एटम्स बताओ, अब जरा चैट सेक्शन देखें, मैं जरा चैट सेक्शन देखूं, बताओ एटम्स बताओ, एटम्स बताओ, एटम्स बताओ, एटम्स बताओ, एटम्स बताओ, एटम्स बताओ, एटम्स बताओ। जितने मॉलिक्यूल हैं कितने हैं? टू एन ए। जितने मॉलिक्यूल हैं टू एन ए, इसको मल्टीप्लाई करो एटॉमिसिटी से। एन एच थ्री में कितने एटम्स हैं? एक नाइट्रोजन, तीन हाइड्रोजन, कितने हैं? चार, चार, कितने हैं बेटा? चार। तो यहाँ पे एट एन, कितने? एट एन ए। बोलो बेटा, बताइए बेटा, क्या समझ में आ गया है? क्या समझ में आ गया है? क्या समझ में आ गया है? समझ में आ गया। क्या समझ में आ गया है? समझ में आ गया है, बिल्कुल समझ में आ गया है, बिल्कुल समझ में आ गया, बिल्कुल समझ में आ गया। ठीक है, ठीक है, ठीक है। और सवाल, और सवाल करेंगे बेटा, सवालों के साथ ही आपका mole concept होता है, सवालों के बिना बेटा कुछ भी नहीं है, सवालों के बेटा बेटा बिना कुछ भी नहीं है। यहाँ पे आइए, अब एक बार यहाँ पे आइए, अब क्या बोल रहा है, अब सुनो ध्यान से, सुनो सुनो बेटा, सुनो बेटा, सुनो बेटा, सुनो बेटा, सुनो बेटा, क्या बोल रहा है भाई साहब? बोल रहे हैं calculate number of carbon atoms present in 60 gram of glucose. ध्यान यहां लगाएंगे, बहुत जबरदस्त सवाल है, ऐसे सवाल आप लोगों से पूछे जा सकते हैं इन योर neet एग्जामिनेशन। यहां पे देखिएगा, आपको दे रखा है 60 ग्राम ग्लूकोज। आपको सवाल में क्या दे रखा है, यहां जा, यहां जा, यहां जा, आपको बोल रहा है 60 ग्राम, आपको बोल रहा है 60 ग्राम है ग्लूकोज का C six H twelve O six. क्या यहां से मैं इसके मोल्स निकाल सकता हूं सबसे पहले? क्या इसके मैं मोल्स निकाल सकता हूं सबसे पहले? हाँ, तो नंबर ऑफ मोल्स कितने हो जाएंगे? गिवन मास 60, मोलर मास 180, कितने हो गए? One by three mole, one by three mole हो गए ग्लूकोज के। अब ध्यान से यहां सुनिएगा, अब ध्यान से यहां सुनिएगा, कुछ चीज मैं आपको पहले सिखाऊंगा, उसके बाद मैं आपको आगे बढ़ाऊंगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, अगर यार मैं यहाँ पे एक मॉलिक्यूल लेता हूं, ध्यान यहां लगाओ बेटा, मुझे पता है आप लोग कर लोगे, लेकिन ध्यान यहां लगाइए। अगर मैं यहाँ पे एक मॉलिक्यूल लेता हूं C six H twelve O six का, तो मुझे ये बताइए उसमें कितने कार्बन एटम्स हैं? एक मॉलिक्यूल में कितने कार्बन एटम है? छह दिख रहे हैं, हाँ, तो छह कार्बन एटम है या छह कार्बन एटम है। हाँ जी सर। कितने हाइड्रोजन के हैं? बारह, तो यहाँ पे बारह हाइड्रोजन के एटम्स हैं और छह ही ऑक्सीजन के एटम्स हैं। सही है, बिल्कुल सही है सर। अब ये तो मैंने चर्चा करी है मॉलिक्यूल और एटम्स के लेवल पे। अगर मैं इसी चर्चा को ऊपर ले जाऊं और हायर लेवल पे ले जाऊं, मतलब अगर मैं यहां पे बोलूं कि एक मोल ग्लूकोज है, एक मोल ग्लूकोज है, अब मोल पे आ गए मैं, तो क्या यहां पे मैं बोल सकता हूं कि इसके छह मोल कार्बन एटम्स होंगे?
बारह मोल हाइड्रोजन एटम्स होंगे, छह मोल ऑक्सीजन एटम्स रहेंगे। बड़ी चर्चा कर दी बेटा, बड़ी चर्चा कर दी। मॉलिक्यूल एटम से मैं कहां ले गया, मोल्स पे ले गया। सही है सर। अच्छा, यहीं पर ही एक और चीज देखो, यहीं पर ही एक और चीज देखो। अगर मैं यहां पे लिख देता हूं दो मोल ग्लूकोज है, अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब क्या होगा? अब इस टू को मल्टीप्लाई कर कार्बन के लिए छह से, तो मतलब टू इंटू सिक्स मोल किसके होंगे, कार्बन के होंगे। अब इस नंबर ऑफ मोल्स को मल्टीप्लाई करो इस बारह से हाइड्रोजन के लिए, मतलब टू इंटू बारह मोल होंगे हाइड्रोजन के लिए। और इस टू को मल्टीप्लाई करो इस छह से ऑक्सीजन के लिए, तो टू इंटू सिक्स मोल होंगे किसके, ऑक्सीजन के। सही है सर, मतलब मोल्स से मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब मोल्स से मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है सर, अब यहां आ जा इस सवाल में, अब यहां आ जा इस सवाल में। अब देख यहां पे आपके मोल कितने आए हैं, वन बाय थ्री मोल्स आए हैं किसके, ग्लूकोज के। तो यहां देख वन बाय थ्री मोल किसके हैं बेटा, ग्लूकोज के। और आपसे पूछा क्या है, आपसे पूछा क्या है, कार्बन के बारे में। तो क्या कर, जितने मोल हैं उसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दे, कार्बन के लिए पूछ रहा है तो मतलब one by three into six mole carbon. तो कितने मोल कार्बन आ गए, कितने मोल कार्बन आ गए, क्या दो मोल कार्बन आ गए? हाँ। और दो मोल का मतलब क्या है, दो मोल का मतलब क्या है, टू एन ए। क्या मतलब है, two N A carbon atoms, carbon atoms. बोलिए बेटा, बोलिए बेटा, आप खुद बोलो, खुद बोलो बेटा, खुद बोलो, आया या नहीं आया? सब समझाऊंगा बेटा, सब समझ में आएगा। जो मोल है उसको छह से मल्टीप्लाई कर दिया कार्बन के, हाइड्रोजन के बोल दिए बोलता तो बारह से कर देता, ऑक्सीजन के लिए बोलता तो छह से कर देता। अब ये मोल आया, मोल नहीं पूछा है, एटम्स पूछे, तो मोल की जगह एन लगा दिया, मोल की जगह एन लगा दिया। बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं, यहां तक भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, यहां तक भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब आ जाओ एक बार परसेंटेज कॉम्पोजिशन पे। देखिए यहाँ पे परसेंटेज कॉम्पोजिशन क्या है, नॉर्मल परसेंटेज निकालना। सर कैसे, सर कैसे, सर कैसे, यहाँ पे देख, परसेंटेज ऑफ एनी एलिमेंट, किसी भी एलिमेंट की परसेंटेज हम लोग किस तरीके से निकालते हैं, किस तरीके से निकालते हैं, weight of element upon molecular mass upon molecular mass into hundred into hundred. इस तरीके से मैं निकालता हूं किसी भी एलिमेंट की परसेंटेज, किसी भी एलिमेंट की परसेंटेज इस तरीके से मैं निकाल सकता हूं। कैसे? सवाल करेंगे बेटा, सवाल करेंगे बेटा, सवाल करेंगे बेटा। ये करो जी सवाल, सवाल करना जरा, सवाल करना जरा, सवाल करिए, सवाल करिए, सवाल करिए। क्या बोल रहा है? Find percentage of water of crystallization in MgSO4.7H2। MgSO4.7H2 में वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन की परसेंटेज क्या है ये पूछ रहा है। करना जरा एक बार, करना जरा एक बार। सबसे पहले तो क्या करो, मॉलिक्यूलर मास निकाल, ट्राई करोगे एक बार बेटा से। अच्छा मुझे फ्रैक्शन बता दो बस, या चलो मोलर मास बता दो, या चलो मोलर मास बता दो, कैसे निकालोगे? मोलर मास किसका बेटा? MgSO4.7H2 होगा। कैसे निकालोगे? मैग्नीशियम का कितना होता है बेटा? चौबीस, चौबीस। सल्फर का कितना? 32। ऑक्सीजन 16, लेकिन कितने हैं? 4, तो चार इंटू सोलह प्लस पानी, ओवरऑल पानी ले लो, कितना होता है? 18, ऐसे कितने हैं? 7, तो सेवन इंटू एटीन कितना आ रहा है? कितना आ रहा है बेटा? कितना आ रहा है? 246। पक्की बात, विश्वास कर लिया जाए बेटा आप पे, विश्वास कर लिया जाए आपके। 246 आ रहा है, 246 आ रहा है, 246। चलो विश्वास कर लेते हैं, 246 बिल्कुल ठीक है। अब सुन ध्यान से, आपको परसेंटेज किसकी पूछी है? आपको परसेंट पूछी है, percent of water of crystallization, percent of water of crystallization. अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, किसी की भी परसेंटेज कैसे निकालते हो, उसका मास ऊपर रखो। यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, मास ऑफ जिसकी, जिसकी परसेंटेज निकाल रहे हो उसका मास न्यूमरेटर में, टोटल मास डिनोमिनेटर में, इंटू हंड्रेड। अब ये बता, यहाँ जो ये आया है सेवन इंटू एटीन, क्या यही है? क्या यही है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का मास? क्या यही है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का मास? यही तो है, सात, सात मॉलिक्यूल्स है ना वाटर के, तो सेवन इंटू एटीन, तो इसका मास कितना है? इसका मास कितना है? सेवन इंटू एटीन। हाँ जी sir, divided by total mass, total mass कितना है? Two forty six into hundred into hundred into hundred. आ गया सर, निकाल लेना, निकाल लेना, जितना भी आएगा निकाल लेना। ठीक है सर, निकाल लेंगे। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, यहीं पर ही एक टर्म आता है मिनिमम मॉलिक्यूलर मास, यहीं पर ही एक टर्म आता है मिनिमम मॉलिक्यूलर मास। बड़े ध्यान से समझिएगा, इस पे भी सवाल करवाऊंगा, इस पे भी सवाल करवाऊंगा। देखो क्या बोल रहा है, for a molecular mass to be minimum, हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं बेटा एम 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 से।
अगर, अगर मॉलिक्यूलर मास को मिनिमम होना है, अगर मॉलिक्यूलर मास को मिनिमम होना है तो एक कंडीशन होती है। सर क्या कंडीशन होती है? कंडीशन ये होती है कि जो नंबर ऑफ एटम्स हैं वो वन होने चाहिए। कितने एटम होने चाहिए बेटा? एक एटम होने चाहिए, तभी मॉलिक्यूलर मास क्या रहेगा? मिनिमम रहेगा। For a molecular mass to be minimum, number of atoms should be what? One, one, one. कैसे सर? रुक जाओ, सवाल करो, सवाल करेंगे फिर समझ में आएगा, सवाल करेंगे बेटा फिर समझ में आएगा। ये है आपका सवाल, क्या बोल रहा है? अ कंपाउंड कंटेन्स, देखो क्या बोल रहा है, a compound contains 0.04% of nitrogen, ठीक है, calculate its minimum molecular mass. अब बड़े ध्यान से सुनना, बड़े ध्यान से सुनना, परसेंटेज दे रखी है किसकी? नाइट्रोजन की। तो यार अगर मैं 0.14 लिखूं तो ये क्या आएगा? किसकी है परसेंटेज? नाइट्रोजन की, तो weight of nitrogen upon molecular mass, ऐसे तो लिखते थे परसेंटेज। ओहो ओहो, मुझे बताइए परसेंटेज लिखते कैसे थे? परसेंटेज लिखते कैसे थे? परसेंटेज कैसे लिखते थे? वेट, खुद का weight upon total weight into 100। हाँ, अब देख क्या मॉलिक्यूलर मास को आपको मिनिमम रखना है, M M M, minimum molecular mass, तो इसका मतलब नंबर ऑफ एटम्स इसके कितने होंगे? एक होंगे। इसके अगर मैं एटम्स निकालूं, इसके अगर मैं एटम्स निकालूं तो कितने आएँगे? 1 आएँगे। इसके अगर मैं एटम बोलूं तो कितने आएँगे बेटा? 1 आएँगे। तो यहाँ पे देख, यहाँ पे देख 0.14। अब बता अगर एक एटम है नाइट्रोजन का तो मास कितना हो जाएगा? एक एटम है नाइट्रोजन का तो मास कितना हो जाएगा? 1 इंटू फोर्टीन, हाँ जी sir, upon minimum molecular mass into 100 हो जाएगा, बता, इंटू 100 हो जाएगा, बता। ठीक है, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए बेटा, यहाँ देखिए, काटा बेटी कर लो बेटा, यहाँ से यहाँ गया तो मिनिमम मॉलिक्यूलर मास कितना आ रहा है बेटा? 10,000 आ रहा है बेटा, 10 की पावर 4 आ रहा है, 10 की पावर 4 आ रहा है, मुझे बताइए 10 की पावर 4 आ रहा है, सही है या नहीं है? समझे? अगर मॉलिक्यूलर मास को मिनिमम होना है तो यहाँ पे देखो जैसे मैंने 1 लिखा है, 1 क्यों लिखा है? क्योंकि मॉलिक्यूलर मास मिनिमम है, मतलब एटम्स कितने हैं? एक ही है, एटम्स कितने? एक ही है। सवाल करो एक और, फिर समझ में आएगा। और सवाल करिए एक और। A compound contains, a compound contains 0.016% of sulfur. Calculate its minimum molecular mass. अब देखो अगेन मिनिमम की बात हो रही है, तो यहाँ पे भी एटम कितने होंगे बेटा सल्फर के? एटम्स कितने होंगे सल्फर के? 1 होंगे। तो यहाँ पे देखो परसेंटेज कितनी है? 0.016, हाँ जी सर।
वेट ऑफ सल्फर, अगर एटम एक है सल्फर का तो वेट कितना होगा, one into thirty two, one into thirty two upon minimum molecular mass into hundred into hundred. तो यहाँ से निकाल ले यार, यहाँ से निकाल ले। अब सॉल्विंग तो बेटा आपको आती है बेटा, बचपन से आती है बेटा सॉल्विंग तो, है ना। काटो बेटा इसको, इससे कैसे कटेगा, टू से कटेगा, टू से कटेगा, टू से कटेगा। अब यहाँ पे देखो कितने जीरो, तीन यहाँ जीरो, दो यहाँ जीरो, तो टेन की पावर फाइव आ गया। तो मिनिमम मॉलिक्यूलर मास कितना आ गया बेटा, टू इंटू टेन की पावर फाइव। सही। एक बार थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में कि हाँ जी सर समझ में आ गए। एक बार थम्स अप दे दीजिए चैट सेक्शन में कि हाँ जी सर समझ में आ गए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। All good. Minimum molecular mass निकाल देंगे, मिनिमम मॉलिक्यूलर मास निकाल देंगे, मिनिमम मॉलिक्यूलर मास निकाल देंगे, मिनिमम मॉलिक्यूलर मास निकाल देंगे। ठीक है, चलिए अब आइए, अब जरा यहाँ आइए, अब जरा यहाँ आइए, एम्पेरिकल फॉर्मूले पे आइए एक बार, ठीक है, एम्पेरिकल फॉर्मूले पे आइए। अब इस, इसमें किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे देखिएगा, दो तरीके के फॉर्मूला होते हैं। एक होता है बेटा आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, हाँ जी सर, एक होता है आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला। सर क्या डिफरेंस है? नोट्स कहाँ भेजेंगे? नोट्स बेटा टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, मैं बता देता हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं, यहाँ पे सुन लो बेटा, नोट्स आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे, नोट्स भी मिलेंगे, डीपीपी भी मिलेगी। डीपीपी दो तरीके की मिलेगी, डीपीपी दो तरीके की मिलेगी। एक डीपीपी वो होगी जिसमें 50 क्वेश्चंस होंगे पर chapter, statement based, assertion reason और मैच द कॉलम के, एक डीपीपी तो वो मिलेगी। एक डीपीपी मिलेगी जिसमें आपके नॉर्मल एमसीक्यूज होंगे, वो रैंक बूस्टिंग डीपीपीज है। दो डीपीपीज मिलेंगी, एक रैंक बूस्टिंग, एक मैजिक डीपीपीज, ठीक है, ठीक है, वो आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएँगी, एज वेल एज आप लोगों को यहाँ पे शॉर्ट नोट्स भी मिल जाएँगे। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो मैं जैसे ही क्लास ओवर होएगी तो कमेंट सेक्शन में पिन करवा दूँगा, कमेंट सेक्शन में पिन करवा दूँगा, यहाँ मिल जाएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, घबराइए मत बेटा। मैं, मैंने आपको जो मैं बोल रहा हूं RAFTAAR series one stop solution है, प्लीज, लेकिन प्लीज मैं अब आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इसे हंड्रेड परसेंट फॉलो कर लेना यार, इसे हंड्रेड परसेंट फॉलो कर लेना, क्योंकि मुझे पता है इसकी इंपॉर्टेंस और मुझे पता है कि मैं कितनी कंसिस्टेंसी के साथ इसमें लगने वाला हूं, अब कितनी कंसिस्टेंसी के साथ इसमें लगने वाला हूं। तो प्लीज आप लोग इसमें आइएगा और अच्छी तरीके से अपना कोर्स करना। पच्चीस दिन में लगभग लगभग पूरा केमिस्ट्री का कोर्स वापस से करवा दूँगा, ठीक है, वापस से करवा दूँगा, ठीक है, लेकिन प्लीज फॉलो करिएगा, क्योंकि मुझे पता है कि यार पहला सेशन है, जनता खूब सारी उमड़ी है, लगभग लगभग तीन हजार लाइव वॉचिंग हम लोगों ने टच कर ली थी, ठीक है, जनता खूब सारी आई है, है ना, लेकिन वो जनता नेक्स्ट जो सेशन होगा उसमें कम हो जाएगी, उससे नेक्स्ट में और कम हो जाएगी। लेकिन आप, आप जो वीडियो देख रहे हो उससे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, please follow Raftaar, please follow Raftaar, ठीक है।
अब यहाँ आ जाइए, यहाँ आ जाइए बेटा, यहाँ आ जाइए, यहाँ जाइए। देखो टीचर बेटा मोटिवेट ही कर सकता है, टीचर खुद तो मोटिवेटेड है, टीचर खुद मोटिवेटेड है। आप खुद देख लेना रफ्तार में किस तरीके से सेशन लगने वाले हैं, बहुत शानदार तरीके से हम लोग सिलेबस करेंगे। टीचर बेटा आप लोगों को जस्ट थोड़ा बहुत मोटिवेट कर सकता है, लेकिन अल्टीमेटली आप लोगों को ही अंदर से सेल्फ मोटिवेशन लाना पड़ेगा। neet आपको क्रैक करना है, डॉक्टर बेटा आप बनोगे, ठीक है। चलो आ जाओ यार, अब इसी बात पे आ जाइए। यहाँ पे देखिए दो तरीके के बेटा फॉर्मूले होते हैं। क्या होता है? एक होता है बेटा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, एक होता है इंपेरिकल फॉर्मूला। क्या होता है sir molecular formula? Molecular formula होता है which represents actual number of atoms in molecule, जो actual number of atoms molecule में बताता है। और इंपेरिकल फॉर्मूला होता है जो आपको सिंपलेस्ट रेशियो के बारे में बताता है, सिंपलेस्ट रेशियो के बारे में बताता है। सर जैसे, सर जैसे, जैसे यहां देख बेटा, जैसे यहां देख, यहां देख, यहां देख, जैसे सपोज करो आपका है, आपकी है ग्लूकोज ले लेते हैं, ग्लूकोज ले लेते हैं। ग्लूकोज क्या है? C six H twelve O six. ये क्या है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। मतलब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपको असली में बताता है कि कितने एटम्स है। तो कार्बन के कितने हैं? छह हैं। हाइड्रोजन के कितने हैं? बारह हैं। ऑक्सीजन के कितने हैं? छह हैं। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बताता है रियल में कितने एटम्स प्रेजेंट है, तो इतने एटम्स प्रेजेंट है। लेकिन अगर मैं इसका सिंपलेस्ट रेशियो निकालना चाहूं तो यहां पे देखो carbon is to hydrogen is to oxygen, six is to twelve is to six. काटा पीटी करो, काटा पीटी करो, सिंपलेस्ट रेशियो निकालो, one is to two is to one. तो यहां पे आ गया बेटा, यहां पे आ गया बेटा आपका सी एच टू ओ। तो ये क्या है आपका? ये है इंपेरिकल फॉर्मूला, ये है इंपेरिकल फॉर्मूला जो सिंपलेस्ट रेशियो बताता है, जो सिंपलेस्ट रेशियो बताता है। जैसे और सवाल करो, जैसे और सवाल करो, जैसे अगर मैं चर्चा करूं सी थ्री एच सिक्स, ये क्या है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। इसी को ही अगर मैं सिंपलेस्ट रेशियो निकालूं तो कार्बन इज टू हाइड्रोजन तीन इज टू छह, काटा पेटी करो एक इज टू दो, तो ये आ गया आपका सिंपलेस्ट रेशियो। तो कार्बन है एक, हाइड्रोजन है दो, तो मतलब सी एच टू, ये हो गया आपका इंपेरिकल फॉर्मूला, ये हो गया इंपेरिकल फॉर्मूला। बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अब यहां देख, जैसे अगर मैं बात करूं एन एच थ्री, तो एन एच थ्री क्या है बेटा? आपका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है। असली में बता रहा है कि एक नाइट्रोजन है और तीन हाइड्रोजन है, एक नाइट्रोजन है और तीन हाइड्रोजन है। अब रेशियो देखो बेटा, रेशियो देखो, nitrogen is to hydrogen one is to three, तो रेशियो क्या है? ये सिंपलेस्ट रेशियो में है। और काटापीटी हो सकता है क्या? क्या और काटापीटी हो सकती है क्या? नहीं हो सकती। तो ये ऑलरेडी क्या है? सिंपलेस्ट रेशियो में। तो नाइट्रोजन एक है, हाइड्रोजन तीन है, तो यही आपका क्या बन रहा है? एन एच थ्री, यही आपका क्या बन रहा है? इंपेरिकल फॉर्मूला।
तो बेटा इंपेरिकल फॉर्मूला और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम भी हो सकता है जैसे कि इस केस में हुआ, और अलग-अलग भी हो सकता है जैसे कि इस केस में हुआ। कुछ भी होगा, है ना। आप तो सिंपलेस्ट रेशियो निकालोगे और जो भी आएगा उससे आप लोगों को पता चल जाएगा। ठीक है सर, ठीक है सर। अब सर ये हम निकालते कैसे, अब इन दोनों में सर रिश्ता कैसे हम लोग निकालते हैं। यहाँ पे देखो, जैसे अगेन मैं एग्जांपल लेता हूं ग्लूकोज का। यहाँ पे देखिएगा बेटा, अगेन मैं एग्जांपल लेता हूं बेटा ग्लूकोज का। तो यहाँ पे जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आया वो आया C six H twelve O six, ये आया मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। हाँ, और अगर मैं इंपेरिकल फॉर्मूला लिखूं तो वो आया सी एच टू ओ, ये आया इंपेरिकल फॉर्मूला। सही बात है सर, सही बात है। अगर मैं इसका मास निकालता हूं, अगर मैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूले का मास निकालता हूं तो वो कितना आता है, ग्लूकोज का 180 आता है। हाँ, अगर मैं इंपेरिकल फॉर्मूले का मास निकालूं तो देखो कौन है, एक कार्बन, दो हाइड्रोजन, एक ऑक्सीजन, कितना आएगा इसका, 30 आएगा। कितना आएगा इसका, 30 आएगा। तो एक बेसिकली हम रेशियो निकालते हैं इनके मासेस का। हम लोग इनका क्या करते हैं, रेशियो निकालते हैं। जैसे x लिया हमने कोई सा भी नंबर, कैसे निकलेगा, molecular formula mass upon empirical formula mass. ये जरा निकालना, जरा करना जरा, तो कितना आएगा 180 डिवाइडेड बाय 30, कितना आया, 6 आया। क्या इस केस में 6 आ गया? ये x, x मैंने निकाला molecular formula mass upon empirical formula mass, कितना आया, 6 आया। तो अब रिलेशन क्या होता है दोनों में सर, अब रिश्ता क्या होता है दोनों में? रिश्ता बाबू ये होता है कि अगर आप इंपेरिकल फॉर्मूले को x से मल्टीप्लाई करो तो क्या आ जाता है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। यहां पे देख, x अलग अलग आएगा, x कभी 6 आएगा, कभी 3 आएगा, जो भी आएगा, हर किसी केस में अलग अलग रहेगा। लेकिन x को जब आप मल्टीप्लाई करोगे इंपेरिकल फॉर्मूले से तो क्या निकलेगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। जैसे देख लो, इसमें करके देख लो, x कितना आया, 6, x कितना आया बेटा, 6। इंपेरिकल फॉर्मूला क्या है, इंपेरिकल फॉर्मूला है CH2O, empirical formula है CH2O। तो यहाँ पे देख CH2O, अब देख ले, देख ले क्या कार्बन यहाँ पे 1 है, हाँ, 6 से मल्टीप्लाई कर तो ये बन गया C6। कार्बन यहाँ पे 2 है, सॉरी हाइड्रोजन यहाँ पे 2 है, 6 से मल्टीप्लाई कर H12। क्या यहाँ पे ऑक्सीजन यहाँ पे 1 है, हाँ, 6 से मल्टीप्लाई कर तो O6, ये देख लो।
ये देख लो, आ गया ना बेटा, यही तो है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, यही तो है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। तो x को अगर आप इंपेरिकल फॉर्मूले से मल्टीप्लाई करते हो तो क्या आ जाता है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आ जाता है। सही है सर, सही है सर। अब देखिए इंपेरिकल फॉर्मूले में किस तरीके के आपसे सवाल पूछे जाते हैं। सवाल आप लोगों से पूछे जाते हैं जब आपको परसेंटेज दे रखी हो, ये वाला सवाल, जैसे ये वाला सवाल, यहाँ पे देखो, जैसे ये वाला सवाल, जब आप लोगों को क्या कर रही है, देखो मैंने पीवाईक्यू लेके आया हूं ताकि आप लोगों को भी कॉन्फिडेंस आ जाए कि हाँ जी जो हम कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, बिल्कुल सही कर रहे हैं। यहाँ पे देखिएगा एक बार, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे देखिएगा, ये उस तरीके का सवाल है जब आप लोगों को क्या दे रखा है, जब आप लोगों को क्या दे रखा है, आप लोगों को दे रखा है परसेंटेज ऑफ एलिमेंट्स। आपको क्या दे रखा है बेटा, परसेंटेज ऑफ एलिमेंट्स दे रखे हैं, और आपसे पूछा है कि यार इंपेरिकल फॉर्मूला बताओ, इंपेरिकल फॉर्मूला बताओ। ये फॉर्मूला, ये सवाल आप लोगों से पूछेगा। सबसे पहले सवाल पढ़ो, क्या बोल रहा है, कोई सा ऑर्गेनिक कंपाउंड है कि जिसमें कार्बन है, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। एलिमेंटल एनालिसिस के बाद कार्बन मिला 38.71। अब सुनना ध्यान से, सॉल्व करेंगे बेटा साथ साथ में, आ जाओ साथ साथ सॉल्व करेंगे। कार्बन कितना मिला, कार्बन कितना मिला 38.71, ठीक है, जो सवाल में दे रखा है उसे देखो, ठीक है। यहाँ पे देखो बेटा, हाइड्रोजन दे रखा है 9.67, ठीक है बेटा। अगर है ना वॉइस मिसमैच हो रहा है तो इतना भी नहीं है, सब कुछ मैनेजेबल है। जो पढ़ने वाला बच्चा है वो पढ़ लेगा, जिसको बेटा स्पैम करना है केवल वो स्पैम ही करता रहेगा, और वो पिछले एक घंटे से स्पैम ही कर रहा है, ठीक है, उनका नहीं सुना जाएगा। अगर मिसमैच अगर थोड़ा सा हो रहा है तो I hope it is manageable. सही करना है तो मैं सही कर देता हूं, मैं कोशिश कर लेता हूं सही करने की, सेशन तो बंद नहीं करूंगा मैं उसके चक्कर में, है ना। यहाँ पे देखिए मैंने वापस से स्ट्रीम स्टार्ट कर दी है, मैंने वापस से स्ट्रीम स्टार्ट कर दी है। I hope it is manageable, I hope it is manageable, I hope it is manageable. यहाँ पे आ जाइए, रेस्ट क्या है बेटा, ऑक्सीजन। रेस्ट क्या है बेटा, ऑक्सीजन। यहाँ पे देखो बेटा, रेस्ट क्या है, ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की कितनी परसेंटेज आएगी, 100 में से माइनस कर दो दोनों को, 100 में से माइनस कर दो दोनों को, 100 में से माइनस कर दो दोनों को, ऑक्सीजन की परसेंटेज कितनी आ रही है यार, करो ना जरा, ये कितना हो गया 38.71 और 9.67, तो ये आ गया 8, ये आ गया 3, 1, 18, 4, forty eight point, forty eight point three eight आ रहा है। तो ऑक्सीजन कितना आएगा बेटा, 51.62, 51.62, ये आएगा, ये आएगा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, ये ऑक्सीजन आ गया।
ये ऑक्सीजन आ गया, ये ऑक्सीजन आ गया, ठीक है ठीक है ठीक है सर, ये ऑक्सीजन आ गया, ये ऑक्सीजन आ गया। अब यहाँ पे देखो, अब अपन ने तीनों की परसेंटेज निकाल दी, अब अपन को बनानी है टेबल। बेटा सब सवालों में टेबल बनेगी, सब सवाल में टेबल बनेगी। यहाँ देख टेबल में क्या बनाएंगे, यहाँ जा, यहाँ जा। पहला कॉलम क्या होगा एलिमेंट का, दूसरा कॉलम क्या होगा उसकी परसेंटेज। तो यहाँ पे देख क्या आपका कार्बन है, हाँ परसेंटेज कितनी है 38.71। क्या आपका हाइड्रोजन है, परसेंटेज है 9.67। क्या आपका ऑक्सीजन है, परसेंटेज है 51.62। सही है, सही है, सही है, परसेंटेज है ना। अब अरे अभी स्टार्ट हुआ है रिपीट के भाई, अभी सवाल समझाने तो दे, उसके बाद तो बोलना रिपीट, सुन तो सही। यहाँ पे कार्बन का दे रखा था, हाइड्रोजन का दे रखा था, ऑक्सीजन का निकाल लिया मैंने, क्योंकि टोटल परसेंटेज तो 100 ही होगी। मैंने टेबल बनाई एलिमेंट परसेंटेज। अब तीसरा कॉलम क्या होगा, सबसे पहले ये लिखिए 51.62 कैसे आया। आ वाह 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 वाह, बहुत डिफिकल्ट सवाल आया है, डाउट बहुत डिफिकल्ट आया है। यहाँ पे देखो बेटा, कार्बन की है 38.71, हाइड्रोजन की है 9.67, टोटल परसेंटेज कितनी होती है 100। तो 100 में से दोनों की अगर माइनस कर दूं मैं, दोनों की अगर मैं माइनस कर दूं तो मेरे पास कितना आएगा 51.62। तो ये किसकी होगी, ऑक्सीजन की तो होगी, बची हुई किसकी होगी, ऑक्सीजन की। ऐसे आया, ठीक है। अब आ जाओ तीसरे कॉलम पे, है ना, तीसरे कॉलम पे यहाँ पे देखो बेटा, तीसरे कॉलम, तीसरा कॉलम क्या होता है बेटा, percentage upon atomic mass, percentage upon atomic mass. अब यहाँ पे देखिएगा बेटा, यहाँ पे देखिएगा परसेंटेज कितनी है 38.71। यहाँ पे देखना बेटा 38.71, एटॉमिक मास कितना बेटा 12, डिवाइड कर दे, कर दिया। परसेंटेज कितनी है 9.67, एटॉमिक मास कितना एक, एक से डिवाइड कर दिया। परसेंटेज कितनी है 51.62, एटॉमिक मास कितना 16 से डिवाइड कर दिया, ठीक है। कोई है होशियार बच्चा जो मेरे को ये सॉल्व करके बताएगा ये कितना आ रहा है? 38.71 डिवाइडेड बाय 12 कितना आएगा ये? लगभग लगभग 3.22 के आसपास आएगा, 3.2 के आसपास आएगा ये। करना एक बार जरा से, कितना आएगा ये? 3.2 के आसपास आएगा, लगभग लगभग 3.2 के आसपास ना, हाँ बिल्कुल सही, लगभग लगभग ये कितना आया 3.2 के आसपास आया। ये तो ये तो यही रहेगा 9.67, 9.67, ये भी लगभग लगभग 3.2 के आसपास ही आएगा, ये भी लगभग लगभग 3.2 के आसपास ही आएगा, ठीक है। ये सॉल्व कर लोगे, third column percentage upon atomic mass, ये सॉल्व कर लिया, हाँ।
अब, अब आपका बनेगा चौथा कॉलम। चौथा कॉलम में क्या होगा, सिंपलेस्ट रेशियो बोल दो या रिलेटिव रेशियो बोल दो, एक ही बात है। मैं बोल देता हूं सिंपलेस्ट रेशियो। अब यहाँ पे देखो फोर्थ कॉलम कैसे निकालोगे, ये सीखने वाली बात है। यहाँ देख, यहाँ देख, ये सीखने वाली बात है कि कैसे निकालेगा फोर्थ कॉलम। यहाँ देख, यहाँ देख, ये आया 3.2, ये आया 9.67, ये आया 3.2। इन तीनों में सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, 3.2। सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, 3.2। इसको मार दे गोला, इसको मार दे गोला, देख गोला मार दिया, देख गोला मार दिया। हाँ, अब सिंपलेस्ट रेशियो निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, जो भी थर्ड कॉलम में वैल्यू आई, कितनी आई, 3.2, इसको डिवाइड करो जिसको गोला मारा, जो स्मॉलेस्ट वैल्यू थी 3.2 से। थर्ड कॉलम में वैल्यू कितनी आई थी, 9.67, इसको डिवाइड करो जो स्मॉलेस्ट था, कितना था, 3.2। इन तीनों में स्मॉलेस्ट कौन था, 3.2, तो सबको हमको 3.2 से मल्टीप्लाई करना है। अब यहाँ पे देखो थर्ड कॉलम में कितना आया, 3.2, स्मॉलेस्ट कितनी थी, 3.2, तो सबको हमने स्मॉलेस्ट वैल्यू से डिवाइड करा, सबको हमने स्मॉलेस्ट वैल्यू से डिवाइड करा, तो क्या आया, 1 3 1। तो रिलेटिव रेशियो क्या आ रहा है, रिलेटिव रेशियो क्या आ रहा है, क्या आ रहा है, है ना, कार्बन आपका एक आ रहा है, हाइड्रोजन 3, ऑक्सीजन 1, तो क्या बना one is to three is to one. तो फॉर्मूला क्या बन रहा है, कार्बन 1, हाइड्रोजन 3, ऑक्सीजन 1, तो C H three O. Answer, answer पहला ऑप्शन। ये फोर्थ कॉलम निकालने में बच्चों को दिक्कत आती है। क्या करा है, थर्ड कॉलम में जो लोवेस्ट वैल्यू है क्या है, 3.2, 3.2 को तीनों से डिवाइड करो, मतलब यहाँ पे देखो 3.2 divided by 3.2, 9.67 divided by 3.2, 3.2 divided by 3.2, smallest value से सबको डिवाइड कर दिया। समझे, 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 समझे। अब यहां देखो, कई बार बेटा उसमें ऐसे ऐसे सवाल भी पूछे जाते हैं। ये गड़बड़ सवाल थी, देख neet 2021 में आया, यहाँ पे देख neet 2021 में है, गड़बड़ सवाल थी, कैसे, यहाँ पे देखना पड़े ध्यान से। neet 2021 का सवाल दिखाता हूँ, देखो क्या बोल रहा है। An organic compound contains a 78% by weight carbon and remaining percentage of hydrogen। मतलब दो ही हैं, सुनना ध्यान से, दो ही हैं आपके, एक तो कार्बन है 78% और दूसरा बोल रहा है हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन कितना होगा, 22 ही होगा, क्योंकि दोनों तो क्या होंगे, दोनों तो क्या होंगे, 100 होंगे, तो कार्बन क्या होगा, 22 ही होगा, ये तो सही है, सही है। अब बोल रहा है इंपेरिकल फॉर्मूला बता। मैं आपको बेटा हजार सवाल करवाऊंगा, तरीका एक ही है, तरीका एक ही है, तरीका एक ही है, क्या, टेबल बनानी, क्या टेबल बनानी है। अब देख टेबल कैसे बनाएगा, देख टेबल कैसे बनाएगा, वापस सीख लो बेटा एक बार।
वापस सीख लो बेटा, एक बार वापस सीख लो बेटा, टेबल इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक ही तरीका है, एक ही तरीका है इन सवाल करने का। क्या है? सबसे पहले एलिमेंट, फिर बेटा परसेंटेज। एलिमेंट कौन है? कार्बन, परसेंटेज 78, हाइड्रोजन परसेंटेज 22, सही है। तीसरा कॉलम क्या है बेटा? परसेंटेज अपॉन एटॉमिक मास। तो परसेंटेज कितनी है? 78, एटॉमिक मास कितना है? 12, परसेंटेज कितनी है? 22, एटॉमिक मास कितना है? 1। इसको सॉल्व करो, इसको जरा किससे काटोगे यार, किससे कटेगा ये, किससे कटेगा ये? 6 से कट जाएगा, यहाँ पे 2 आएगा और यहाँ पे आएगा 13, थर्टीन, थर्टीन बाई टू आ जाएगा ये, थर्टीन बाई टू आ जाएगा और ये तो 22 ही रहेगा। मुझे बताओ 6.5, हाँ हाँ 6.5, थर्टीन बाई टू, अच्छा चाहो तो 6.5 लिख दो, 6.5 लिख दो, सही है। Next column, next column, next column, next column लिख दो रिलेटिव रेशियो, कुछ भी लिख दो, रिलेटिव लिख दो, सिंपलेस्ट लिख दो, एक ही बात है। अब देख लो, मैं एक और बार सिखा रहा हूं आपको, मैं एक और बार सिखा रहा हूं रिलेटिव रेशियो कैसे निकालते हैं। जो भी स्मॉलेस्ट वैल्यू हो, जो भी स्मॉलेस्ट वैल्यू हो, इसको गोला मार दे। अब यहां देख 6.5, 6.5 डिवाइडेड बाय स्मॉलेस्ट कितना आया? 1। यहां पे वैल्यू कितनी थी? 22 डिवाइडेड बाय स्मॉलेस्ट, ये लगभग लगभग कितना आया? 3.3, 3.3। अब यहां देखना, अब यहां देखना 3.3 एटम्स कुछ होते हैं क्या? 3.3 एटम्स कुछ होते हैं क्या? नहीं। तो यहां पे जब अपन ने सिंपलेस्ट रेशियो निकाला, अब देखो आप लोग ऑप्शंस देखो, देखो ऑप्शंस देखो आप लोग एक बार ऑप्शंस देखो, आप लोग ऑप्शंस देखो, यहाँ पे देखो कार्बन कितना है? 1 है, हाइड्रोजन कितना आया? 3.3। अब अगर आप ऑप्शंस देखो तो यहाँ पे देखो ऑप्शन क्या है, C H, C H two, C H three, C H four. तो राउंड ऑफ कर दो इसे, इसे राउंड ऑफ करेंगे, राउंड ऑफ करेंगे तो इसे 1 माना और इसे 3 माना गया। 3.3 सबसे नजदीक किसके है? 3 के है ना। राउंड ऑफ करेंगे तो क्या बनेगा? 3 बनेगा। तो C एक, हाइड्रोजन 3, तो यहाँ पे क्या बना? सी एच थ्री। हाँ या ना? हाँ या ना बेटा, हाँ या ना, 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 बताइए, हाँ या ना? हम्म, मोहब्बत हो गई थी दोनों को एक अरसा हो गया मेरा ये इश्क था। हम्म, दो तरफा एक तरफा हो गया। आहा आहा। स्टोइशियोमेट्री, बाबा रे बाबा, स्टोइशियोमेट्री पढ़ेंगे, स्टोइशियोमेट्री पढ़ेंगे, स्टोइशियोमेट्री पढ़ेंगे। हु हा करो बेटा, चैट सेक्शन में बेटा हु हा करो, मजा आ रहा है यार, बहुत मजा आ रहा है बेटा, बहुत मजा आ रहा है। मन कर रहा है कल सुबह छह बजे तक क्लास लेंगे, है ना। <clears throat> आ जाओ। <clears throat> मोहब्बत हो गई थी धन का, है ना बेटा, है ना, एक अरसे पहले। आ जाओ स्टोइशियोमेट्री, <clears throat> आओ बेटा स्टोइशियोमेट्री। सबसे पहले ये देखिए स्टोइशियोमेट्री बताती क्या है और इसमें हमें करना क्या होता है। देखो सबसे पहला काम स्टोइशियोमेट्री में क्या होता है, सबसे पहला काम स्टोइशियोमेट्री में क्या होता है, टू बैलेंस द रिएक्शन। सबसे पहला काम स्टोइशियोमेट्री में क्या होता है, टू बैलेंस द रिएक्शन। अच्छा, और बैलेंसिंग आप लोगों को कैसे करनी है, हिट एंड ट्रायल से करनी। अभी आप लोगों को बैलेंसिंग किससे करनी है बेटा, हिट एंड ट्रायल मेथड से करनी होती है बैलेंसिंग, ठीक है। अच्छा, अब यहां देखो, जैसे अब स्टोइशियोमेट्री के सवालों में होता क्या है, बड़े ध्यान से देखना। जैसे सपोज करो, जैसे सपोज करो आपका हाइड्रोजन आया, मैं एग्जांपल बताता हूँ आपको। जैसे, जैसे सपोज करो हाइड्रोजन आया, हाँ जी सर। जैसे सपोज करो ऑक्सीजन आया, हाँ जी सर। ये क्या बना दिया, एच टू ओ बना दिया, ठीक है। बैलेंस करो इक्वेशन को, यहाँ पे देखो मैंने इक्वेशन को बैलेंस कर दिया। यहाँ पे देखो two into two, two into two, तो चार हाइड्रोजन। यहाँ पे भी देखो टू इंटू टू, तो यहाँ पे भी चार हाइड्रोजन। यहाँ पे देखो बेटा दो ऑक्सीजन, और यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे भी देखो बेटा टू इंटू वन, तो यहाँ पे भी दो ऑक्सीजन, तो रिएक्शन बैलेंस्ड है। हाँ, सब <coughs> सबसे पहला काम स्टोइशियोमेट्री में आप लोग क्या करोगे, बैलेंसिंग द इक्वेशन। और जैसे ही आप बैलेंसिंग करोगे तो यहाँ पे देखो बता क्या रहा है, ये बता क्या रहा है, यहाँ पे ये दो लिखा है, तो इसका मतलब क्या है, दो मोल आए हाइड्रोजन के। यहाँ पे लिखा है बेटा वन, इसका मतलब क्या, वन मोल ऑक्सीजन का है, रिएक्ट्स टू फॉर्म, यहाँ पे क्या है टू, यहाँ पे क्या है टू, तो टू मोल्स ऑफ पानी बना रहे हैं, मतलब दो मोल आए हाइड्रोजन के, एक मोल आया ऑक्सीजन का, रिएक्ट करके दो मोल बना रहे हैं पानी के, ठीक है। और ये जो बेटा नंबर्स निकल के आए, कौन कौन से, यहाँ पे जैसे टू निकल के आया, हाँ, ऑक्सीजन के आगे क्या लिखा हुआ है, वन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे वन निकल के आया। पानी के आगे क्या लिखा हुआ है, टू निकल के आया। तो ये जो नंबर्स निकल के आते हैं इनको हम लोग क्या बोलते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं बेटा स्टोइशियोमेट्री, इनको हम लोग बोलते हैं बेटा स्टोइशियोमेट्री कोएफिशिएंट, इनको बोलते हैं हम लोग स्टोइशियोमेट्री कोएफिशिएंट। तो इस पर्टिकुलर केस में हाइड्रोजन का स्टोइशियोमेट्री कोएफिशिएंट क्या है टू, ऑक्सीजन का स्टोइशियोमेट्री कोएफिशिएंट क्या है वन, एच टू ओ का स्टोइशियोमेट्री कोएफिशिएंट क्या है टू, समझे। तो ये क्या है बेटा, स्टोइशियोमेट्री कोएफिशिएंट है। लेकिन ये स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट आएंगे कब, ये स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट आएंगे कब, जब रिएक्शन बैलेंस होएगी।
जब रिएक्शन बैलेंस होएगी तब ये निकल के आएंगे। जैसे और एग्जांपल देखो, जैसे और एग्जांपल देखो, जैसे सपोज करो आपका अमोनिया का फॉर्मेशन, तो अमोनिया कैसे फॉर्म होता है? N2 आती है, हाँ जी सर, H2 आती है, हाँ जी सर, और ये बनाता है आपका NH3। रिएक्शन बैलेंस करना चाहो तो ध्यान से देख लो, ये रिएक्शन बैलेंस है। तो ये बता क्या रहा है, जैसे यहाँ पे क्या है, वन है, तो इसका मतलब क्या है, एक मोल आया N2 का, तीन मोल आए H2 के, combine to form दो mole of ammonia, combine to form दो मोल ऑफ अमोनिया। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो हमें स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से पता क्या चलता है, हम लोगों को स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से पता चलता है कि किस रेशियो में रिएक्टेंट्स रिएक्ट कर रहे हैं और किस रेशियो में प्रोडक्ट फॉर्म हो रहे हैं। मतलब यहां पे जो रेशियो है एक वन is to three ratio में रिएक्टेंट्स रिएक्ट कर रहे हैं और दो रेशियो में आपका प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है। रेशियो पता चलता है हमें मोल्स का, किससे? स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से। अब यहां पे एक और फंडा देखिए, कहीं पे भी अगर लिखा हुआ है ऐसा कुछ वर्ड, देखो यहां पे लिखा हुआ है combustion of C three H six, suppose करो ये लिखा हुआ है, चलो combustion of C three H six दे रखा है। अब ये क्या है, एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है। हमेशा याद रखना कंबशन का मतलब क्या है, कंबशन का मतलब है कि हम लोग ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, हम लोग ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर रहे हैं, मतलब इसकी रिएक्शन किसके साथ होगी, ऑक्सीजन के साथ। और एक और बार ध्यान रखना कि कभी भी एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा तो the product formed is always CO2 plus H2O। हमेशा हमेशा बेटा प्रोडक्ट फॉर्म्ड इज हमेशा CO2 plus H2। अब रिएक्शन जरा बैलेंस करते हैं, अब रिएक्शन बैलेंस करते हैं। यहां पे देखो कितने कार्बन हैं, तीन, कितने कार्बन हैं, तीन, तो इसको क्या करो, तीन से मल्टीप्लाई कर दो। CO2 को क्या करो बेटा, CO2 को क्या करो बेटा, तीन से मल्टीप्लाई कर दो। तो देखो कार्बन बैलेंस हो गए, देख यहाँ पे तीन थे, इसको मैंने तीन से मल्टीप्लाई करा तो कार्बन बैलेंस हो गए। यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं बेटा, हाइड्रोजन कितने, छह, तो क्या करो इधर पानी में भी तीन से मल्टीप्लाई कर दो। यहाँ पे देखो जरा three into two, three into two, hydrogen balance हो गए। अब जरा ऑक्सीजन गिनो, ऑक्सीजन गिनो, यहाँ पे थ्री इंटू टू, तो यहाँ पे कितने हैं, छह हैं ऑक्सीजन, और यहाँ पे थ्री इंटू वन, तो यहाँ पे कितने हैं, तीन, तो ऑक्सीजन कितने हैं राइट साइड, नाइन, ऑक्सीजन कितने हैं राइट साइड, नाइन, तो इसको क्या करो नाइन बाय टू से मल्टीप्लाई कर दो।
नाइन बाय टू से मल्टीप्लाई कर दो। यहाँ पे क्या होगा बेटा, यहाँ पे क्या होगा, ये टू टू कैंसिल हो जाएगा, नौ एटम्स आ जाएंगे, नौ एटम्स आ जाएंगे, नौ एटम्स आ जाएंगे। अब बहुत सारे बच्चे होते हैं ये जो नाइन बाय टू वाला फैक्टर है इससे कंफर्टेबल नहीं होते, सर ये टू क्या आ रहा है, सर ये टू क्या आ रहा है, तो कोई टेंशन की बात नहीं, चाहो तो पूरी इक्वेशन को भी दो से मल्टीप्लाई कर सकते हो। इसको उड़ाने के लिए पूरी इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई कर देना तो भी आपके पास आंसर आ जाएगा, तो भी आपके पास आंसर आ जाएगा। अब यहां पे देखो रेशियो क्या आ रहा है, यहां पे देखो रेशियो क्या आ रहा है, क्या यहां पे नंबर वन लिखा हुआ है? हाँ, इसका मतलब क्या, एक मोल सी थ्री एच सिक्स का किससे रिएक्ट करेगा, नाइन बाय टू मोल्स ऑक्सीजन से, और कितने मोल्स बनाएगा सी ओ टू के, तीन मोल, और पानी के तीन मोल। हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। अब यहां देखो, अगर मैं एक जनरल इक्वेशन मान लेता हूं, अगर मैं एक जनरल इक्वेशन मान लूं, किस तरीके की, सपोज करो मैं यहां पे जनरल इक्वेशन मान लेता हूं बेटा, है ना। क्या है sir general equation? General equation है ए रिएक्टेंट है, बी भी रिएक्टेंट है, ये दे रहा है C plus D and small a small b small c small d, ये क्या है, स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है। Capital A capital B capital C capital D reactant और प्रोडक्ट है, small a small b small c small d क्या है, stoichiometric coefficient, and this reaction is balanced. Suppose करो ये रिएक्शन क्या है, बैलेंस्ड। सपोज करो ये रिएक्शन क्या है, बैलेंस्ड। तो एक यहां पे बेटा मैजिकल इक्वेशन होती है जिसको मैं बोलता हूं बेटा जादू इक्वेशन। जादू था ना बेटा, वही बेटा पा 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 पा, ऐसा ऐसा करता था ना, माँ मुझे सब दिख रहा है माँ, है ना। फिर बेटा it's magic it's magic, basketball का गेम होता है, तुम्हें तो ध्यान ही होगा बेटा, बास्केटबॉल का गेम होता है, है ना। उसमें बेटा ऐसे तीन तीन फुट के, है ना, जो बच्चे होते हैं वो बेटा खड़े होके डंक मार रहे हैं, ऐसे उछल रहे हैं, है ना। वहां पे होते हैं ना बेटा रोहित मेहरा जी, रोहित मेहरा जी आ, शर्त लगा लेते हैं कि आ, अगर बास्केटबॉल जीता तो आगे बताऊंगा नहीं शर्त क्या थी, तुम लोग बहुत होशियार हो, तुम्हें पता है बेटा, है ना, तुम्हें पता है, है ना। तो रोहित मेहरा जी होते तो उनको एकदम से पता नहीं क्या होता है, वो बोलते हैं कि शर्त लगाएंगे हम तो, शर्त लगाएंगे, शर्त लगाएंगे और मैच जीत के दिखाएंगे, क्योंकि मैच जीतने के बाद जो आगे प्राइज है वो प्राइज बहुत शानदार है, है ना।
है ना? हाँ, है ना। फिर, फिर बेचारे जादू को धूप में जाके खड़ा कर देते हैं, वो बेटा बेचारा धूप में सड़ रहा है और उनको मैजिकल पावर दे रहा है, और वो बेटा कूद कूद के, कूद कूद के बेटा डंक की डंक मार रहे हैं, इतनी दूर से बेटा बास्केटबॉल फेंक दे रहे हैं और बास्केट हो जा रहा है। गजब भाई साहब, गजब। और वहां पे जादू को कुछ नहीं मिला। जादू को क्या मिला? जादू को तो कुछ नहीं मिला बेटा, है ना, जादू को कुछ नहीं मिला। एंड में बेटा पुलिस वाले लग गई उसके पीछे, उस बेचारे के पीछे, है ना। जादू को कुछ नहीं मिलता बेटा, जादू को कुछ नहीं मिलता, ठीक है। तो जादू क्या करा, अपनी इक्वेशन छोड़ गया। भला बेटा उसने रोहित मेहरा का तो करा ही करा, साथ साथ में आप लोगों का भी भला करा। स्टोशियोमेट्री में वो अपनी जादुई इक्वेशन छोड़ गया, जादुई इक्वेशन छोड़ गया। क्या इक्वेशन छोड़ गया सर, क्या इक्वेशन छोड़ गया? और ये इक्वेशन ऐसी है कि जो आप हर, जो आप क्या करोगे, हर स्टोशियोमेट्री के सवाल में लगाओगे। सर क्या इक्वेशन है, सर क्या इक्वेशन है? आपको क्या करना है, number of moles of A upon stoichiometric coefficient, मतलब ए के मोल्स लेने हैं, ए के मोल्स लेने हैं और डिवाइड करना है उसको स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से, equals to number of moles of B upon stoichiometric coefficient equals to number of moles of C upon stoichiometric coefficient equals to number of moles of D upon stoichiometric coefficient. कितने गंदे हो यार तुम यार, हैं सब बेटा बच्चे, कितने गंदे हो तुम लोग। ऐसे कोई जादू की उड़ाता है बेटा? अगर रोहित मेहरा को बास्केटबॉल गेम खेलने पे और जीतने पे कुछ मिल रहा है तो उसे मिलने दो, तुम्हारी क्यों जल रही है बेटा? हैं हैं हैं? ऐसे ऐसे जादू के बारे में कोई कुछ नहीं बोलेगा, ठीक है, समझ गए, समझ गए? इत, इतना इतना बेटा जेलेसी सही नहीं है, ठीक है, इतनी जेलेसी सही नहीं है, ऑलराइट। तो यहाँ पे देखो ये जादुई इक्वेशन है, ए के मोल्स अपॉन उसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, बी के moles upon stoichiometric coefficient, C के moles upon stoichiometric coefficient, D के मोल्स अपॉन स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। ये आप लोग अप्लाई करोगे स्टोशियोमेट्री के सवालों में, स्टोशियोमेट्री के सवालों में, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो केस वन, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, केस वन। सर क्या केस वन है? केस वन क्या है बेटा? When information about one reactant और वन प्रोडक्ट इज गिवन, मतलब पूरे सवाल में आपको इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन का मतलब क्या, आपको मास बता देगा, आपको पार्टिकल्स बता देगा, आपको वॉल्यूम बता देगा, या फिर आपको मोल्स बता देगा। तो इन चार में से कुछ भी बता सकता है। मास बता सकता है, पार्टिकल्स बता सकता है, पार्टिकल्स मतलब इतने एटम्स हैं, इतने मॉलिक्यूल्स हैं, बता सकता है वॉल्यूम कितनी है, बता सकता है मोल्स कितने, लेकिन पूरे क्वेश्चन में सिर्फ एक रिएक्टेंट या एक प्रोडक्ट के बारे में बताएगा। That's it, that's it, that's it. ये पहला केस है। सवाल करते हैं, सवाल के थ्रू समझेंगे। आपके सामने के, आपके सामने बेटा सवाल ये रहा, सवाल पढ़ो एक बार बेटा। Calculate mass of H2O formed when 10 gram of H2 reacts with excess of O2.
पहले इक्वेशन लिखो, H2 आया, आया रे बाबा, O2 आया, आया रे बाबा, क्या बनाया बेटा? पानी। रिएक्शन को बैलेंस कर लो, रिएक्शन को बैलेंस कर लो, रिएक्शन को बैलेंस कर लिया। सबसे पहला काम रिएक्शन को बैलेंस। अब जो चीज दे रखी है वो लिखना। क्या दिया है? 10 ग्राम H2 का दिया है, 10 ग्राम H2 का दिया है, तो यहां पे 10 ग्राम लिख, यहां पे 10 ग्राम लिख, जो दे रखा है वो लिखेंगे, ठीक है सर। अब ग्राम हो, पार्टिकल्स हो, वॉल्यूम हो, कुछ भी हो, सबको कन्वर्ट कर लें मोल्स में, सबको कन्वर्ट कर लें मोल्स में। तो 10 ग्राम हाइड्रोजन का मतलब मोल्स कितने हो गए? 10 बाय 2, क्या 5 मोल हो गए? क्या 5 मोल हो गए? हाँ जी सर, 5 मोल हो गए, हाँ जी सर। अब जैसे ही आप मोल निकाल दोगे, फिर बुलाओ जादू को, जादू आएगा बेटा पौ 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 पौ, है ना, और फिर वो लगाएगा अपनी जादुई इक्वेशन। कैसे लगाएगा? कैसे लगाएगा? Number of moles of hydrogen upon इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है? 2 है, तो 2 है, equals to number of moles of oxygen upon इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है? 1 है, तो 1 लिख दिया, equals to number of moles of H2O upon इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है? 2 है, तो यहां पे क्या कर दिया? 2 कर दिया, ठीक है, ठीक है। अब क्या करो, इन दोनों को, इन दोनों को, इन दोनों को वो कर दो, इन दोनों को रिलेट कर दो, रिलेट कर दो। यहां पे देखो हाइड्रोजन के मोल्स कितने हैं, हमने निकाले 5, कितने हैं? 5, तो यहां पे लिखो पांच बट्टे दो equals to number of moles H two O by two. तो यहां से बेटा 2 से 2 बेटा काट दो, कभी तो तुम भी काटो, अरे सर कभी तो हम भी काटे, 2 2 कट गया बेटा। नंबर ऑफ मोल्स पानी के कितने आ गए? नंबर ऑफ मोल्स पानी के कितने आ गए? 5। अब सवाल पढ़ना जरा, क्या आपसे मोल्स पूछे हैं? क्या आपसे मोल्स पूछे हैं? नहीं, आपसे पूछा है मास। तो ये तो बड़ा आसान है, अगर आपका पानी होता है तो एक मोल का मास कितना होता है? 18 ग्राम। तो 5 मोल आए ना आपके, 5 मोल आए ना आपके, तो मास कितना होगा? 18 इंटू फाइव, कितना होगा? 90 ग्राम। ला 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 ला, आ रहा है ना बेटा जादू काम, जादू काम आ रहा है ना बेटा? आ, बेटा जादू को रिक्वेस्ट करो, बोलो कि हम भी बास्केटबॉल का मैच खेलना चाहते हैं, हम भी शर्त लगाना चाहते हैं, हमारी भी हेल्प कर दो, तो वो करेगा बेटा। जादू का दिल बहुत बड़ा है, वो अगर इक्वेशन देके गया है तो वो आपकी भी हेल्प करेगा। आप भी बेटा खुद खुद के बास्केट करोगे, फिर बेटा आप शर्त जीत जाओगे, ठीक है। चलो बेटा इसी बात पे एक और सवाल करो, है ना, कमेंट करके जाना, ठीक है। जो भी, जो भी बेटा, जो भी बेटा रिकॉर्डेड सेशन देखे या फिर ये जब स्ट्रीम खत्म हो तो कमेंट करके जरूर जाना कि जादू को रिक्वेस्ट करना, ठीक है। यार थोड़े, थोड़ी बात तो हेल्प कर दी यार, रोहित मेहरा से अपन कोई कम है क्या? आजा यहाँ देखो बेटा क्या बोल रहा है, calculate volume क्या बोल रहा है? Calculate calculate volume of O2 required for combustion of 90 gram of glucose. अब देखो कंबशन हो रहा है किसका? ग्लूकोज का। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात कंबशन का मतलब क्या? कंबशन का मतलब क्या? ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन। तो क्या बनाएगा? CO2 plus H2, हाँ या ना? सबसे पहले बेटा रिएक्शन को बैलेंस करो। कितने कार्बन है यहाँ पे? 6, तो इधर 6 से मल्टीप्लाई कर दो पहले तो CO2 को 6 से मल्टीप्लाई कर दो, कार्बन बैलेंस। हाँ, कितने हाइड्रोजन है यहाँ पे सर? 12, तो पानी को भी 6 से मल्टीप्लाई कर दो। देखो सिक्स इंटू टू, एक सेकंड, देखो सिक्स इंटू टू बारह हो गया। अब ऑक्सीजन देखो यहाँ पे, देखो जरा ध्यान से यहाँ पे देखो, सिक्स इंटू टू क्या यहाँ पे 12 है? हाँ। सिक्स इंटू वन क्या यहाँ पे 6 है? हाँ। तो 12 और 6 18 हो गए। ऑक्सीजन राइट साइड कितने? 18। देखो 6 ऑलरेडी यहाँ पे है, तो अगर मैं इसको 6 से मल्टीप्लाई करूं तो यहाँ पे देखो 6 ऑक्सीजन, ये 12 ऑक्सीजन यहाँ पे, तो यहाँ भी 18 हो गए, यहाँ भी 18 हो गए। तो क्या मैंने रिएक्शन बैलेंस कर लिया? आराम से देख लो, आराम से देख लो, मैंने रिएक्शन बैलेंस कर दिया। आराम से देख लो, मैंने रिएक्शन क्या कर दिया, बैलेंस कर दिया। आराम से देख लो बेटा, मेरे को कोई जल्दीबाजी नहीं है बेटा, देख ले बेटा, रिएक्शन बैलेंस कर दिया, आराम से देख ले। अब सवाल में कितना दे रखा है? 90 ग्राम ग्लूकोज का, मतलब इसका दे रखा है 90 ग्राम, इसका दे रखा है 90 ग्राम। ग्राम व्राम में बेटा मजा नहीं आता, मजा आता है सर मोल्स में, given mass upon molar mass. तो कितना आ गया? आधा मोल आ गया। कितना मोल आ गया? आधा मोल आ गया। आपको किसके बारे में पूछ रहा है? ऑक्सीजन के बारे में। तो निकालो बेटा जादुई इक्वेशन, देख जादुई इक्वेशन निकाल, number of moles of glucose upon उसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। कितना है स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट ग्लूकोज का? 1 1 equals to number of moles of oxygen upon इसका स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है? 6 6। बस इन दोनों में ही लिखो। अगर अपन को रिश्ता इन दोनों में निकालना है तो इन दोनों की लिखो, इन दोनों की मत लिखो पूरी जादुई इक्वेशन, पूरी लिखने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे कितने मोल हैं? हाफ। ग्लूकोज के कितने मोल हैं? हाफ। तो यहाँ देखो, यहाँ आ गया half equals to number of moles O two by छह। काटा पीटी करो बेटा, तो नंबर ऑफ मोल्स ऑक्सीजन के कितने आ रहे हैं बेटा? 3 मोल। कितने आ रहे हैं? 3 मोल। आपसे मोल्स नहीं पूछे, आपसे वॉल्यूम पूछिए, तो वॉल्यूम कितनी आएगी बेटा? Three into twenty two point four. अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अब मेरी बात ध्यान से सुन। अब आप बोलोगे सर एक बात तो सुनो सर, हमारे सर अतरंगी खोपड़ी में अतरंगी डाउट आए सर, सॉल्व कर दो ना सर। पूछ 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 पूछ। सर डाउट ये आया है कि सर इस सवाल में तो एसटीपी लिखा ही नहीं है, आपने सर यहाँ पे 22.4 से मल्टीप्लाई किया सर, तो वो तो आप बोलते हो कि एसटीपी पे होता है, एसटीपी पे होता है सर, सवाल में तो एसटीपी लिखा ही नहीं है। तो चलने दे यार, इत, इतना सेंटी थोड़े ना होना है बेटा जीवन में, इतना सेंटी नहीं होना था, तभी तो गड़बड़ हुई, तभी तो बेटा, तभी तो बेटा, है ना। इतना सेंटी नहीं होना है जीवन में, इतना चलता है बेटा, कोई दिक्कत की बात नहीं है ना। इतना सेंटी मत होना जीवन में कि सर यहाँ तो एसटीपी लिखा नहीं था, आपने 22.4 से मल्टीप्लाई कर दिया, तो क्या करता बताओ, उसके, उसके बिना मैं निकालता कैसे, आंसर कैसे निकालता, है ना। तो इतना, इतना सेंटी नहीं होना है जीवन में, चल जाएगा काम, ठीक है। चलो ठीक है, आगे बढ़े, बढ़ो सर, आगे बढ़ो सर, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। अब यहाँ पे देखो एक इस तरीके के सवाल देखो। अब देखो अगर आप लोग बेटा आ, mole concept पढ़ते हो तो mole concept को ऐसे भयंकर रूप से, भयंकर रूप से पढ़ाया जाता है ना, मतलब उसमें परसेंटेज प्योरिटी, फिर आगे आएगा सीक्वेंशियल रिएक्शन, फिर आगे आएगा परसेंटेज यील्ड। मैं बोल रहा हूं सब लप्पू हैं, सब लप्पू हैं। एक बार पहले चैट सेक्शन में लिख दो फर्जी है फर्जी। सब के सब क्या हैं, सब के सब क्या हैं, it is simply application of stoichiometry. अगर स्टोइशियोमेट्री समझ में आता है, अगर स्टोइशियोमेट्री समझ में आता है तो it is simply application of stoichiometry. कैसे, कैसे? अगर आपसे बोलता है, अगर आपसे बोलता है कि परसेंटेज प्योरिटी की बताओ, परसेंटेज प्योरिटी की बताओ। देखो कोई सा भी अगर कंपाउंड है या फिर कोई सा भी सैंपल है तो उसमें बेटा कुछ प्योर कंपोनेंट है, कोई सा भी अगर सैंपल है तो उसमें कुछ में तो बेटा प्योर कंपोनेंट है और कुछ बेटा इम्प्योर कंपोनेंट है, दोनों कंपोनेंट है, बिल्कुल सही है बेटा। जैसे एक इंसान होता है तो उसमें बेटा कुछ अच्छी बातें होती हैं, कुछ बेटा बुरी बातें होती हैं, है ना। जैसे आप हो बेटा, आप में भी बेटा कुछ प्रोज हैं कुछ कॉन्स हैं। जैसे मैं हूं बेटा, मैं भी मेरे में बेटा कुछ प्रोज हैं कुछ कॉन्स हैं, है ना। केवल बेटा उसमें कुछ कमियां नहीं हैं, बाकी आप में और मेरे में तो बेटा कमियां हैं, है ना, अच्छी बातें भी हैं और कमियां भी हैं। तो कोई सा भी सैंपल होता है तो उसमें प्योर पार्ट भी होता है, इम्प्योर पार्ट भी होता है। तो अगर मुझे परसेंटेज निकालनी है प्योरिटी की तो मैं क्या निकालूंगा, मैं कैसे निकालूंगा, वेट ऑफ प्योर कंपोनेंट, है ना, upon total weight, upon total weight into hundred, into hundred. और वहीं पर ही अगर सपोज करो मैं परसेंटेज निकालूं बेटा इंप्योरिटी का, परसेंटेज निकालूं इंप्योरिटी का, तो क्या आएगा, वेट ऑफ इम्प्योर, सही बात है, upon, upon total weight इंटू हंड्रेड। सही बात है सर, इसी तरीके से निकलेगी परसेंटेज, इसी तरीके से निकलेगी। सर अब कुछ इन सवालों को करने का कुछ तरीका है क्या सर? सवालों को करने का कुछ तरीका है क्या सर? बिल्कुल है, बिल्कुल है सर। क्या तरीका है, क्या तरीका है? मैं यहाँ पर ट्रिक बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। परसेंटेज प्योरिटी वाले सवालों को किस तरीके से करना है वो ट्रिक आ रही है, उसको ध्यान से सुनिएगा। सर क्या ट्रिक है, क्या ट्रिक है? ट्रिक है बाबू ये कि आप लोग इन सवालों में क्या करना, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की तरफ आना। अभी मैं आऊंगा, अभी रुक जाओ, सवाल लेके आया हूं मैं। प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की तरफ, प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की तरफ चलेंगे, चलेंगे। सर कैसे, थोड़ा सा चल के बताओ, कैसे, थोड़ा सा चल के बताओ। जैसे सवाल देख, जैसे सवाल देख, सवाल ये दे रखा है, सवाल क्या दे रखा है, सवाल क्या दे रखा है, सवाल आप लोगों को दे रखा है, क्या बोल रहा है, 8.7 ग्राम है MnO2 का, on reaction with HCl gives to 0.224 litre of Cl2 at STP, find percentage purity of MnO2। ध्यान से समझना बेटा, ध्यान से समझना, तोते नहीं उड़ेंगे बेटा, तोते नहीं उड़ेंगे अगर सुनोगे तो। यहाँ पे देखो परसेंटेज प्योरिटी बोल रहा है, ठीक है। आपको क्या कर रखा है, 8.7 ग्राम दे रखा है MnO2 का, आपको बोल रहा है 0.224 लीटर है Cl2 का। हमेशा परसेंटेज प्योरिटी वाले सवाल में प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की ओर। तो यहाँ पे देख Cl2, क्या Cl2 product है? हाँ। क्या Cl2 product है? हाँ। कितना दे रखा है जरा लिख, यहाँ पे देखो बेटा, मैं एकदम स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं आपको। कितना दे रखा है, 0.224 लीटर। जो दे रखा है वो मैंने प्रोडक्ट की तरफ लिख दिया, रिएक्टेंट को मैं नहीं छेड़ रहा हूं, केवल मैंने प्रोडक्ट लिखा है। ठीक है सर, ठीक है सर। अब इससे काम नहीं चलेगा, इसमें, इसमें क्या है आपका लीटर में, आप लोग क्या करो उसको मोल्स में कन्वर्ट करो। मोल्स में कन्वर्ट करोगे तो कैसे करोगे, गिवन वॉल्यूम अपॉन 22.4, तो ये कितना आएगा यार, कितना आएगा ये, ये आएगा आप लोगों का ए वन बाय सौ, वन बाय सौ, वन बाय सौ मोल्स आएगा, वन बाय सौ मोल्स आएगा। प्रोडक्ट के बारे में मैंने वन बाय सौ मोल्स लिख दिया। अब देखो क्या ये रिएक्शन बैलेंस्ड है, एक बार ये देखना, क्या ये रिएक्शन बैलेंस्ड है पूरी की पूरी? हाँ जी सर, ये रिएक्शन तो बैलेंस्ड है, बैलेंस्ड है। अब सुनना ध्यान से, अगर Cl2 में एक मोल है तो क्या MnO2 का भी एक मोल आएगा? स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या है, क्या दोनों जगह स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1 है? अगर Cl2 1 है तो यहाँ पे MnO2 भी क्या है, 1 है। हाँ, तो अगर ये एक बट्टे सौ है तो क्या इसके मोल्स भी, इसके मोल्स भी एक बट्टे सौ होंगे, क्योंकि तभी तो रेशियो वन इस टू वन का आएगा।
यहां वन है तो यहां भी वन है, हाँ सर, तो यहां अगर वन बाय हंड्रेड है तो यहां पे भी क्या होगा, वन बाय हंड्रेड होगा। सही है, सही है। तो देख, क्या मैं प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की तरफ गया, क्या मैं प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की तरफ गया? बिल्कुल गया सर, बिल्कुल गया सर। और यहां से मैं अब इसका मास निकाल सकता हूं, मैं यहां से इसका मास निकाल सकता हूं, मैं यहां से इसका मास निकाल सकता हूं, है ना। तो यहां पे देखो मास कैसे आएगा, moles upon molar mass, upon molar mass. MnO2 का मोलर मास कितना आएगा? अब वैसे तो देखो आपको सवाल में दे रखा होगा, इसलिए मैं दे भी देता हूं, दे भी देता हूं, मैं सवाल में दे देता हूं। मैंगनीज का होता है पचपन, ऑक्सीजन हो जाएगा बत्तीस, कितना हो जाएगा सत्तासी हो जाएगा, कितना हो जाएगा सत्तासी हो जाएगा, सत्तासी हो जाएगा। मोलर मास कितना हो जाएगा सत्तासी, तो सत्तासी से मल्टीप्लाई कर दो तो ये कितना आ गया, क्या वेट ज़ीरो पॉइंट एट सेवन आ गया? मुझे बताइए, क्या वेट ज़ीरो पॉइंट एट सेवन आ गया? हाँ जी सर, हाँ जी सर, हाँ जी सर। अब इसका मतलब क्या, ये जो वेट आया है, ये जो वेट आया है, देख प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की ओर, प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की ओर, और जितना भी मास निकले ये मास क्या है बेटा, प्योर मास है। ये मास क्या है बेटा, प्योर मास है। सर फिर से समझा दीजिए, फिर से समझा रहा हूं, यहां पे देख ले बेटा, यहां पे देख ले, यहां पे देख, यहां पे देख, यहां पे देख, यहां पे छोड़ दे बेटा, पेन वैन छोड़ दे भाई, छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़ दे। ये इक्वेशन दे रखी थी आपको, ठीक है, बैलेंस करके दे दी इक्वेशन। हाँ, आपसे सवाल में पूछ रहा है परसेंटेज प्योरिटी बताओ MnO2 की, ठीक है सर। मैंने आपको ट्रिक क्या बताई परसेंटेज प्योरिटी में, वापस समझा रहा हूं पूरी, प्रोडक्ट से रिएक्टेंट की तरफ। तो प्रोडक्ट के बारे में क्या दे रखा है, Cl2 के बारे में zero point zero zero four, zero point, zero point two two four, ठीक है। मैंने यहां से मोल्स निकाल दिए, एक बट्टे सौ मोल्स आ गए। अब स्टोशियोमेट्री, स्टोशियोमेट्री मुझे बता रही है कि अगर यहां पे एक मोल है तो MnO2 का भी कितना मोल है, एक मोल है। रिएक्शन बैलेंस्ड है, बैलेंस्ड है तो स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पता है मुझे, Cl2 का वन है तो यहां पे भी क्या है, वन है, मतलब दोनों के सेम मोल्स होंगे, वन इस टू वन का रेशियो है। तो अगर इसके सौ मोल्स हैं, इसके वन बाय सौ मोल्स हैं, तो इसके भी कितने होंगे, वन बाय सौ मोल्स। हाँ, अब मोल्स से मैंने निकाल दिया, मोलर मास से मल्टीप्लाई करके मैंने निकाल दिया वेट, वेट आ गया ज़ीरो पॉइंट एट सेवन। अब ये जो मास आया है ये क्या आता है, प्योर मास आता है, प्योर मास आता है। अब आपसे अगर परसेंटेज पूछिए, आपसे अगर परसेंटेज पूछिए तो यहां पे देखो परसेंटेज कैसे निकालोगे, परसेंटेज प्योरिटी कैसे निकालोगे। प्योर मास कितना है बेटा, ज़ीरो पॉइंट एट सेवन। टोटल मास देखो सवाल में दे रखा है, टोटल मास देखो सवाल में दे रखा है, कितना दे रखा है एट पॉइंट सेवन, कितना दे रखा है एट पॉइंट सेवन इंटू सौ कर दो तो परसेंटेज कितनी आई प्योरिटी, दस परसेंट, मतलब दस परसेंट ही काम का है, दस परसेंट ही प्योर है, दस परसेंट ही प्योर है। सर एटॉमिक मास कैसे याद रखेंगे सबके? एटॉमिक मास वैसे तो देता है सवाल में, है ना, जनरल जो एलिमेंट्स है उनके याद रखिएगा, अतरंगी जो एलिमेंट्स है मेजरली आ जाता है सवाल में, समझे? तो प्योर मास आया 0.87, तो प्योर अपॉन टोटल इंटू 100, 10% आया ना? एक बार मुझे थम्स अप दे दो। सर रिएक्शन क्वेश्चन में होगी रिएक्शन, देखो मेरी बात समझिए ना, अभी जो mole concept है ना वो इनिशियली बच्चों को टफ लगता है। क्यों? जैसे आप लोगों ने पूरी केमिस्ट्री तो पढ़ी नहीं होती है, है ना, और केमिस्ट्री का सबसे पहला चैप्टर ही है mole concept, तो बच्चा ये सोचता है कि सर ये रिएक्शन, ये रिएक्शन कहाँ आएगी, तो पूरे केमिस्ट्री के कोर्स में कहीं ना कहीं ये रिएक्शन तो देख ही लोगे ना, ठीक है। तो इसीलिए वरना मतलब मेजरली वो रिएक्शन देता भी है, मेजरली वो रिएक्शन देता भी है, और नहीं देता तो आपसे बहुत ईजी रिएक्शन एक्सपेक्ट करता है, ठीक है। क्या परसेंटेज प्योरिटी के सवाल कर लेंगे? यस लिखिए चैट सेक्शन में, एक बार यस लिखिए चैट सेक्शन में, सेशन को लाइक करके बता दीजिए कि हाँ जी सर परसेंटेज प्योरिटी के सवाल मैं कर लूंगा, परसेंटेज प्योरिटी के सवाल मैं कर लूंगी। अब लेके चलता हूं आपको सीक्वेंशियल रिएक्शन पे। कुछ नहीं है, चैट सेक्शन में लिखो फर्जी है, सबसे पहले लिखो फर्जी है, लिखो फर्जी है। इट इज सिंपली कोई अलग से टॉपिक नहीं है, एप्लीकेशन ऑफ स्टोइशियोमेट्री है यार, ये भी एप्लीकेशन है स्टोइशियोमेट्री का, एप्लीकेशन है स्टोइशियोमेट्री का। सर कैसे पहचानूंगा सीक्वेंशियल रिएक्शन, कैसे पहचानूंगा सीक्वेंशियल रिएक्शन? यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, फर्स्ट रिएक्शन का प्रोडक्ट, जो पहली रिएक्शन का प्रोडक्ट है वो दूसरी रिएक्शन का रिएक्टेंट होगा। ये होती है सीक्वेंशियल। जो पहली रिएक्शन का प्रोडक्ट है वो ही दूसरी रिएक्शन का रिएक्टेंट होगा। कैसे? सवाल आ जाए, सवाल आ जाए, यहां देख, ये ये देख, सवाल देख, सवाल देख, सवाल देख, सवाल देख, प्यार से देख, प्यार से देख। ये एक इक्वेशन दे रखी है, ये एक इक्वेशन दे रखी है, ठीक है। तो ये देखिए सीक्वेंशियल रिएक्शन है। सर कैसे, कैसे, कैसे पहचानूं मैं, कैसे पहचानूं सीक्वेंशियल रिएक्शन है? तो यहां देख, जो पहली इक्वेशन है इसका जो प्रोडक्ट है SO2, यही दूसरी इक्वेशन का रिएक्टेंट है, यही दूसरी इक्वेशन का रिएक्टेंट है। तो देख देख देख, सीक्वेंशियल रिएक्शन देखिए, पहली रिएक्शन का जो प्रोडक्ट है यही दूसरी रिएक्शन का रिएक्टेंट है। सही बात है, सही बात है। अब यहां देख, अब यहां देख, सवाल क्या बोल रहा है? सवाल ये बोल रहा है दो मोल एसेट के will produce how many moles of SO3, SO3। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से। सबसे पहले पहले इक्वेशन लिख, सबसे पहले पहले इक्वेशन लिख, S8 plus eight O two will give you eight S O two, ये है।
इक्वेशन लिख दी मैंने, पहली इक्वेशन लिख दी। हाँ अब देख, क्या इसके दो मोल दे रखे हैं? सुनना ध्यान से, क्या इसके दो मोल दे रखे हैं? सवाल में दे रखे हैं। दो मोल दे रखे हैं, सवाल में दे रखे हैं, सवाल में दे रखे हैं। हाँ अब देख स्टोशियोमेट्री देख, अगर इसका एक मोल तो SO2 के कितने मोल्स? आठ मोल। स्टोशियोमेट्री बता रही है, रिएक्शन बैलेंस्ड है। अगर इसके एक मोल तो इसके आठ मोल, इसके अगर दो मोल तो इसके कितने? डबल, इसके कितने कितने? सिक्सटीन मोल होंगे। बताइए भाई, अगर इसके एक है तो इसके आठ है ना, तो इसके दो होंगे तो इसके सोलह होंगे ना, तभी तो रेशियो वन इस टू एट का रहेगा, तभी तो रेशियो वन इस टू एट का रहेगा। हाँ हाँ अब दूसरी इक्वेशन लिख, दूसरी इक्वेशन लिख, दूसरी इक्वेशन है, दूसरी इक्वेशन है ये, दूसरी इक्वेशन है ये। अब देख क्या 16 मोल आ गए SO2 के, तो इसको यहां डाल दे, तभी तो सीक्वेंस बनेगा। एक का जो प्रोडक्ट है वो दूसरे का रिएक्टेंट है, तो कुछ नहीं, इन 16 मोल को यहां डाल दे, यहां डाल दे, तो यहां पे 16 मोल। अब यहां देख, अगर यहां दो मोल SO2 के तो दो ही मोल SO3 के, सेम सेम है, तो यहां अगर 16 मोल तो यहां पे भी 16 मोल, आंसर आ गया 16 मोल SO3 के। देख एनसीईआरटी लाइंस भी इंक्लूड होंगी क्या? एनसीईआरटी बेटा आप लोगों को इसके बाद पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। एनसीईआरटी बेटा मैं अपने नोट्स में एक एक पॉइंट जो भी मेंशन्ड है वो सारी चीजें मैं इंटीग्रेट करके आता हूं, आपको एनसीईआरटी एक्स्ट्रा पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, आप आराम से नोट्स करिएगा। अच्छा एक और बात मैं आपको बता दूं, मैंने ये चीज जब लॉन्च किया था वीडियो रफ्तार का तो भी बताई थी, अभी भी आप लोग सुन लो, नोट्स मत बनाइए, आप लोग रफ्तार के नोट्स मत बनाओ, ठीक है। मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा टेलीग्राम चैनल पे, प्लीज पीडीएफ से पढ़िए। अगर आपके पास पहले नोट्स बने हुए हैं, मेरे बने हुए हैं या किसी और टीचर के बने हुए हैं, कोई अच्छी कोई दिक्कत की बात नहीं है, बल्कि अच्छी बात है, है ना। जो भी आप लोगों के पास नोट्स हैं वो आप नोट्स लेके बैठा करो, एक साथ में कॉपी लेके बैठा करो। जो भी हम क्वेश्चन कर रहे हैं, जो भी हम क्वेश्चन कर रहे हैं तो क्वेश्चन तो आप लोग सॉल्व करते जाइए साथ साथ। और नोट्स में अगर कोई एक्स्ट्रा पॉइंट दिखे, अगर आप लोगों को आ, कोई सा भी एक्स्ट्रा पॉइंट दिखे तो उन्हीं नोट्स को अपडेट करते जाइए। देखो अब हम अभी हमारे पास समय नहीं है कि मैं बैठ के वापस से अपने हैंड रिटन नोट्स बनाऊं, कोई समय है ही नहीं इतना। शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड करूंगा आपको टेलीग्राम चैनल पे, शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड करूंगा, आप लोग बिंदास वहां से रिवीजन करिए। और शॉर्ट नोट्स आपको पता है मेरे सुप्रीम शॉर्ट नोट्स हैं, बहुत ही शानदार शॉर्ट नोट्स हैं, शानदार शॉर्ट नोट्स हैं। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, उससे प्रॉपर रिवीजन करिए, उससे प्रॉपर रिवीजन करिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
आ जाओ परसेंटेज यील्ड में आ जाइए, आ जाओ बेटा परसेंटेज यील्ड में आ जाओ। ये बेसिकली क्या है, लिखो जरा चैट सेक्शन में, फर्जी है, ये भी एप्लीकेशन है स्टोइशियोमेट्री का, ये भी एप्लीकेशन है स्टोइशियोमेट्री का, फर्जी है भाई, सब फर्जी है। ये भी एप्लीकेशन है स्टोइशियोमेट्री का, फर्जी है। ये बेसिकली अपन को क्या बताता है, एफिशिएंसी बताता है, एफिशिएंसी बताता है। परसेंटेज यील्ड क्या होता है बेटा, एफिशिएंसी होता है। सर मतलब, मतलब बताऊं यार, बच्चे, बच्चे मेरे को बोलते हैं कि सर, सर मेरी बात सुनो सर, सर मैं तो सर बारह घंटे पढ़ाई करता हूँ, बारह घंटे सर मैं पढ़ाई करता हूँ। अच्छा, मैं उनसे पूछता हूँ इधर आ, बारह घंटे तो तू किताब के सामने बैठता है, इफेक्टिवली कितने घंटे पढ़ता है? मतलब इफेक्टिव स्टडी क्या हो गई, जिसमें बेटा आपको किसी का ख्याल नहीं आ रहा है, आप बेटा इंस्टाग्राम पे रीले स्क्रॉल नहीं कर रहे हो, है ना, आप बेटा किसी के व्हाट्सएप मैसेज का रिप्लाई नहीं दे रहे हो, इफेक्टिव स्टडी वो है। तो उसने बोला सर इफेक्टिव स्टडी तो सर, इफेक्टिव स्टडी तो सर मैं दो घंटे ही करता हूँ, दो घंटे ही सर मैं इफेक्टिव स्टडी करता हूँ, ठीक है, बाकी सर रिप्लाई मैसेज कर देती है सर, मैसेज कर देती है वो सर, फिर रिप्लाई करना पड़ जाता है मेरे को, है ना, है ना, तो ये भी तो दिक्कत है तुम्हारे साथ, है ना, मैसेज आ जाता है किसी का, तो दो घंटे सर मैं इफेक्टिव पढ़ता हूँ। तो तुम्हारी परसेंटेज यील्ड या फिर परसेंटेज एफिशिएंसी क्या हुई, दो घंटे पढ़ते हो, बारह घंटे में से इंटू सौ, यही तो हुआ, यही तो हुआ, यही तो हुआ। हाँ सर, यही आपके रिएक्शंस का भी होता है, यही आपके रिएक्शंस का भी होता है। कैसे, जैसे सपोज करो ये है, सुनना, जैसे सपोज करो ये है, क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से। बोल रहा है बारह gram hydrogen on reaction with N two produces three moles of N H three. मतलब यहां पे देख, यहां पे देख, आपका हाइड्रोजन आया, हाँ जी, आपका नाइट्रोजन आया, हाँ जी, रिएक्ट करके क्या बना दिया, अमोनिया। पहले तो रिएक्शन को बैलेंस कर दिया, स्टोशियोमेट्री के तो सवाल है, रिएक्शन तो बैलेंस करना पड़ेगा, कर दिया सर। अब देख, क्या आपको इसका बारह ग्राम दे रखा है, बड़े ध्यान से सुनना, अब बड़े ध्यान से सुनना, लिमिटिंग रिएजेंट आ रहा है बेटा, इसके बाद देखो लिमिटिंग रिएजेंट ही है, ये लिमिटिंग रिएजेंट का ही केस है, आ रहा है लिमिटिंग रिएजेंट का। यहाँ पे पहले देखो इसको क्या दे रखा है आपको, बारह ग्राम दे रखा है। ग्राम व्राम में सर मजा नहीं आता, मोल्स में कन्वर्ट करो, गिवन मास बारह, मोलर मास दो, मोल्स कितने हो गए छह, मोल्स कितने हो गए छह। अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, जादू को बुलाओ बेटा, जादू को बुलाओ बेटा, जादू को बुलाओ। जैसे ही आप जादू को बुलाओगे तो यहाँ पे देखो जादू इक्वेशन लिखाओ, number of moles of hydrogen upon stoichiometric coefficient कितना है, तीन, तीन।
Equals to number of moles of NH3 upon stoichiometric coefficient कितना है? टू। अब यहाँ देखो हाइड्रोजन के मोल्स कितने निकाले अपने? छह निकाले। कितने निकाले? छह निकाले। तो यहाँ पे देखो six by three equals to number of moles NH3 by two. तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स NH3 के कितने आ गए बेटा? कितने आ गए? चार मोल आ गए। क्या चार मोल आ गए NH3 के? हाँ जी सर आ गए। लेकिन जरा सवाल पढ़ो, सवाल पढ़, सवाल पढ़, चार मोल आए हैं NH3 के, सवाल पढ़। सवाल में तो बोल रहा है तीन ही मोल है, तीन ही मोल है, मतलब गड़बड़ है, गड़बड़ है, गड़बड़ है, तीन ही मोल है। मतलब ये बात हो गई, आप बोल रहे हो चार घंटे की पढ़ाई करता हूं मैं सर, आप बोल रहे हो चार घंटे की पढ़ाई करता हूं मैं सर, लेकिन इफेक्टिव कितना कर रहे हो? तीन ही कर रहे हो। इफेक्टिव कितना कर रहे हो? तीन ही कर रहे हो। तो यहाँ पे अगर मैं परसेंटेज यील्ड निकालूं तो तीन कर रहे हो, करनी कितनी चाहिए? चार इंटू सौ, तो कितनी आ गई? पिचहत्तर प्रतिशत। ला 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 ला, सही है। हम्म हम्म चले सेकंड केस पे चले। केस वन चल रहा था। <clears throat> केस वन क्या था? When information about one reactant or one product is given. When information about one reactant or one product is given. अब आ जाओ केस टू, क्या बोल रहा है? When information about two or more reactant is given. अब सुनना ध्यान से, सबसे पहली बात इंफॉर्मेशन का मतलब क्या? मास दे देगा, वॉल्यूम दे देगा, पार्टिकल्स दे देगा या फिर मोल्स दे देगा। अब सुनो ध्यान से, यही केस है लिमिटिंग रिएजेंट का। <clears throat> अब आएगा मजा, ऐसी ट्रिक बताऊंगा ना बेटा, है ना, ऐसी ट्रिक बताऊंगा ना बेटा, यहीं पर ही तुम बेटा चार ठुमके मारोगे। हैं सर इतनी शानदार है, हैं सर, हैं, चार ठुमके मारोगे, इतनी शानदार ट्रिक है, इतनी शानदार ट्रिक, ठीक है। यही केस है लिमिटिंग रिएजेंट का। अब सुनिएगा ध्यान से, अब सुनिएगा ध्यान से। केस क्या है? जब आप लोगों को इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन का मतलब है कुछ भी आपको इंफॉर्मेशन दे, जैसे मास दे दिया, मोल्स दे दिया, पार्टिकल्स दे दिया, वॉल्यूम दे दी, किसके? दो या दो से अधिक रिएक्टेंट, ठीक है। कैसे? जैसे आप मेरे को बोल रहे हो कि सर आज बड़ा मन हो रहा है, सर आज मूड हो रहा है, सर मूड किस चीज का हो रहा है बेटा? मूड हो रहा है पानी बनाने, ठीक है। पानी बनाने का मूड है तो आपने बोला कि हाइड्रोजन लाएंगे, हाँ, आपने बोला ऑक्सीजन लाएंगे, हाँ, और आपने बोला पानी बना देंगे।
आपने बोला पानी बना देंगे, पानी बना दिया सर, पानी बना दिया। अब आपने क्या करा, आपने बोला आप इसके तो लेके आए 100 मोल, ठीक है, इसके लेके आए 10 मोल, कंजूसी कर दी बेटा आपने ऑक्सीजन लाने में, देखो ऑक्सीजन लाने में कंजूसी कर दी। हाइड्रोजन तो बहुत सारे लेके आए हो, 100 मोल्स लेके आए। अब सुनो ध्यान से, अब सुनो ध्यान से, देखो when information about two और more than two reactant is given, यहाँ पे हमको हाइड्रोजन के बारे में बता रखा है, यहाँ पे हमको ऑक्सीजन के बारे में भी बता रखा है। अब सुनना ध्यान से, स्टोशियोमेट्री हमें क्या बताती है, स्टोशियोमेट्री हमें क्या बताती है, ये एक मोल ऑक्सीजन के लिए 2 मोल हाइड्रोजन चाहिए, हाँ या ना, देख ले जरा आराम से देख लो, एक मोल ऑक्सीजन के लिए 2 मोल आपको हाइड्रोजन चाहिए, हाँ, तो अगर आपके पास 10 मोल हैं ऑक्सीजन के, तो क्या मैं ये बोलूंगा यहाँ पे 20 मोल H2 के रिक्वायर्ड होंगे, डबल चाहिए होते हैं भाई। अगर इसका 1 मोल है तो इसके 2 मोल हैं, इसके 10 मोल हैं तो इसके 20 मोल रिक्वायर्ड होंगे, हाँ, लेके कितने आए हो 100 मोल, लेके कितने आए हो 100 मोल, तो क्या यहां पे मैं ये बोल सकता हूं देयरफॉर 80 मोल्स हाइड्रोजन के बच जाएंगे। 100 रुपए थे आपके पास बेटा, 20 रुपए खर्च हो गए तो 80 मोल बच जाएंगे, हाँ जी। और ये तो आपने कंजूसी करी, यहां पे तो आपने कंजूसी करी, 10 के 10 मोल इसके 20 मोल के साथ रिएक्ट कर गए, तो ये तो कुछ भी नहीं बचा, ये खत्म हो गया। ये क्या कर गया बेटा, ये खत्म हो गया। ये क्या कर गया बेटा, खत्म हो गया। तभी देखो मैंने डैश लगा दिया। तो ऐसा रिएक्टेंट जो खत्म हो जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट। मतलब ये क्या है आपका एल आर है, ये क्या है आपका एल आर, लिमिटिंग रिएजेंट। कौन होता है लिमिटिंग रिएजेंट, डेफिनेशन देखो, reactant, reactant which is consumed first in the reaction, जो सबसे पहले खत्म हो जाए, जो सबसे पहले खत्म हो जाए, ऑक्सीजन खत्म हो गया, ऑक्सीजन खत्म हो गया तो ये क्या करता है, लिमिट करता है रिएक्शन को। ये क्या करता है, रिएक्शन को रोक देता है। ये इसने रिएक्शन को रोक दिया, सबसे पहले जो खत्म हो गया वो है लिमिटिंग रिएजेंट। और जो बच गया, जैसे हाइड्रोजन बच गया, हाइड्रोजन क्या हो जाएगा बेटा, एक्सेस रिएजेंट, ई आर, एक्सेस में खूब सारी मात्रा में, तो ई आर बोलेंगे हमसे, ठीक है। अब आप लोगों का ये सवाल आएगा कि सर मैं पहचानूंगा कैसे कि लिमिटिंग रिएजेंट कौन होता है, तो यहाँ पे देख, यहाँ पे देख how to find L R, यहाँ पे देख how to find L R, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, यहाँ पे देखो क्या बोल रहा है, that reactant is L R, वो रिएक्टेंट एल आर है whose, whose percentage upon stoichiometric coefficient is minimum, sorry whose moles upon stoichiometric coefficient. SC क्या है बेटा, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। लिख दूं, लिख दो सर, सब लिख दो। एससी क्या है बेटा, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट।
ठीक है, ठीक है, जिसका moles upon stoichiometric coefficient minimum होता है वो होता है आपका एल आर, ठीक है। और इस रेशियो को सुन लो ध्यान से, इस रेशियो को, ये जो मोल्स अपॉन स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जिसका मिनिमम आएगा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पर स्टोइशियोमेट्री भी बोलते हैं। सर क्यों बोलते हैं, अभी एक शानदार ट्रिक बताऊंगा ना उसके लिए, मेरी, मेरी, मेरी ट्रिक है ये, मेरी ट्रिक है, पर स्टोइशियोमेट्री बोलते हैं। क्यों बोलते हैं अभी मैं आगे बताने वाला हूँ। यहाँ आ जाओ, पहले सवाल कराता हूँ आप लोगों को, सवाल कराता हूँ। Find L R R and limiting reagent and excess reagent. चलिए फाइंड करिए बेटा, फाइंड करिए। आप लोगों को दे दिया है, हाइड्रोजन दे दिया है, ऑक्सीजन दे दिया है, इसका बत्तीस दे रखा है, इसका दस ग्राम दे रखा है। एल आर और ई आर बताओ, एल आर और ई आर बताओ। कुछ नहीं, जो भी दे रखा है उसको मोल्स में कन्वर्ट करो, जो भी दे रखा है उसको मोल्स में कन्वर्ट करो। दस ग्राम हाइड्रोजन का मोल्स निकालो, मोल्स निकालो, गिवन मास दस, मोलर मास दो, मोल्स पांच। मोल्स निकालो बेटा ऑक्सीजन के, गिवन मास बत्तीस, मोलर मास बत्तीस, कितना आ गया, एक मोल आ गया। कितना आ गया, एक मोल आ गया। अब यहां देखो बेटा, यहां देखो, डंडी खींचो, डंडी खींचो। अब यहां पे देखो कैसे निकालोगे, मोल्स अपॉन स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, तो क्या हो गया, फाइव बाय टू, कितना आ गया, टू पॉइंट फाइव। हाँ जी sir, moles upon stoichiometric coefficient one by one, कितना आ गया, वन। तो छोटी वैल्यू कौन सी है, रेशियो छोटा कौन सा है, टू पॉइंट फाइव या वन, वन। तो ये हो गया आपका एल आर, ये हो गया ई आर। तो ऑक्सीजन हो गया लिमिटिंग रिएजेंट, हाइड्रोजन हो गया एक्सेस रिएजेंट। और सुन लो, ये छोटा रेशियो कौन सा आया, वन आया ना छोटा रेशियो वन। इस छोटी वैल्यू को मैं क्या बोल रहा हूं, पर स्टोइशियोमेट्री। सर क्यों बोल रहे हो, अरे मेरी मर्जी यार, मैं पढ़ाऊंगा तो मैं ही बोलूंगा ना। अभी ऐसे ट्रिक बताऊंगा ना बेटा, बल्ले बल्ले करोगे। हाँ, इसको छोटे रेशियो को क्या बोलो, पर स्टोइशियोमेट्री। अभी आएगा काम, रुक जाओ। ये करो बेटा, बोल रहा है equal volume of N2 and H2 react at STP, तो LR और ER फाइंड करो, करना जरा, करना, इक्वेशन दे रखी, इक्वल वॉल्यूम बोल रहा है तो बोल देना, मान ले कुछ भी मान ले, मैं मान लेता हूं इसकी x लीटर है, इसकी भी x लीटर है, बराबर मान लो। x अगर पसंद नहीं है, है ना, तो एक लीटर मान ले, एक लीटर मान ले, एक लीटर पसंद नहीं है तो दस लीटर मान ले, दस लीटर मान ले, आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे सेम मैंने वॉल्यूम ले ली, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करो आप लोग, इससे मोल्स निकाल दो। मोल्स कैसे निकालोगे, given volume upon twenty two point four, given volume upon twenty two point four, तो मोल्स निकाल लिए, मोल्स निकाल लिए, फिर डंडा खींच दे, अब क्या करेगा, अब क्या करेगा, मोल्स अपॉन स्टोशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। तो मोल्स कितना है, x upon twenty two point four, stoichiometric coefficient कितना है वन, देखिए यहाँ पे वन है। मोल्स कितना है, मोल्स कितना है, x upon twenty two point four, stoichiometric coefficient कितना है, यहाँ पे देखो तीन, यहाँ पे देखो तीन है, तीन है, कुछ नहीं, तो यहाँ पे ये तीन तीन ऐसे होएगा ना बेटा, ये तीन जाके यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे बेसिकली क्या आ जाएगा, ये यहाँ पे बेसिकली क्या आ जाएगा, इंटू थ्री आ जाएगा, इंटू थ्री आ जाएगा। अब बताओ छोटी वैल्यू कौन सी है, क्या छोटी वैल्यू कौन सी है, क्या ये छोटी वैल्यू दिख रही है, यहाँ पे डिनोमिनेटर बड़ा है, यहाँ पे डिनोमिनेटर छोटा है। अगर डिनोमिनेटर बड़ा होगा, डिनोमिनेटर बड़ा होगा तो ओवरऑल फ्रैक्शन छोटा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। तो ये वैल्यू क्या है, छोटी है, तो ये हो गया आपका एल आर, ये हो गया आपका ई आर। हाँ या ना, हाँ या ना? टेस्ट सीरीज बेटा पार्थ ए I T S available है, बीस फुल लेंथ मॉक टेस्ट हैं, वीडियो सोल्यूशन है, उसे ले लो भाई, ले लो भाई। लास्ट डे है आज ऑफर का, लास्ट डे है आज थर्टी परसेंट ऑफर का, तो इसे ले लीजिए, है ना। आपको मैं बोल रहा हूँ सिलेबस RAFTAAR Series के साथ मेरे साथ पूरा कर लो, लेकिन टेस्ट सीरीज तो ज्वाइन करनी पड़ेगी, कंपटीशन देखना पड़ेगा, उसकी एनालिसिस करनी पड़ेगी, मॉक टेस्ट देने पड़ेंगे, उसी के लिए बेटा पार्थ है, ठीक है। G N T twenty five code लगा के आप लोग बिल्कुल एनरोल कर सकते हैं। चलो यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, चलो ये सवाल करो, ये सवाल करिए बेटा। टेस्ट सीरीज तो ज्वाइन करनी ही पड़ती है, टेस्ट सीरीज आपको ज्वाइन करनी पड़ती है, टेस्ट सीरीज देनी चाहिए। हजारों बच्चे पार्थ टेस्ट दे रहे हैं, पार्थ ए I T S, आप लोग भी दीजिए और उस कंपटीशन को फील करिए। उस टाइम बाउंडेड अप्रोच में क्वेश्चन सॉल्व करना कि यार मेरे को तीन घंटे बीस मिनट में पूरी फिजिक्स, पूरी केमिस्ट्री, पूरी बायोलॉजी कंप्लीट करनी है, बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट है। वो प्रेशर फील करना बहुत इंपॉर्टेंट। आ जाओ, आ जाओ, अब ये करिए, अब ये करिए, देखो ये इक्वेशन। अब बताओ एल आर कौन है, ई आर कौन है, बताइए। लिमिटिंग रिएजेंट कौन है और एक्सेस रिएजेंट कौन है, कैसे करोगे? मोल्स निकालो पहले, मोल्स निकालो। गिवन मास 128, SO2 है बेटा, मोलर मास 64, मोल्स कितने हैं? दो। ऑक्सीजन है बेटा, गिवन मास 32, मोलर मास 32, मोल्स कितने? एक। उसके बाद डंडा खींचो ये, उसके बाद डंडा खींचो ये, उसके बाद डंडा खींचो। अब यहाँ पे देख, moles upon stoichiometric coefficient, moles upon stoichiometric coefficient, ratio कितना आया? वन।
मोल्स अपॉन स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, तो वन बाय वन कितना आया रेशियो? वन। सर आई ये क्या हो गया? आपने तो ये बोला था कि जहां पे भी रेशियो छोटा आए वो आपका लिमिटिंग रिएजेंट है, लेकिन यहां पे तो दोनों में ही क्या आ रहा है, सेम आ रहा है, दोनों में ही सेम आ रहा है। तो सुनना ध्यान से, ऐसे केस में आप क्या बोलोगे, there is no limiting reagent, कोई लिमिटिंग नहीं है, कोई एक्सेस नहीं है। ये कभी भी मत बोलना सर ये भी लिमिटिंग है और ये भी लिमिटिंग है। लिमिटिंग रिएजेंट कभी भी दो नहीं हो सकते, या तो लिमिटिंग रिएजेंट एक होगा या एक भी नहीं होगा। तो ऐसा मत बोलना कि सर ये भी लिमिटिंग है ये भी लिमिटिंग है, नहीं। कभी भी ऐसा केस हो जहां पे ये रेशियो सेम आ जाए तो आप लोग क्या बोलोगे, नो लिमिटिंग रिएजेंट। ठीक है, ठीक है, ठीक है। और सवाल करोगे, और सवाल करोगे। देखो अब ये सवाल देखो, ये सवाल देखो। अब लिमिटिंग रिएजेंट के केस में इन चार सवालों के अलावा पांचवा सवाल बनता ही नहीं है। अगर ये चार सवाल आपको निकालने आ गए तो पांचवा सवाल इसके अलावा बनता ही नहीं है। अब देख कितना इजी है, और अब देख स्टोशियोमेट्री का जलवा दिखाऊंगा। अब देख वो जो पर स्टोशियोमेट्री था ना उसका जलवा दिखाऊंगा कैसे। देख क्या दे रहा है आपको, बोल रहा है हाइड्रोजन आया, ऑक्सीजन आया, पानी बनाया। ठीक है सर, देख हाइड्रोजन कितना है आठ ग्राम, जितना है लिख दे आठ ग्राम। ऑक्सीजन कितना है बत्तीस ग्राम, ऑक्सीजन कितना है बत्तीस ग्राम। सबसे पहला जो पहला पार्ट है वो तो बता दो आप मेरे को, लिमिटिंग और एक्सेस रिएजेंट, ये आप लोग निकाल सकते हो, ये आप लोग मुझे बता दो चैट सेक्शन में, बाकी के तीन पार्ट मैं आपको करके दिखाऊं। अरे यार जो भी आपको दे रखा है उससे क्या करो, मोल्स निकाल लो, उससे क्या करो, मोल्स निकाल लो। तो देखो कैसे निकालोगे, number of moles, given mass eight, molar mass two, moles आ गए चार, गिवन मास बत्तीस, मोलर मास बत्तीस, मोल्स आ गए एक। अब लाइन खींच दो बेटा, लाइन खींच दो। अब मैंने क्या बोला, मोल्स अपॉन स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, तो फोर बाय टू कितना आ गया, टू आ गया। हाँ, moles upon stoichiometric coefficient, moles एक, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक, तो वन बाय वन कितना आ गया, वन। अब छोटी वैल्यू कौन सी, ये छोटी वैल्यू कौन सी, ये जो भी छोटी वैल्यू है इसको बोल दे एल आर, इसको बोल दे ई आर। हम्म, हम्म, पहला पार्ट आ गया, पहला पार्ट आ गया। और जो भी छोटा रेशियो आता है उसको हम लोग एक और चीज से बोलते हैं, क्या बोलते हैं, पर स्टोइशियोमेट्री। यहां तक किसी को दिक्कत है तो बोलो यार चैट सेक्शन में, क्योंकि यहां तक किसी को दिक्कत होनी नहीं चाहिए। ये तो हम लोग ऑलरेडी चौथी बार सवाल कर रहे हैं एल आर और ई आर निकालने का। यहां तक किसी को दिक्कत है तो बोलिए।
यहां तक किसी को दिक्कत है तो बोलिए, वरना यहां तक किसी को दिक्कत होनी नहीं चाहिए, ठीक है। अब सेकंड पार्ट देख, सेकंड क्या बोल रहा है, moles of excess reagent reacted, moles of excess reagent reacted मतलब हाइड्रोजन के कितने मोल्स रिएक्ट करें। यहां पे देखो moles of excess reagent reacted कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे, ये निकालोगे stoichiometric coefficient into per stoichiometry. Sir कैसे, सर कैसे, यहां पे देख, यहां पे देख, एक्सेस रिएजेंट का, एक्सेस रिएजेंट कौन है, हाइड्रोजन, हाँ सर। स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, टू, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है टू, तो यहां पे लिख दिया टू, हाँ जी सर। पर स्टोइशियोमेट्री कितनी है, देखिए यहाँ पे पर स्टोइशियोमेट्री मैंने लिख दी थी, जो स्मॉलेस्ट रेशियो आया था, कितनी थी, वन, वन, तो इंटू वन, तो आंसर आ गया आपका दो मोल, दो मोल रिएक्ट करें किसके, एक्सेस रिएजेंट के, एक्सेस रिएजेंट के दो मोल रिएक्ट करें। अब बोल रहा है number of moles of excess reagent left कितने बच गए भाई, एक्सेस में है तो बचेंगे ही बचेंगे, बिल्कुल बचेंगे। कितने बचे देखो, कितने लेके आए थे यहां देख, कितने लेके आए थे, एक्सेस रिएजेंट हाइड्रोजन है ना, कितने लेके आए थे, चार, रिएक्ट कितने कर गए, दो, तो बच कितने गए, बच कितने गए, चार लाए थे, दो रिएक्ट कर गए, दो मोल बच गए, दो मोल बच गए भाई, चार रुपए थे ना, चार रुपए थे ना बेटा, दो खर्च हो गए तो दो बच गए। हाँ, number of moles of water formed, number of moles of water formed, same formula, stoichiometric coefficient into per stoichiometry, into per stoichiometry, same formula, same formula, same formula. अब देख पानी फॉर्म, कितना पानी फॉर्म हुआ, तो स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट किसका लोगे, पानी का लोगे, कितना है स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है पानी का, टू, तो यहाँ पे टू। पर स्टोइशियोमेट्री की वैल्यू फिक्स्ड है, पर स्टोइशियोमेट्री की वैल्यू इस सवाल में फिक्स हो गई कितनी, वन इंटू वन, दो। पर तू हंसती रह बस में ही सहारा। एक और सवाल करें, एक और सवाल करें, एक और सवाल करें, बताइए, एक और सवाल करें। हाँ जी आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सवाल करो यार, सवाल में क्या जा रहा है बेटा, सवाल से ही तो मजा आता है, सवाल से ही तो बेटा मजा आता है। आ जाओ बेटा, एक और सवाल करें, एक और सवाल करें, एक और सवाल करें, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, चलो चलो चलो, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा, आ जाओ बेटा। आप क्या करो, पहला वाला मुझे बता दो, पहला वाला मुझे बता दो, पहला वाला मुझे बता दो। देखो पहले इक्वेशन क्या है, पहले इक्वेशन ये देखो, two S O two plus O two will give you two S O three, ये है, हाँ जी। जो दे रखा है पहले वो लिख दे, जो दे रखा है पहले वो लिख दे। 64 ग्राम, 64 ग्राम, आ जाओ सर। ग्राम ग्राम में मजा नहीं आता सर, ग्राम ग्राम में मजा नहीं आता। मजा किसमें आता है, मजा किसमें आता है, मोल्स में। मजा किसमें आता है, मोल्स में। मोल्स निकाल, 64 अपॉन 64, SO2 का मोलर मास 64, तो एक मोल आ गया। 64 अपॉन 32, तो मोल्स आ गए 2, ठीक है, ठीक है। अब लाइन खींच दे ये, अब लाइन खींच दे ये। अब ये देख मोल्स अपॉन स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, तो यहां देख मोल्स एक, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 2, हाँ जी सर। मोल्स 2, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1, तो यहां पे दो बट्टा वन, दो बट्टा वन। अब देख छोटी वैल्यू कौन सी है, छोटी वैल्यू है ये, छोटी वैल्यू है ये, तो ये हो गया एल आर, ये हो गया ई आर, हाँ या ना। सबसे पहला सवाल हो गया क्या, मुझे बता, सबसे पहला सवाल हो गया क्या भाई? ये पांचवी बार कर रहे हैं, प्लीज यार, है अब तो होने चाहिए प्लीज यार, इस ये मत करो यार, पांचवी बार कर रहा हूं यार, ये मैं लिमिटिंग और एक्सेस निकालना, ये तो होना चाहिए। और जो छोटा रेशियो आया, जो छोटा रेशियो आया उसको बोल दे पर स्टोइशियोमेट्री, उसको बोल दे पर स्टोइशियोमेट्री, उसको बोल दे पर स्टोइशियोमेट्री, जो छोटी वैल्यू है। अब आजा सेकंड से, अब आजा सेकंड से, moles of excess reagent reacted. Excess reagent कौन है, एक्सेस रिएजेंट कौन है, ऑक्सीजन। तो यहां पे देख moles of excess reagent reacted कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे, स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट इनटू पर स्टोइशियोमेट्री, इनटू पर स्टोइशियोमेट्री, सही है, सही है। स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक्सेस रिएजेंट का कौन है, एक्सेस रिएजेंट देख, एक्सेस रिएजेंट कौन है, ऑक्सीजन। कितनी है बेटा, यहां पे देखो स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, एक, तो स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट 1। पर स्टोइशियोमेट्री देख, पर स्टोइशियोमेट्री की वैल्यू हाफ, पर स्टोइशियोमेट्री की वैल्यू हाफ इनटू हाफ, तो ये कितना आ गया, हाफ। रिएक्ट कितने कर गए, हाफ।
रिएक्ट कितने कर गए? हाफ। बचे कितने, बचे कितने बेटा? ये देख, ये देख, लेके कितने आए थे? यहां देखो, यहां ये एक्सेस रिएजेंट लेके कितने आए थे? दो। लेके कितने आए थे? दो। रिएक्ट कितने कर गए? हाफ। बचे कितने? थ्री बाय टू। बचे कितने? थ्री बाय टू। और SO3 कितना बना? Same same stoichiometric coefficient into per stoichiometry, per stoichiometry. तो यहां देख, यहां देख SO3 कितना बना? स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना बना? स्टोइशियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है? टू। पर स्टोइशियोमेट्री कितनी है? हाफ। तो यहां पे देख टू इंटू हाफ एक मोल। ला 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 ला। है ना बेटा, पर स्टोइशियोमेट्री का जादू ऐसे थोड़ी ना कराते हैं बेटा हम ट्रैक, ऐसे थोड़ी ना कराते हैं बेटा अपन ट्रैक। पर स्टोइशियोमेट्री का जादू था जब ये लाला, ये सवाल करने में बच्चों को तीन तीन चार चार मिनट लग जाते हैं। NEET is a competitive exam, time की वैल्यू है। 200 मिनट में फिजिक्स बायो केमिस्ट्री तीनों करनी होती है। तो ये ट्रिकें वहां पे हेल्प करेंगी, ये ट्रिकें वहां पे हेल्प करेंगी। ट्रिक के बिना भी सवाल करा सकता हूं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है बेटा, ट्रिक के बिना भी सवाल करवा दूंगा, लेकिन लेकिन वो अलग, मतलब उसमें आ, समय लगेगा, टाइम भी तो बचाना है, टाइम भी तो बचाना है, टाइम भी तो बचाना है, ठीक है। आजा कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स, बस बेटा कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आपका लास्ट है, लास्ट है, लास्ट है, लास्ट है, लास्ट है, लास्ट है। भाई वन डे वन चैप्टर करेंगे ना यार, इतना बड़ा चैप्टर नहीं है कि यार ब्रेक दे दूं यार। अब देखो आधे घंटे का बचा है लगभग लगभग ये, आप उसमें भी बेटा पंद्रह मिनट का ब्रेक ले लोगे तो एक घंटे का लेक्चर चले जाएगा। आधे घंटे का बचा है यार। कल एटॉमिक स्ट्रक्चर है, कल लंबा चैप्टर है, तो कल आराम से ब्रेक लेंगे, कल आराम से ब्रेक लेंगे, कल आराम से ब्रेक लेंगे। कल लंबा चैप्टर है ना, कल एटॉमिक स्ट्रक्चर लंबा चैप्टर, कल आराम से ब्रेक। अभी यार पढ़ ले यार, पच्चीस मिनट का है, कर ले यार, ऐसे मत कर यार। है भाई पढ़ाऊं, पढ़ा दूं भाई, पढ़ा दें। चलो कॉन्सेंट्रेशन टर्म, सबसे पहले अगर मैं कॉन्सेंट्रेशन टर्म की बात करूं तो यहां पे देखो, यहां पे देखो सॉल्यूशन की हम लोग बात करेंगे। सॉल्यूशन में बेटा क्या होता है, सॉल्यूट भी होता है और क्या होता है, सॉल्वेंट भी होता है, ठीक है। सॉल्यूशन में बेटा दोनों चीजें होती है, सॉल्यूट भी होता है, सॉल्वेंट भी होता है। सॉल्यूट को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे बी से, ठीक है, और सॉल्वेंट को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे ए से।
जो सल्यूट होता है वो जनरली लेस अमाउंट में प्रेजेंट होता है और जो सॉल्वेंट होता है वो जनरली मोर अमाउंट में प्रेजेंट होता है। ठीक है सर, ठीक है सर। अच्छा अब यहां देख, ओहो हो हो, रुक जाओ एक सेकंड, ये क्या हो गया बेटा? शगुन बेटा, शगुन नहीं हो ऐसा हो सकता है क्या? हमारी क्लास में बेटा शगुन होता ही होता है। रुक जाओ यार, खोलने दो, कहाँ गया रफ्तार mole concept, चलो ठीक है आ जाओ। अब यहां देखो जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स होती हैं, यहां पे देखिए बेटा, जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स होती हैं मोटा मोटा दो तरीके की होती हैं। एक होता है बेटा आप लोगों का टेम्परेचर डिपेंडेंट, एक होता है टेम्परेचर डिपेंडेंट। ठीक है, टेम्परेचर डिपेंडेंट क्या होती हैं? टेम्परेचर डिपेंडेंट बेटा वो होती हैं जो मास रिलेटेड होती है। टेम्परेचर डिपेंडेंट कौन सी होती है बेटा? जो मास, सॉरी टेम्परेचर डिपेंडेंट ना, जो वॉल्यूम रिलेटेड होती है। यहां पे देखिए बेटा, जिसमें क्या आता है बेटा, वॉल्यूम आता है, वो टेम्परेचर पे डिपेंड करती हैं। जैसे इसके एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल है परसेंटेज we by we, देखो वॉल्यूम आ रहा है, percentage weight by volume, volume आ रहा है, percentage weight by volume, volume आ रहा है, परसेंट या फिर मोलैरिटी आएगा बेटा, है ना, मोलैरिटी, ये सब पढ़ेंगे हम लोग। जैसे बेटा नॉर्मेलिटी, जैसे बेटा नॉर्मेलिटी, ये सब क्या है बेटा, जिसमें वॉल्यूम आती है, और वॉल्यूम आपकी क्या होती है, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। वॉल्यूम आपकी क्या होती है बेटा, टेम्परेचर पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है। ठीक है, अच्छा वहीं पर ही बेटा देखिए, वहीं पर ही दूसरी होती है temperature independent. Temperature independent, temperature independent कौन सी होती हैं, जो टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करती है, मतलब मास रिलेटेड, मतलब मास रिलेटेड। सर एग्जाम्पल बताइए, एग्जाम्पल बताइए, परसेंटेज वेट बाय वेट आएगा भी, आएगा भी, ठीक है। मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन आएगा, मोलैलिटी, क्या बेटा, मोलैलिटी, ठीक है। पीपीएम पार्ट्स पर मिलियन, पीपीबी पार्ट्स पर बिलियन, सब आएगा बेटा, सब आएगा, सब आएगा, सब आएगा, आजा।
सब आएगा, ठीक है। एक एक करके पढ़ते हैं। आ जाए यहाँ पे, आ जाए यार, यहाँ पे आ जाए यार। यार मेरे को यार आपके यार 20 से 25 मिनट चाहिए प्लीज। क्या हम कंसंट्रेशन यहाँ पे कर सकते हैं प्लीज? एक बार चैट सेक्शन में आग लगा लीजिए कि हाँ सर 20-25 मिनट में इस चैप्टर को समाप्त कर देंगे, इस चैप्टर को समाप्त कर देंगे। प्लीज यहाँ पे फोकस आ जाए यार, प्लीज यार। हम्म, please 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 एक बार यार, हम्म, खत्म करके जाए यार। वन डे RAFTAAR SERIES जब स्टार्ट हुई है तो यार वन डे वन चैप्टर के मूड में आए हैं ना यार, हम वन डे वन चैप्टर के मूड में आए हैं हम, है ना, वन डे वन चैप्टर के मूड में आए हैं। तो प्लीज यार हम लोग इसे फिनिश करेंगे, साथ में फिनिश करेंगे। कम ऑन यार, come on everyone, come on everyone, ठीक है, कम ऑन एवरीवन, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखिए, सबसे पहली क्वांटिटी कौन सी आ रही है? सबसे पहले क्वांटिटी आ रही है परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम। सबसे पहले क्वांटिटी आ रही है परसेंटेज वॉल्यूम बाय वॉल्यूम। एक बात सुनिए, एक बात सुनिए, हमें आपका पहला क्वांटिटी होती है, ये होती है आपके सल्यूट की, और जो दूसरी क्वांटिटी होती है ये होती है आपके सॉल्यूशन की। तो यहां देखो परसेंटेज वी बाई वी का क्या मतलब है? परसेंटेज वी बाई वी का मतलब है volume of solute in ml upon volume of solution in ml, और 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। सर 100 से क्यों मल्टीप्लाई करा? क्योंकि परसेंटेज की बात हो रही है। अच्छा, और इसका क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ ये होता है कि volume of solute in ml present in 100 ml of solution, present in 100 ml of solution, मतलब कितनी वॉल्यूम सल्यूट की है, कितनी वॉल्यूम सल्यूट की है ml में, कितने सॉल्यूशन में, ये होता है आपका percentage V by V, percentage V by V, ठीक है। अच्छा, अब यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, percentage, percentage weight by weight. अब सुनना ध्यान से, पहली क्वांटिटी, पहली क्वांटिटी हमेशा सल्यूट की होती है, न्यूमरेटर हमेशा सल्यूट का है। देख देख देख, यहां पे लिखा है weight of solute upon weight of solution into hundred. Hundred क्यों करा? क्योंकि बेटा परसेंटेज है। क्यों? क्योंकि परसेंटेज है, ठीक है। तो परसेंटेज वेट बाय वेट क्या हो जाएगा? Weight of solute in gram present in 100 gram of solution. कि यार सोल्यूशन का अगर मैं 100 ग्राम लूं तो उसमें कितना सल्यूट है, कितना सल्यूट है, वो होता है परसेंटेज वेट बाय वेट। ठीक है सर, परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम, हमेशा ध्यान से सुनो, पहला डब्लू किसका आएगा, पहला जो टर्म होएगा वो किसका होएगा, सल्यूट का। तो पहला क्या है, डब्लू। तो यहाँ पे देख क्या लिखा है, यहाँ पे देख क्या लिखा है, वेट ऑफ सल्यूट। और यहाँ पे देख क्या है, वॉल्यूम है, क्या है, volume of solution, volume of solution into hundred. तो वेट बाय डब्लू मतलब डब्लू बाय वॉल्यूम क्या हो जाएगा, डब्लू बाय वी क्या हो जाएगा, वेट सल्यूट का in gram present in 100 ml of solution, 100 ml of solution. अच्छा मुझे ये बता, ये जो वॉल्यूम बाय वॉल्यूम है, टेम्परेचर डिपेंडेंट या टेम्परेचर इंडिपेंडेंट? जल्दी बोल बेटा चैट सेक्शन में, जल्दी बोल। वॉल्यूम आ गई, वॉल्यूम आते से ही इसको बोलो टेम्परेचर डिपेंडेंट, वॉल्यूम आते से ही बोलो टेम्परेचर डिपेंडेंट। अब यहाँ देख, अब यहाँ देख, weight by weight, mass by mass, volume है ही नहीं तो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट। अब यहाँ देख, अब यहाँ देख, वेट बाय वॉल्यूम, वॉल्यूम आई ना बेटा, एक जगह तो आई, एक जगह तो आई, एक जगह आई, एक जगह आते से ही टेम्परेचर डिपेंडेंट। समझे, समझे? अब आजा मोल फ्रैक्शन, या चल ये पढ़ ले पार्ट्स पर मिलियन। कुछ नहीं है बेटा, बच्चा इसमें परेशान होता रहता है, sir parts per million, parts per billion, ये क्या है, है ना। बच्चा इसी में ही परेशान होता रहता है, इसी में ही परेशान होता है। कुछ नहीं है। मिलियन क्या होता है बेटा, देख जैसे परसेंटेज क्या होती है, देख यहाँ पे परसेंटेज है, यहाँ पे परसेंटेज है, तो परसेंटेज क्या होती है, सौ से मल्टीप्लाई। परसेंटेज क्या होती है बेटा, सौ से मल्टीप्लाई। हाँ जी सर। तो ऐसे ही मिलियन क्या होता है, टेन टू द पावर सिक्स से मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे देख वेट सल्यूट का, वेट सोल्यूशन का टेन टू द पावर सिक्स ले लिया। क्यों, मिलियन की बात कर रहे हैं। उधर ही अगर बिलियन की बात करूं तो टेन टू द पावर नाइन हो जाएगा, टेन टू द पावर नाइन हो जाएगा। बनना है ना बेटा, मिलियनेयर बनना है ना सर। मिलियनेयर बने हमारे दुश्मन, हम बनेंगे बिलियनेयर, हमारे पास होंगे ten to the power nine zero तक के पैसे, है ना, है ना बेटा, तुम्हारी बात कर रहा हूं, तुम्हारी। तो बिलियन में होता है ten to the power nine, million में होता है टेन टू द पावर सिक्स, दोनों में यही है, weight of solute upon weight of solution. ठीक है, ठीक है, ठीक है, यहां पे आओ। अब है बेटा मोल फ्रैक्शन। सबसे पहली बात, मोल फ्रैक्शन क्या है बेटा, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट। ठीक है, सबसे पहली बात टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। अब मोल फ्रैक्शन सबसे पहली बात किससे रिप्रेजेंट करते हैं, इसको रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग एक्स से, इससे, इससे रिप्रेजेंट करते हैं। और मोल फ्रैक्शन किसी भी सब्सटेंस का कैसे निकालते हैं, खुद के मोल्स upon total moles, खुद के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स, ये होता है मोल फ्रैक्शन का फॉर्मूला। खुद के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स, खुद के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स। अब देखो मोल फ्रैक्शन ऐसे डायरेक्ट नहीं पढ़ते हैं, मोल फ्रैक्शन के लिए हम लोगों को पहले पढ़ना पड़ता है दिल फ्रैक्शन। सर आई सर ये क्या है सर? दिल बन गया बेटा, ये दिल फ्रैक्शन है बेटा। है सर ये भी कुछ होता है क्या? ये भी है बेटा, ये कॉन्सेंट्रेशन टर्म नहीं है, ये बेटा प्यार की टर्म है, ये बेटा प्यार की टर्म है। सर क्या टर्म है सर ये? देखो जैसे सपोज ये दिल है बेटा, है ना, किसी का भी है, मैं ये नहीं बोल रहा बेटा ये तुम्हारा है, मैं ये नहीं बोल रहा बेटा ये उसका है, किसी का भी हो सकता है, ठीक है। यहां पे बेटा क्या है, ये तीन जने हैं, है ना, ये ए है बेटा, ये बी है बेटा, ये सी है बेटा, ठीक है। अब इस दिल के क्या कर दिए गए, टुकड़े कर दिए गए। इस दिल के बेटा टुकड़े कर दिए गए। सर कितने टुकड़े करे, कितने टुकड़े करे? सपोज करो यहाँ पे टुकड़े कर दिए, नौ टुकड़े कर दिए। ओहो हो सर, नौ टुकड़े कर दिए दिल के, कर दिए सर, नौ टुकड़े कर दिए, नौ टुकड़े कर दिए, ठीक है, ठीक है, नौ टुकड़े कर दिए। यहाँ पे तीन टुकड़े हो गए, यहाँ पे चार यहाँ हो गए और दो यहाँ हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करा गया, इस ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है ये इसको दे दिया, ये वाला पोर्शन इसको दे दिया और ये वाला पोर्शन इसको दे दिया। हाँ जी, अब जरा ए से पूछो, अब ए से जरा पूछो कि ए भाई साहब तुम्हारे पास दिल का कितना फ्रैक्शन आया, तो भाई साहब बोलेंगे तीन नौ में से, टोटल टुकड़े कितने हुए, नौ टुकड़े हुए। ए को कितने मिले, तीन मिले, तो दिल फ्रैक्शन ए का कितना हो गया, तीन बट्टे नौ हो गया। हाँ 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 सर समझ में आया, मतलब खुद को कितना दिल मिला, दिल के कितने टुकड़े हुए, ये आ गया रेशियो। बी का देखो, बी को कितने दिल, कितने टुकड़े मिले, चार टुकड़े मिले, हाँ सर, कितने में से, नौ में से, नौ में से, तो ये इसका दिल फ्रैक्शन हो गया। ये सी बेचारा रो रहा है, मेरे को तो दो ही टुकड़े मिले, है ना, दो ही टुकड़े मिले, कितने में से, नौ में से, सही बात है। जरा सबके दिल फ्रैक्शन ऐड करो, सबके दिल फ्रैक्शन ऐड करो। जब सबके दिल फ्रैक्शन ऐड करेंगे तो क्या रेशियो वन, वन आ जाएगा, three by nine, four by nine, two by nine, one आएगा, आएगा ना, क्योंकि दिल तो एक ही है ना यार। तो अगर सारे फ्रैक्शन ऐड कर दूंगा तो वैल्यू तो वन आएगी ना, वैल्यू तो वन आएगी ना। तो यही बेटा मोल फ्रैक्शन होता है, यही बेटा मोल फ्रैक्शन होता है, मतलब खुद के मोल अपॉन टोटल मोल, खुद के मोल अपॉन टोटल मोल, खुद के मोल अपॉन टोटल मोल। यहां देख, <clears throat> यहां देख, जैसे देख सोल्यूशन में सॉल्वेंट भी है सॉल्यूट भी है, तो यहां देखो, यहां देखो, जैसे ये है आपका सॉल्वेंट, तो इसको रिप्रेजेंट करेंगे ए से, ये है आपका सॉल्यूट, इसको रिप्रेजेंट करेंगे बी से।
ठीक है, इसके मोल्स मान लिए मैंने सपोज कर एन ए, इसके मोल्स मान लिए मैंने सपोज कर एन बी, एन बी, हाँ जी सर। तो यहाँ पे इसका मोल फ्रैक्शन क्या होगा, एक्स ए क्या होगा, खुद के moles N A, total moles N A plus N B. अबे खुद के मोल अपॉन टोटल मोल, हाँ अब यहाँ देख, यहाँ देख, यहाँ देख, खुद के mole N B, total moles N A plus N B, सही बात है। मतलब खुद के कितने मोल्स है अपॉन टोटल, खुद के कितने मोल्स है अपॉन टोटल। और अगर मैं दोनों को ऐड करूं, X A plus X B करूं, X A plus X B करूं तो कितना आएगा, वन, कितना आएगा, सही है, सही है, बताइए, सही है, बताइए, सही है, बताइए, आप खुद बताओ बेटा, खुद बताओ बेटा, सही है या नहीं है, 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 बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है। सवाल करें, सवाल करें, सवाल करो बेटा, आपके स्क्रीन के सामने ये रहा सवाल। बेटा मैं RAFTAAR Series के लिए बहुत सीरियस हूं, मैं करवाऊंगा, मैं डेली आके सात बजे यहां आके आपका सिलेक्शन करवाऊंगा। मैं केमिस्ट्री में आपको 160 180 नंबर दिलवाऊंगा, शर्त है आप आने को रेडी हो या नहीं। क्या आप लोग सिर्फ और सिर्फ पहले सेशन में आए हो या फिर मेरे साथ एंड में जो 25वां सेशन होगा उसके उसमें भी होगे? क्योंकि मैं तो बेटा यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ, मैं तो बेटा यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ आप लोगों के सिलेक्शन के लिए। आपको जब तक सिलेक्शन नहीं करवा के मानूंगा तब तक बेटा मैं कहीं नहीं जा रहा। लेकिन शर्त है, क्या आप रेडी हो, क्या आप उतने सीरियस हो, आप वो सवाल करिए अपने आप से। मैं तो यहाँ पे आया हूँ, बहुत सोच समझ के आया हूँ, वरना मैं सीरीज स्टार्ट ही नहीं करता। सही में बता रहा हूँ, सही में बता रहा हूँ, वरना मैं सीरीज स्टार्ट ही नहीं करता। अगर मेरा इंटेंशन इस सीरीज को खत्म करने का नहीं है तो मैं सीरीज स्टार्ट ही नहीं करता हूं। अगर रफ्तार स्टार्ट हुई है तो रफ्तार खत्म होएगी, एंड तक होगा, पूरा सिलेबस रफ्तार में करवाया जाएगा। आना आपको है, आना आपको है, आना आपको है। आ जाओ, यहां आ जाओ, यहां आ जाओ, यहां आ जाओ। क्या बोल रहा है? बोल रहा है साठ ग्राम यूरिया है, ठीक है, 11.2 लीटर है अमोनिया का, और 3 into ten to the power. अभी देखो मैं ज्यादा आप लोगों को मोटिवेशन भी नहीं दे रहा हूं, है ना, कर लेते हैं खत्म। मुझे पता है आप लोग आओगे, मुझे पता है आप लोग आओगे। आप लोग बेटा, आप लोगों को डॉक्टर बनना है, आप लोगों को अपने माँ बाप का सपना पूरा करना है, आपको अपने टीचर्स का सपना पूरा करना है, आपको अपना खुद का सपना पूरा करना है, आपको बेटा इसी साल वाइट कोट पहनना है, आपको बेटा एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जाना है। अगर आपको प्राइवेट जाना होता तो पिछले साल ही चले जाते, अगर आपको प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जाना था तो वो तो पिछले साल ही मिल रहा था, लेकिन आप लोगों ने वो चूज नहीं करा है। आपने चूज करा है कि आपको एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जाना है और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जाना है, इसी साल जाना है। मेहनत करेंगे, दो महीने में जो बचे हुए हैं फुल अपना हंड्रेड परसेंट देंगे और सिलेक्शन लेके जाएंगे। यहाँ ये ये चीज तीन चीजें दे रखी है, यूरिया के बारे में, अमोनिया के बारे में, और ये दे रखे हैं मॉलिक्यूल्स किसके, एसओ टू के। मॉलिक्यूल्स किसके, मॉलिक्यूल्स किसके, एसओ टू के। अब यहां से क्या करो, फटाक से सबसे पहले सबके मोल्स निकालो। साठ ग्राम यूरिया क्या है तो मोल्स बताओ यूरिया के, मोल्स बताओ यूरिया के, गिवन मास साठ, मोलर मास साठ, एक मोल हो गया। मोल्स बताओ एन एच थ्री के, given mass 11.2, molar mass 22, sorry given volume 11.2 divided by 22.4, moles कितने हो गए, हाफ, हाफ। मोल्स बताइए SO3 के, SO2 के, मॉलिक्यूल्स कितने हैं, three into ten to the power twenty three upon six into ten to the power twenty three. तो मोल्स कितने आ गए, हाफ आ गए। क्या मैंने सबके मोल्स निकाल दिए? देखिए इसके वन, इसके वन बाय टू, इसके वन बाय टू, क्या मैंने सबके मोल्स निकाल दिए? हाँ। अब मेरे से मोल फ्रैक्शन पूछा है, तो मोल फ्रैक्शन कुछ नहीं, मोल फ्रैक्शन यूरिया का, मोल फ्रैक्शन यूरिया का खुद के moles one, total moles add कर दो, टोटल मोल्स ऐड कर दो, टोटल मोल्स ऐड कर दो, one plus one by two plus one by two, कितना हो गया ये, वन बाय टू आ गया, मोल फ्रैक्शन वन बाय टू आ गया। टोटल मोल्स कितने हैं, एक प्लस आधा प्लस आधा, तो टोटल मोल्स दो हैं। जो टोटल मोल्स है ना बेटा, यहाँ पे दो हैं, है ना, टोटल मोल्स दो हैं, ठीक है। मोल फ्रैक्शन बोल रहा है अमोनिया का, तो कैसे, खुद के moles half, total moles two, तो कितना आ गया, एक बटे चार, एक बटे चार। और मोल फ्रैक्शन एसओ टू का, खुद के मोल्स हाफ, टोटल मोल्स दो, तो वन बाय फोर। सही है, सही है या नहीं है, देखिए एक बार, सही है या नहीं है, देखिए एक बार। हम्म, सही है या नहीं है, देखिए एक बार, ठीक है। सवाल करो एक और, सवाल करिए एक और, बस बेटा पंद्रह मिनट की क्लास और है। आ जाओ। बोल रहा है find mole fraction of solute of ten percent weight by weight NaOH। बेहद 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 इंपॉर्टेंट, बेहद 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 इंपॉर्टेंट। सुनिए ध्यान से, क्या बोल रहा है, अब देखो क्या बोल रहा है, बेहद इंपॉर्टेंट है, समझिएगा इसे, समझिएगा। सवाल बोलना क्या आता है, आपको बोल रहा है 10% वेट बाय वेट NaOH है। आपको क्या बोल रहा है, 10% वेट बाय वेट NaOH है। इसका मतलब क्या है, सबसे पहले आपको इसका मतलब समझना पड़ेगा। 10% वेट बाय वेट का मतलब क्या है? 10% वेट बाय वेट का NaOH का मतलब है 10 gram solute in 100 gram solution. ये मतलब है, सुन लो ध्यान से। अगर कहीं पे भी 10% वेट बाय वेट दे रखा है तो उसका मतलब क्या है, 10 ग्राम सल्यूट है इन 100 ग्राम सोल्यूशन। तो सल्यूट कौन है आपका? सल्यूट तो NaOH है। हाँ सर, सल्यूट तो NaOH है, ठीक है सर। अब मुझे ये बताओ कि अगर 10 ग्राम सल्यूट है, 100 ग्राम सोल्यूशन है, तो क्या यहां से मैं ये लिख सकता हूं देयरफॉर वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना होगा, कितना होगा भाई? अगर सोल्यूशन 100 है, सॉल्वेंट 10 है, तो यही तो होता है बेटा, वेट सल्यूट का प्लस वेट सॉल्वेंट का इक्वल्स टू वेट सोल्यूशन का, यही तो होगा। तो अगर मुझे सॉल्वेंट का निकालना है तो सोल्यूशन में से सल्यूट का माइनस कर दूं, 100 में से 10 माइनस कर दूं, 100 में से 10 माइनस कर दूं तो 90 ग्राम हो गया, 90 ग्राम हो गया, 90 ग्राम हो गया। और सॉल्वेंट कौन है सर? कुछ भी नहीं दे रखा। सॉल्वेंट कौन है कोई बताएगा चैट सेक्शन में? सॉल्वेंट कौन है कोई बताएगा चैट सेक्शन में? सॉल्वेंट कौन है? कुछ नहीं दे रखा तो पानी है, कुछ नहीं दे रखा तो पानी है। अब आपका सवाल हो चुका है खत्म। क्या है? 10 ग्राम है NaOH। अब यहां देख, 10 ग्राम है NaOH, हाँ जी सर, और 90 ग्राम है पानी, 90 ग्राम है पानी। तो यहां देख 10 ग्राम NaOH है तो इसके मोल्स कितने हैं? इसके मोल्स कितने हैं? 10 ग्राम NaOH है तो इसके मोल्स कितने हैं? गिवन मास 10, मोलर मास NaOH का मोलर मास 40, एक बाय चार। मोलर मास NaOH का कितना? 40, तो एक बाय चार। 90 ग्राम पानी का है तो मोल्स कितने? Given mass upon molar mass, moles कितने? 5। मोल्स कितने? 5। अब कुछ नहीं, क्या बोला है? मोल फ्रैक्शन सल्यूट का, मोल फ्रैक्शन NaOH का। तो NaOH का मोल फ्रैक्शन क्या हो जाएगा? NaOH का मोल फ्रैक्शन क्या हो जाएगा? Given given moles one by four, total moles one by four plus five, ये रहा।
ये रहा, खुद के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स, खुद के मोल्स अपॉन टोटल मोल्स। ये आएगा वन बाई इक्कीस, एक बाई इक्कीस आएगा, ये कर लेना, एक बाई इक्कीस आएगा, वन बाई ट्वेंटी वन आएगा ना, इसको मल्टीप्लाई करो ना, तो फोर इंटू फाइव ट्वेंटी होता है, तो ट्वेंटी और वन ट्वेंटी वन आ जाएगा, फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, वन बाई इक्कीस, एक बाई इक्कीस, सही है बेटा, एक बाई इक्कीस, सही है, सही है, सही है, हाँ या ना? My boys, my boys, my boys, come on everyone. All the good looking boys in the chat section, say yes. All the good looking girls in the chat section, say yes. All right, all right, all right. Shall we? Shall we? Shall we? Shall we? बस खत्म होने वाला है, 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 खत्म होने वाला है। आ जाओ, आ जाओ, खत्म होने वाला है, खत्म होने वाला है, खत्म होने वाला है, खत्म होने वाला है। आ जाओ, आ जाओ। हिरन बोलिए, अरे हिरन नहीं हो तुम, तुम हीरो हीरा लाल हो भैया, तुम फ्यूचर डॉक्टर हो भैया। आओ बेटा मोलैरिटी, आओ भैया मोलैरिटी, मोलैरिटी, मोलैरिटी। यहाँ पे देखो मोलैरिटी कैसे निकालते हैं, number of moles of solute upon volume of solution in litre. किसमें लेते हैं? लीटर में, ठीक है। और अगर एमएल में लेते हैं तो हजार से मल्टीप्लाई कर देते हैं न्यूमरेटर को, ठीक है। मुझे बताओ टेम्परेचर डिपेंडेंट या टेम्परेचर इंडिपेंडेंट, कौन सी है? टेम्परेचर डिपेंडेंट। कौन सी है? टेम्परेचर डिपेंडेंट। क्यों? वॉल्यूम आ गई ना, वॉल्यूम आ गई ना, ठीक है। अब यहां पे देखो, कहीं पे भी अगर ये वर्ड यूज होता है मोलर, तो इसका मतलब क्या है? मोलैरिटी एक मोलर है। कहीं पे भी अगर यूज होता है सेमी मोलर तो हाफ मोलैरिटी। कहीं पर भी यूज होता है डेसी मोलर तो वन बाय टेन मोलैरिटी। कहीं पर भी यूज होता है सेंटी मोलर तो मोलैरिटी है, मोलैरिटी है वन बाय टेन मोलर। ये आया था बेटा neet 2023 में, सेंटी वर्ड आया था, One by hundred, sorry one by hundred, one by hundred, centi word आया था, one by hundred, one by hundred. NEET 2023 में आया भाई, NEET 2023 में आया, ठीक है, ठीक है। सवाल करो, सवाल करो, सवाल करो, सवाल करो। बोल रहा है 171 ग्राम सुक्रोज का, सुक्रोज क्या होता है बेटा? सुक्रोज क्या होता है? C twelve H twenty two O eleven, molar mass 342 gram, molar mass 342 gram. 171 gram of sucrose is mixed to make 1500 ml of a solution. Find molarity. तो मोलैरिटी कैसे निकालोगे बेटा? पहले नंबर ऑफ मोल्स निकालो सुक्रोज के, नंबर ऑफ मोल्स निकालो सुक्रोज के, नंबर ऑफ मोल्स निकालो सुक्रोज के। कैसे निकालोगे? Given mass 171, molar mass 342, moles कितने आ गए? हाफ। मोल्स कितने आ गए? हाफ, ठीक है। अब यहाँ पे मोलैरिटी निकालो, कैसे निकालोगे? मोल्स हाफ, वॉल्यूम 1500, 1500, वॉल्यूम 1500 इंटू हजार। एमएल में है तो हजार से मल्टीप्लाई करोगे, एमएल में है तो बेटा आप लोग क्या करोगे? हजार से मल्टीप्लाई करोगे। एमएल में है तो आप लोग क्या करोगे? हजार से मल्टीप्लाई। आप कुछ नहीं, काटा पीटी कर दो बेटा, ये दो, ये दो, ऊपर बचा 10, नीचे आया 30, तो दस बाय तीस, one by three, one by three. सही है, सही है, सही है, ठीक है। मोलैलिटी आ जाओ, किससे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा? स्मॉल एम से। अब यहाँ पे देखो कैसे निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, कैसे निकालते हैं? Number of moles of solute upon weight of solvent in KG. Very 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 important. यहाँ पे डिनोमिनेटर में सॉल्वेंट आ रहा है, अब, अब तक क्या आ रहा था? सोल्यूशन आ रहा था, लेकिन अभी क्या है? सॉल्वेंट है। और अगर ग्राम है तो हजार से मल्टीप्लाई। यहाँ पे भी वही वर्ड्स, यहाँ पे भी वही वर्ड्स। अगर मोलल है तो इसे हम बोलेंगे 1, सेमी मोलल है तो हम इसे क्या बोलेंगे बेटा? हाफ। कहीं पर भी डेसी मोलल, सॉरी सॉरी ये लिखो मोलल, तो तलाओ बेटा, तो तलाओ, ठीक है। डेसी मोलल तो बेटा वन बाय टेन, सेंटी मोलल तो बेटा वन बाय हंड्रेड।
समझे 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 समझे। यहाँ पे वेट बेटा सॉल्वेंट का लेना, सॉल्वेंट का लेना। जैसे देखो ये सवाल, शानदार सवाल, शानदार सवाल, शानदार सवाल, शानदार सवाल, शानदार सवाल, शानदार सवाल। करना जरा, करना जरा, करना जरा, सवाल करो बेटा, सवाल करो, आंसर बताओ एक बार, आंसर बताओ बेटा, आंसर बताओ बेटा, आंसर बताओ। हाँ हाँ तेनू मौज करावा, हाँ चलो बेटा क्या करो बेटा, find molality of 9.6% W by W H2SO4 aqueous solution. Again आपको ये चीज दे रखी है, इसका मतलब क्या है ये देख, इसका मतलब क्या है ये देख, है ना। Nineteen, 19.6% वेट बाय वेट है, इसका मतलब क्या है, अभी अभी लिखा था, अभी अभी लिखा था, क्या था, क्या था, 19.6 ग्राम सल्यूट इन 100 ग्राम सॉल्यूशन, ये लिखा था, ये लिखा था, हाँ हाँ। तो अब मुझे बता सॉल्वेंट का वेट कितना हो जाएगा, सॉल्वेंट का वेट कितना हो जाएगा, सॉल्यूशन में से सॉल्यूट माइनस कर दूं, 100 माइनस 19.6, क्या 80.4 ग्राम हो जाएगा, क्या 80.4 ग्राम हो जाएगा, मुझे बताइए, क्या 80.4 ग्राम हो जाएगा, मुझे बताइए, क्या 80.4 ग्राम हो जाएगा? हाँ, सल्यूट कौन है, H2SO4, सल्यूट कौन है, H2SO4, सल्यूट कौन है, H2SO4, H2SO4। अब आ जा यहां देख, अब यहां देख, अब यहां देख, यहां देख, क्या निकालना है, मोलैलिटी। मुझे बताओ अगर 19.6 ग्राम है H2SO4 के, तो क्या आप यहां से मोल्स निकाल सकते हो, मोल्स निकाल सकते हो, कैसे, given mass upon molar mass. Moles कितने आ गए, मोलर मास बेटा 98 होता है H2SO4 का, कितना आ गया बेटा दो बाय दस, कितना आ गया एक बाय पांच, क्या एक बाय पांच आ गए, क्या मोल्स एक बाय पांच आ गए? हाँ। अब यहां देखो मोलैलिटी क्या हो जाएगी, अब यहां देख मोलैलिटी क्या हो जाएगी, मोलैलिटी क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी, नंबर ऑफ मोल्स कितने, one by five, weight of solvent, weight of solvent ये देख निकाल लिया 80.4 इंटू हजार। हजार से क्यों मल्टीप्लाई करा? क्योंकि ग्राम में है, ग्राम में तो हजार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सही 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 या नहीं? सही या नहीं? सही या नहीं? मुझे बताइए, सही या नहीं? सही है सर, सही है सर, सही है सर, ठीक है। अब बेटा ये चार फॉर्मूलेज हैं, चार फॉर्मूले याद कर लीजिएगा। मैं हमेशा बोलता हूं, मैं रफ्तार में भी बोल रहा हूं, ये चार फॉर्मूले हैं, ये आपको याद करने हैं। Percentage weight by volume is percentage weight by weight into density. Molarity का फॉर्मूला है ten into percentage weight by weight into density upon molar mass solute. Molality का ये फॉर्मूला है और मोलालिटी का एक और फॉर्मूला है, ठीक है। ये फॉर्मूले याद हैं, ये फॉर्मूले याद रखिएगा प्लीज, याद रखिएगा प्लीज, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब मेरी बात सुनिए, अब मेरी बात सुनिए, ठीक है। देखो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आप लोगों की तीन चैप्टर में आएंगी, कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स टोटल आप लोगों की तीन चैप्टर में आएंगी, देखना ध्यान से, बेहद इंपॉर्टेंट होती है बेटा कॉन्सेंट्रेशन टर्म। एक तो अपन ने अभी मोल में करी, हाँ सर, एक आप लोगों की रिडॉक्स में आएगी। सर रिडॉक्स में क्या आएगा? रिडॉक्स में आएगी आपकी नॉर्मेलिटी, नॉर्मेलिटी आती है रिडॉक्स में। और एक आएगा आपका सोल्यूशन में। सोल्यूशन में क्या आएगा आपका? सोल्यूशन में मैं आपको पढ़ाऊंगा डाइल्यूशन के बारे में, मैं पढ़ाऊंगा आपको मिक्सिंग के बारे में, सोल्यूशन को मिक्स कर दिया, सोल्यूशन को मिक्स कर दिया, ये ठीक है। आपको mole concept में जितनी रिक्वायरमेंट है, mole concept में जितनी रिक्वायरमेंट है, ये हमने इस लेक्चर में खत्म कर दिया। मतलब आपका mole concept खत्म हो चुका है, mole concept आपका खत्म हो चुका है, mole concept आपका खत्म हो चुका है, ठीक है। अब मेरी बात सुनिए, अब मेरी बात सुनिए, हाँ क्लास आपकी खत्म हो चुकी है, लेकिन दो मिनट सुन के जाओ मेरी बात, क्योंकि अब आप लोगों को क्या क्या करना है, क्योंकि मैं इसको बेटा वन स्टॉप सोल्यूशन बना रहा हूँ, रफ्तार को बेटा वन स्टॉप सोल्यूशन बना रहा हूँ, ठीक है। वन डे वन चैप्टर, क्या हम mole concept आज हमने कर लिया है? क्या mole concept आज हमने कर लिया है? क्या mole concept आज हमने कर लिया है? हाँ जी sir, one day one chapter में mole concept मैंने आपको पूरा पढ़ा दिया। अब आपको क्या करना है, रैंक बूस्टिंग डीपीपी कहाँ अपलोड हो जाएगी? टेलीग्राम चैनल पर। इसका लिंक अभी मैं कमेंट में डलवा दूंगा, इसका लिंक अभी मैं कमेंट में डलवा दूंगा। तो रैंक बूस्टिंग डीपीपी आप सॉल्व करिएगा, ठीक है। मैजिक डीपीपीज आप लोगों के लिए बन रही हैं, आप लोगों के लिए बन रही हैं, mole concept की बन चुकी हैं। ये रही मैजिक डीपीपीज का मतलब क्या है, ये मैजिक डीपीपीज का मतलब क्या है, जहां पे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, जहां पे मैच द कॉलम है, जहां पे असर्शन रीजनिंग है, है ना, क्योंकि, आ, क्योंकि जो नया पैटर्न है उसमें ये, ये बहुत वेटेज रखते हैं, ये बहुत वेटेज रखते हैं, ये बहुत वेटेज रखते हैं। तो ये भी मैं अपलोड कर दूंगा, ये भी मैं अपलोड कर दूंगा टेलीग्राम चैनल। शॉर्ट नोट्स की हेल्प से क्या करो आप लोग, रिविजन करिए। शॉर्ट नोट्स की हेल्प से क्या करो आप लोग, रिविजन करो। कहाँ अपलोड कर दूंगा, टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है, ठीक है। लेकिन मैं वापस से आप लोगों को यही बोलूंगा, पूरा शेड्यूल दे दिया है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं ना वीडियोस देख, देखा नहीं वीडियोस उन्होंने, जब मैंने लॉन्च करा था रफ्तार को, मैंने पूरा शेड्यूल दे दिया है। देखो, देखो जीओसी भी देखो शेड्यूल दे दिया है, देखो पूरा मैंने शेड्यूल दे दिया है, पूरी केमिस्ट्री का शेड्यूल दे दिया है। अब यहाँ देखिए पूरी केमिस्ट्री का शेड्यूल है, यहाँ पे देखो एंड तक ट्वेंटी एट मार्च तक, अमीन्स तक का मैंने शेड्यूल दे दिया है, है ना। मैं यार please please please, this is your last chance, Raftaar is your last chance to cover syllabus in detail. मैंने एक भी पॉइंट नहीं खाया आज, मैंने mole concept फिनिश करवाया, मेरा गला अभी दर्द कर रहा है, है ना, लेकिन एक भी पॉइंट मैंने खाया नहीं है। डिटेल में पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि सिलेक्शन बेटा ऐसे ही होगा, सिलेक्शन हमेशा सिलेक्शन बेटा कंटेंट से होता है। There is no shortcut, there is no shortcut. Selection एक ही चीज से होता है, कंटेंट से होता है। मैं यहाँ पे पच्चीस के पच्चीस दिन आने को रेडी हूँ। टाइम से सात बजे क्लास आप लोगों की स्टार्ट हो जाएगी, तीन घंटे की लगभग लगभग आपकी क्लास रहेगी, लेकिन प्लीज इसे फॉलो कर लीजिएगा। ये मत सोचना है ना, बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि सर मुझे ये तो चैप्टर आता है, मुझे वो तो चैप्टर आता है, सर मैं ये क्यों करूं। नहीं, आप लोग प्लीज़ अटेंड करिए, ये लास्ट चांस है, लास्ट चांस है। एंड प्लीज़ मैं वापस बोल रहा हूँ, लाइव लेक्चर्स ही अटेंड करेंगे आप, रिकॉर्डेड आप लोग नहीं देख पाते हो, रिकॉर्डेड में बैकलॉग हो जाएगा। साठ दिन में अब हम लोग बैकलॉग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। इसी के लिए बेटा अब मैं बनाने वाला हूं स्ट्रीक, और आप लोग मेरे साथ में स्ट्रीक बनाओगे, आप लोग मेरे साथ में स्ट्रीक बनाओगे। आज जैसे ही अभी ये खत्म होगा, जैसे ही खत्म होगा आप लिखोगे हैशटैग डे वन कंप्लीटेड, रफ्तार का पहला दिन कंप्लीट हो गया है। और आप मुझे चैट सेक्शन में या कमेंट सेक्शन में आप मुझे बता के जाएंगे कि लेक्चर कैसा लगा, लेक्चर कैसा लगा, क्योंकि यार मेरे लिए भी ये बहुत बड़ी मोटिवेशन है जब मैं आप लोगों के कमेंट पढ़ूंगा, जब मैं हजारों बच्चों के कमेंट पढ़ूंगा, वहां पे हजारों बच्चे लिखेंगे, है ना, अपना फीडबैक देंगे, तो मेरे को खुद को बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा, मेरे को खुद को बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा, है ना। तो प्लीज प्लीज कमेंट करके जाइएगा, प्लीज कमेंट करके जाइएगा, ठीक है, कि आप लोगों को लेक्चर कैसा लगा, और सारे दिन आइए, ठीक है। I am here for your selection, selection करवा के मानेंगे, जिद है, है या नहीं है? अरे जिद्दी हो या नहीं हो?
जिद्दी हो या नहीं हो? अरे सर जबरदस्त जिद्दी हैं, सिलेक्शन लेकर मानेंगे, सिलेक्शन लेकर मानेंगे, ठीक है, ठीक है। Thank you very much. कल आइए एटॉमिक स्ट्रक्चर में, सेशन देखिए पिन कर रखा है मैंने, अभी जाओ लाइक मारो, अटेंडेंस लगाओ, अटेंडेंस लगाओ, अभी जाओ लाइक मारो। देखो चैट सेक्शन में पिन कर रखा है, जाइए, मैं भी पहुंच रहा हूं, मैं भी पहुंच रहा हूं वहां पे, मैं देखूं कितने बच्चे हैं, मैं पहुंच गया हूं बेटा, है ना, मैं पहुंच गया हूं बेटा, है ना। वहां पे जाइए, एटॉमिक स्ट्रक्चर में आ जाओ सारे, सारे बच्चे बेटा एटॉमिक स्ट्रक्चर में आ जाओ। कल सात बजे हम लोग एटॉमिक स्ट्रक्चर स्टार्ट कर रहे हैं और खत्म करेंगे। जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ, मैं लिख रहा हूं उधर बेटा, अटेंडेंस लगाओगे लाइक करके, जल्दी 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 आ जाओ, भाग के आ जाओ, हु हा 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 हा, जल्दी आ जाइए बेटा यहाँ पे, फटाफट से अटेंडेंस लगाएंगे, फटाफट से अटेंडेंस लगाएंगे यहाँ पे कि हाँ जी सर हम आने वाले हैं कल, हाँ जी सर हम आने, करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, पच्चीस दिन की मेहनत है और फिर सिलेक्शन है, फिर हमारा सिलेक्शन है, फिर हमारा सिलेक्शन है, ठीक है, ठीक है। आ गए, लाइक कर दिया, फटाफट पहुंचो बेटा, फटाफट पहुंचो, ऐसा नहीं बेटा, हाँ जी, हु हा हा हा, ठीक है, ठीक है। चलिए बेटा, चलिए बेटा, डीपीपी मैं अपलोड कर देता हूँ, डीपीपी मैं अपलोड कर देता हूँ ना, डीपीपी मैं अपलोड कर देता हूँ, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कल मिले, कल मिले बेटा, कल मिले, कल मिले, कल मिले, कल मिले, कल मिले बेटा, चलिए कल मिले, टाटा बाय बाय करें अब। कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है, कमेंट, कमेंट जरूर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा कि आप लोगों को डे वन कंप्लीटेड और लेक्चर कैसा लगा ये मुझे जरूर बता के जाइएगा, ठीक है। चलो डीपीपी और नोट्स मैं आप लोगों के भेजता हूँ, डीपीपी और नोट्स मैं आप लोगों को भेजता हूँ, ठीक है। चलो thank you, thank you, thank you. Session को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बहुत अमेजिंग कंटेंट यहाँ पे आने वाला है। अभी अभी बेटा मैंने देखा चैनल पे, अभी अभी बेटा मैंने देखा चैनल पर, है ना, आ, कल बेटा गरिमा मैम का भी सेशन लगा हुआ है आप लोगों के साढ़े ग्यारह बजे का, थर्टी डेज प्लान है ना। आप लोग बोल रहे थे ना कि बायो कब स्टार्ट होगा, फिजिक्स कब स्टार्ट होगा, तो अब सब स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। कल मैम का भी सेशन लगा हुआ है साढ़े ग्यारह बजे का, अटेंड करेंगे, बायो भी अपनी स्ट्रॉन्ग करेंगे और फोड़ेंगे हम लोग, फोड़ेंगे हम लोग, ठीक है। चलिए thank you, thank you, thank you, have a great day, see you guys, bye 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 bye.